Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, आप सभी लोगों के साथ में हम लोगों ने मिलके लूसीफर सीजन स्टार्ट किया था, जहां पे हम लोग डेविल की स्टोरी देख रहे थे और अब इसी डेविल स्टोरी को आगे लेके चलते हुए हम लोग पहुंच चुके हैं सीजन टू पे। गाइस, जैसे जैसे ये एपिसोड्स आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारे पास स्टोरी लाइन और ज़्यादा टिपिकल होती जा रही है। इस एपिसोड के अंदर हम लोग दो नए कैरेक्टर्स देखेंगे। एक बात तो तय है कि लूसीफर की कास्टिंग बहुत ही शानदार तरीके से की गई है। इसका हर एक कैरेक्टर अपने रोल को बहुत अच्छी तरीके से जस्टिफाई करता है। और गाइस, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती कि आप इन एपिसोड की छोटी-छोटी बारीकियों को नहीं जान पाएं, इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि हर एक सीन को अच्छे से डिस्क्राइब कर पाऊँ। तो चलिए बिना प्रतीक्षा कराए मैं आप सभी को ले चलती हूँ लूसीफर सीजन सेकंड के एपिसोड नंबर फर्स्ट में। यहाँ पे हम देखते हैं कि कुछ मास्क पहने लोग एक ज्वेलरी शॉप के अंदर रॉबरी करने के लिए पहुंच जाते हैं, लेकिन जहाँ पे हमने लास्ट एपिसोड खत्म किया था और हमें पता चला था कि लूसीफर और एमेनेडील की मॉम हेल से भाग चुकी है, तो लूसीफर और एमेनेडील हर जगह अपनी मॉम को ढूंढ रहे थे। लूसीफर उस थीफ से पूछता है कि तुम ही मेरी मॉम हो ना, और तुम ही यहाँ पे ये सब चोरी करने के लिए आई हो, अब तुम्हारा हेल में मन नहीं लग रहा है। तो वो थीफ बोलता है कि भाई मैं चोर तो हूँ, लेकिन मैं तुम्हारी मॉम बिल्कुल नहीं हूँ। और इसके बाद में एमेनेडील वहाँ पे वक्त रोक देता है और लूसीफर को बताता है कि ये बंदा हमारे लिस्ट में लास्ट नंबर पे था, क्योंकि इससे पहले हम लोगों ने जितनी भी बॉडीज चेक की थी वो मर के वापस से जिंदा हुई थी और इनमें से कोई भी हमारी मॉम नहीं है। लूसीफर उस जगह को छोड़ ही नहीं सकता था जब तक कि वो कुछ उल्टी सीधी हरकत ना करे, इसीलिए वो उस थीफ के पूरे कपड़े उतार देता है, उसे क्राउन पहना देता है और इसी के साथ उसके शूज की लेस भी बांध के वहां से चला जाता है। लूसीफर अपनी थेरेपी के लिए पहुंचता है लिंडा के पास में, जहाँ पे वो अपनी पूरी डेविल स्टोरी बताता है। वो बताता है कि एक टाइम के अंदर एक लड़का था, एक लड़की थी, दोनों की शादी हुई और उनके खूब सारे बच्चे हुए जो कि थे मेरे मॉम और डैड। इसके बाद में डैड एक प्रोजेक्ट पे बिजी हो गए, यानी कि इंसानों को बनाने का प्रोजेक्ट, और इसी कारण मेरी मॉम उनसे काफी खफा रहने लगी। और इसके बाद में लिंडा बोलती है कि हाँ, और उसके बाद में उनके बच्चों ने उनसे बगावत कर दी। यहाँ पे सीन शिफ्ट हो जाता है अब एक क्राइम सीन पे, जहाँ पे क्लोई लूसीफर को कहती है कि पिछली बार तुम्हें गोली लगी थी, तुम पूरी तरीके से ब्लड से सने हुए थे, तुम ठीक कैसे हो गए? लूसीफर कहता है कि मैं तुम्हें कितनी बार बताऊं कि मैं इमॉर्टल हूँ, मुझे कुछ नहीं हो सकता है, तुम मेरी बातों का यकीन क्यों नहीं करती हो, तुम मेरा ब्लड टेस्ट करो और तुम्हें खुद पता चल जाएगा। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई देखते हैं कि एक लड़की की डेथ हो रखी थी जिसके सर पे हॉर्न लगे हुए थे, यानी कि जिसने भी इस लड़की को मारा था इसे मारने का तरीका लगता है लूसीफर को अपनी मॉम के जैसे, यानी कि ये जरूर मेरी मॉम का ही काम है। अब यहाँ पे गाइस हमें न्यू कैरेक्टर दिखाई जाती है जिसका नाम है डॉक्टर एला। वो क्लोई और लूसीफर को बताती है कि इस लड़की की मौत ये हॉर्न डालने से नहीं हुई है बल्कि गला दबाने से हुई है, और इसकी मौत यहाँ नहीं बल्कि किसी और जगह हुई है, इसे यहाँ सिर्फ लाया गया है। इसके बाद में क्लोई वहाँ पे डैन को देखती है।
डैन क्लोई को बताता है कि मेरा सस्पेंशन कैंसिल हो गया है। पुलिस वाले चाहते हैं कि मैलकम का केस और पल्मेटो स्ट्रीट वाला केस सब कुछ रफा दफा कर दिया जाए और अब मैं एक डिटेक्टिव नहीं हूँ, तो तुम मुझे बता सकती हो कि मुझे क्या काम करना है। यहाँ पे लूसीफर पहुँचता है एला के पास में और कहता है कि तुम नहीं हो। लूसीफर एला के गले में क्रॉस देख के पूछता है कि क्या तुम गॉड पे बिलीव करती हो, और एला वहाँ पे बोलना शुरू करती है कि गॉड भी होते हैं और डेविल भी होते हैं, बल्कि डेविल इतना बुरा भी नहीं होता जितना कि लोगों ने बना रखा है। बेचारा वो वहाँ पे काम करता करता बोर हो गया होगा। लूसीफर ये बातें सुन के बहुत ज्यादा इम्प्रेस था एला से। अब यहाँ पे लूसीफर और क्लोई पहुंचते हैं जिस लड़की की डेथ हुई थी उसके घर पे, यानी कि जेलियन के घर पे। यहाँ पे लैंडलॉर्ड बताती है कि जेलियन और एमी साथ में रहा करते हैं। एमी यानी कि वही लड़की जिसका जेलियन डुप्लीकेट रोल किया करती है। लैंडलॉर्ड बताती है कि एमी को ड्रग्स की बहुत ज्यादा लत लगी हुई थी और इसी के साथ में क्लोई को वहाँ पे पैसों का एक पैकेट मिलता है, जिससे कि क्लोई को लगता है कि जेलियन इतनी भी इनोसेंट नहीं थी जितनी वो बन रही थी। हो सकता है कि उसने भी कुछ ना कुछ चीजें छुपाई हो। घर से बाहर आते वक्त लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुम समझ नहीं रही हो, ये किसी और ने नहीं बल्कि मेरी मॉम ने ही किया है। यहाँ सीन शिफ्ट होता है लक्स के अंदर, जहाँ पे एमेनेडील अकेला बैठा था और लूसीफर कहता है कि मुझे पता है अभी तक मेज नहीं आई है, लेकिन जल्द ही वो मिल जाएगी। और इसी के साथ वो एमेनेडील को बोलता है कि मॉम मिल गई है मेरे नए केस के क्राइम सीन पे। यहाँ पे लूसीफर और एमेनेडील के बीच में ये बात भी होती है कि लूसीफर क्लोई को जल्द ही बताने वाला है कि आखिर वो कौन है, इसी कारण वो ब्लड सैंपल भी देने वाला है। एमेनेडील कहता है कि इंसानों को पता नहीं चलना चाहिए कि हम लोग कौन हैं और कहाँ से आए हैं, तुम ये चीज समझ नहीं रहे हो। अगर हमारा डेटाबेस रिकॉर्ड कर लिया गया तो ये हर जगह पब्लिश हो जाएगा। तुम जाओ और मॉम को ढूंढो, मैं यहाँ पे तुम्हारा सीन संभालता हूँ। यहाँ पे डैन क्लोई को बताता है कि अभी कुछ दिन पहले ही सेट से एक वीडियो आया है जहाँ पे जेलियन और एमी के बीच में झगड़ा हो रहा है। हो सकता है कि जेलियन को पता चल गया हो कि एमी अपने ड्रग्स काफी ज्यादा ले रही हो, इसी कारण एमी ने जेलियन को मारा हो। तो क्लोई कहती है कि हो सकता है ये एक बहुत बड़ी लीड हो। एमी से बात करने के लिए लूसीफर पहले ही पहुंच गया था, क्योंकि लूसीफर को लग रहा था कि एमी मेरी मॉम है, और तभी एमी लूसीफर पे अटैक कर देती है और थोड़ी सी हाइपर हो जाती है। लूसीफर को पता चल चुका था कि ये मेरी मॉम बिल्कुल नहीं हो सकती है और वहाँ पे अब क्लोई भी पहुंच चुकी थी। इन्वेस्टिगेशन करने पे एमी बताती है कि जेलियन मुझे बच्चों के जैसा ट्रीट करने लगी थी, वो मुझे हर समय डांटती रहती थी कि ये करना चाहिए और ये नहीं करना चाहिए, लेकिन वो जो पैसों का पैकेट था वो मेरे सेट वालों ने उसे दिया था ताकि अगर वो मेरे साथ रहे तो वो मेरी देखभाल कर सके। बस मुझे प्रॉब्लम इस चीज से है कि मेरे ड्रग्स लेने के बारे में किसी को पता ना चल जाए। और इसके बाद में वो अपना ड्रग्स का पैकेट क्लोई को दे देती है। लूसीफर उस पैकेट पे बने स्टिकर को देख के कहता है कि उफ, मेरा नाम हर जगह यूज किया जा रहा है। और लूसीफर जाते टाइम क्लोई को कहता है कि तुम डर किस बात से रही हो, इस बात से कि मेरी सच्चाई कहीं पता ना चल जाए, तुम करो मेरा ब्लड टेस्ट और फिर देखो क्या होता है।
यहाँ पे एमेनेडिल लूसीफर की ब्लड सैंपल्स हटाने के लिए पहुंचा था पुलिस स्टेशन के अंदर, जहाँ पे वो टाइम को रोक देता है, लेकिन कुछ ही सेकंड बाद में वो टाइम फिर से चलने लग जाता है और वहाँ पे खड़ा पुलिस वाला एमेनेडील को पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। इससे हमें ये पता चलता है कि एमेनेडील की पावर्स अब कम हो रही है। यहाँ पे लूसीफर जब लिंडा के सामने बैठा था तो फिर से अपनी स्टोरी बता रहा था और तब लिंडा लूसीफर को कहती है कि मेरी थेरेपीज तुम्हें बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर रही है, यानी कि तुम दिन ब दिन और ज्यादा उलझते जा रहे हो। इधर क्लोई पहुंची थी लक्स के अंदर लूसीफर से बात करने के लिए, जैसा कि लूसीफर ने कहा था कि मुझे तुमसे बात करनी है, लेकिन यहाँ पे उसे लूसीफर की जगह एमेनेडील मिलता है और वो कहता है कि तुम्हें लूसीफर के बारे में जानने का पूरा पूरा हक है, बल्कि जानने का नहीं देखने का। और इसके बाद में एमेनेडील खुद को शूट कर देता है। क्लोई ये चीज देख के दंग रह जाती है कि आखिर उसने खुद को शूट किया, लेकिन कुछ भी हुआ कैसे नहीं। तो एमेनेडील बताता है कि जिस रात लूसीफर के ऊपर शूट हुआ था उस रात भी लूसीफर ने बुलेट प्रूफ जैकेट और ब्लड के पैकेट बांध रखे थे। हम लोगों का बचपन बिल्कुल भी ठीक नहीं गया था, इसी कारण लूसीफर ने खुद की इमेजिनरी पर्सनालिटी बना ली है, इसीलिए वो खुद को डेविल कहता है। और रही बात चेहरे पढ़ने की, तो उसने इस चीज़ की स्टडी बचपन से ही की है। और अब क्लोई बिल्कुल क्लियर थी कि लूसीफर और कोई नहीं बल्कि एक मामूली इंसान ही है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई को पता चलता है उस ड्रग डीलर के बारे में, इसी कारण वो एक ऐसी कॉन्फ्रेंस में पहुंचते हैं जहाँ पे ऐसे लोग बैठे थे जिन्होंने ड्रग्स को छोड़ दिया था। लूसीफर इन सभी लोगों के बीच में से उस ड्रग डीलर को ढूंढना चाहता था, इसी कारण वो बीच स्टेज पे जाके बोलने लगता है कि मुझे ड्रग्स की बहुत ज्यादा लत है, ताकि जो भी ड्रग डीलर हो वो ये चीज सुन के उसे ड्रग सेल करने के लिए आए। और होता भी यही है, एक आदमी उसमें से निकल के आता है जो कि लूसीफर को ड्रग्स के लिए अप्रोच करता है। अब यहाँ पे लूसीफर का काम हो गया था, इसलिए वो वहाँ से चला गया क्लोई को ड्रग डीलर संभला के। क्लोई उससे पूछती है आखिर तुमने ही जेलियन को मारा है, क्योंकि उसने एमी को मना कर दिया था तुमसे ड्रग्स खरीदने के लिए। तो वो लड़का कहता है कि मेरा काम सिर्फ ड्रग्स बेचना है, मैं किसी को भला क्यों मारूंगा, और एमी मुझसे ड्रग्स खरीदने से पहले किसी और से भी खरीदा करती थी। यहाँ सीन शिफ्ट हो जाता है लक्स के अंदर, जहाँ पे पार्टी का शोर हर जगह गूंज रहा था और वहीं हम देखते हैं कि लूसीफर को मारने के लिए एक लड़का पहुंचा था, जिसे मेज वहाँ पे फाइट करके एक ही बार में लूसीफर से दूर कर देती है। और लूसीफर यहाँ कहता है कि तुम आखिर आ ही गई। मेज कहती है कि इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम मुझे जब बुलाओ मैं तब तुम्हारे पास आ जाऊं। तो लूसीफर कहता है कि ये आज से नहीं हजारों सालों से चल रहा है, हम जब से बने हैं तब से यही होता आ रहा है। और तब मेज को ये भी पता चलता है लूसीफर से कि उसकी मॉम हेल से भाग गई है। मेज कहती है कि मैंने ही उन्हें वहाँ पे सबसे ज़्यादा टॉर्चर किया है, तो तुम ये मत सोचना कि उनको वहाँ से भगाने में मैंने हेल्प की है। मेज लूसीफर से पूछती है कि ये जो लड़का है ये कौन है, तो लूसीफर बताता है कि ये एमी का फ्रेंड है। एमी वहाँ ये भी बताता है लूसीफर को कि जिस ड्रग डीलर को तुमने पकड़ा है उसने जेलियन को कभी भी नहीं मारा होगा। यहाँ पे एक ड्रग डीलर नहीं बल्कि एक ड्रग डीलर और था जो कि एमी को पहले सप्लाई किया करता था। लूसीफर सोचता है कि ये बात मुझे सबसे पहले क्लोई को बतानी चाहिए, इसलिए वो वहाँ से जाने लगता है। तो मेज लूसीफर से पूछती है कि तुम आखिर वहाँ क्यों जाना चाहते हो, तो लूसीफर कहता है कि तुम्हें अभी भी मुझे जानना बाकी है। लूसीफर यहाँ पे पहुंच चुका था पुलिस स्टेशन में क्लोई के पास में ये हिंट लेके।
लेकिन ऑलरेडी ये हिंट क्लोई के पास में पहले से ही थी। लूसीफर वहाँ पे बैठे हुए एक फोटो देखता है जिसके अंदर वही लैंडलॉर्ड थी बीच में खड़ी हुई और उसने गले में जो बैच पहन रखा था उसमें लिखा था बॉबी बी। यहाँ पे हम एक सीन देखते हैं कि एमेनेडिल और मेज आपस में मिलते हैं। एमेनेडिल मेज से पूछता है कि आखिर तुम इतने समय तक कहाँ थी, तो मेज कहती है कि मुझे तुम दोनों से ही दूर रहना था, इसलिए मैं यहाँ पे ढूंढ रही थी खुद को कैसे अकेला रखना है और इसमें कोई मेरी हेल्प भी कर रही है। यहाँ पे हम देखते हैं कि एला अभी भी इसी केस पे काम कर रही थी और तभी वहाँ पे क्लोई आके एला से पूछती है कि क्या तुम बिलीव करती हो गॉड और डेविल में। और इन्हीं बातों के बीच में एला को यहाँ पे पता चलता है हाइड्रोजन, यानी कि सारे केस स्टडी से एला को पता चलता है कि ये जो रॉड्स थी ये किसी गार्डन की रॉड्स थी जहाँ पे रोजेस भी उगते हैं। ये चीज सुनते ही क्लोई को पता चलता है कि ऐसी सेम टू सेम रॉड्स हमने देखी थी जेलियन और एमी के लैंडलॉर्ड के घर पे। लूसीफर यहाँ पे पहले ही पहुंच चुका था। लूसीफर यहाँ पे क्लोई से पहले ही पहुंच चुका था और बोलने लगता है कि जेलियन तुम्हें अपनी मॉम के जैसे मना करती थी, लेकिन तुम इस चीज से गुस्सा थी कि जेलियन ने एमी की ड्रग्स की आदत छुड़वा दी थी और इसी कारण तुमने उस बेचारी लड़की को मार दिया। और तभी वो लेडी वहाँ लूसीफर के ऊपर अटैक कर देती है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि लूसीफर को चोट भी लगने लगी थी। दैट मीन्स हम लोगों को पता है कि लूसीफर को चोट तभी लगती है जब क्लोई आसपास होती है। लूसीफर कैसे तैसे उससे बच तो जाता है, लेकिन वो लेडी ऑलमोस्ट लूसीफर को वापस से मारने ही वाली थी कि तभी वहाँ पे क्लोई दरवाजे को नॉक नॉक करती है। क्लोई को वहाँ पे समझ में आ जाता है कि घर के अंदर से कुछ आवाजें आ रही है। क्लोई दरवाजा खोलती है और उस लेडी के ऊपर इलेक्ट्रिक गन से शूट कर देती है और आखिर में उस लेडी को अरेस्ट कर लिया जाता है जेलियन के मर्डर के लिए। यहाँ पे लूसीफर अभी भी क्लोई को यही समझाने की कोशिश कर रहा था कि ये सब कुछ उसकी मॉम ने ही किया है, लेकिन इसी के साथ में क्लोई लूसीफर को ये भी समझाती है कि हो सकता है कि ये सब तुम्हारे दिमाग की मनगढ़ंत बातें हों, लेकिन मैं जब भी तुम्हारे साथ रहती हूँ तो मैं एक अच्छी डिटेक्टिव बनी रहती हूँ। लूसीफर यहाँ पे पहुंचता है लिंडा के पास में और लिंडा को फिर से इसी केस से रिलेटेड चीजें बताने लगता है और साथ ही में वो ये भी फील करता है कि अगर मेरी मॉम ने मेरे लिए कुछ नहीं किया तो मैंने भी तो उनके लिए कुछ भी नहीं किया। हो सकता है कि जब ये सब कुछ चल रहा हो तो मेरी मॉम मुझसे कुछ कहना चाहती हो, लेकिन उनके कुछ कहने से पहले ही उन्हें हेल के दरवाजों में बंद कर दिया गया हो। आखिर मेरी मॉम कहना क्या चाहती थी। और इसके बाद में हमें दिखाया जाता है कि सभी अपनी अपनी प्रॉब्लम्स के अंदर उलझे हुए थे। यहाँ पे लूसीफर अपने क्वेश्चंस में उलझा हुआ था कि मॉम आखिर कहाँ पे होंगी। यहाँ पे क्लोई क्लियर थी कि लूसीफर एक नॉर्मल इंसान है, इसी कारण उसने वो ब्लड टेस्ट के सैंपल भी फेंक दिए थे। यहाँ पे एमेनेडील अपनी पावर्स ट्राई कर रहा था, लेकिन एमेनेडील को पता चल रहा था कि उसके समय रोकने वाली पावर अब धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। यहाँ पे मेज दिखाई जाती है जहाँ मेज ने बताया था कि वो अपना टाइम एक लड़की के साथ स्पेंड कर रही है खुद को बदलने के लिए, और ये लड़की और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर लिंडा थी। यहाँ पे डैन और क्लोई के बीच में भी कुछ सही नहीं था। आखिरी सीन में हमें दिखाया जाता है कि लूसीफर अभी अपना पियानो प्ले कर रहा था और सिंग कर रहा था, तभी वहाँ लिफ्ट से कोई आती हुई दिखाई देती है लूसीफर को। तो लूसीफर कहता है कि यस, मैं आपकी कैसे हेल्प कर सकता हूँ। वो लड़की वहाँ पे कहती है कि लूसीफर मेरी मदद करो, और इसके बाद में लूसीफर के मुंह से निकलता है मॉम, और वो लड़की वहीं पे लूसीफर की गोद में बेहोश हो जाती है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। यानी कि फाइनली गाइस अब हमें पता चल चुका है कि लूसीफर की मॉम यहाँ पे पहुँच चुकी है, लेकिन उनकी इतनी बुरी हालत कैसे हुई है और वो यहाँ पे क्यों आई है, ये सब कुछ हमें अब नेक्स्ट एपिसोड में ही पता चलेगा। एपिसोड टू में, जहाँ पे हमने इससे पहले वाले एपिसोड में देखा था कि लूसीफर की मॉम अब वापस से अर्थ पे आ चुकी है। गाइस जैसे जैसे ये सीजन आगे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे ही इन सीजन्स के अंदर बहुत सारी कॉमेडी, इमोशंस और इसके साथ में सस्पेंस भी बढ़ता जा रहा है। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आज के एपिसोड का स्टार्टिंग करती हूँ, जहाँ पे हम देखते हैं कि रोड पे एक आदमी की जान जा चुकी थी, लेकिन वो फिर से जिंदा हो चुका था और लूसीफर को पुकार रहा था। लेकिन एक टाइम के बाद में वो ट्रक के सामने आके मर जाता है। वहीं दूसरी तरफ एक ग्रुप शूटिंग के अंदर एक आदमी को गोली लग चुकी थी, लेकिन फिर से वो भी जिंदा हो चुका था और लूसीफर का ही नाम ले रहा था। अब गाइस मैं आपको बताती हूँ कि ये लोग कौन है और मरने के बाद में भी जिंदा कैसे हुए हैं। गाइस ये वो सोल्स हैं जो कि हेल में से भाग चुकी है और अब जब लूसीफर हेल में नहीं है तो ये सोल्स अपने मन की मर्जी कर रही हैं। इसके बाद में हम देखते हैं एक सीन जो कि बैकग्राउंड में चल रहा था, यानी कि लूसीफर की मॉम अपनी स्टोरी बता रही थी कि जब उनकी आंखें खुली तो एक फोन बज रहा था जिसे वो आइस जग के अंदर डाल देती है और इसके बाद में मिरर में देखती है कि उन्हें कुछ पेन हो रहा है तो उन्हें पता चलता है कि उनके नेक के अंदर एक स्क्रू ड्राइवर लगा हुआ है। स्क्रू ड्राइवर निकालने के बाद में उनके दिमाग में जो सबसे पहला नाम था वो था लूसीफर का। लूसीफर ये सारी चीजें बैठ के सुन रहा था और लूसीफर को अपनी मॉम की किसी बात पे बिलीव नहीं था। लूसीफर की मॉम लूसीफर को कहती है कि तुम मेरे साथ चलो और खुद अपनी आंखों से ये चीजें देख लो। तब लूसीफर कहता है कि आपका यहाँ पे रहने का कोई काम नहीं है और उसके बाद में वो एमेनेटील को याद करने लगता है। लूसीफर की मॉम कहती है कि वाओ एमेनेटील भी यहाँ पर है। तो लूसीफर कहता है कि मैं उसे बुला रहा हूँ ताकि वो आपको उठा के वापस हेल ले जाए। लूसीफर की मॉम यहाँ पे लूसीफर को मना करती है कि नहीं नहीं, तुम ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते हो। और इनके बीच में फिर से उसी चीज का आर्ग्यूमेंट होता है कि डैड ने जब मुझे हेवन से निकाल दिया था तो आप सारी चीजें सामने खड़ी होकर बस सुन रही थी, आपने कुछ भी नहीं किया। तो लूसीफर की मॉम कहती है कि मैं यहाँ पे सब कुछ ठीक करने के लिए आई हूँ, तुम वहाँ हेल में डीमंस को भेजने के बजाय कभी खुद भी आ सकते थे। और इसके बाद में लूसीफर यहाँ पे अपनी मॉम को मेज के कपड़े देके उसी क्राइम सीन पे पहुंच जाता है जो कि लूसीफर की मॉम ने कहे थे। वहाँ पे लूसीफर अपनी आंखों से देखता है कि फ्लोर पे सच में बहुत सारा ब्लड है और इसी के साथ लूसीफर को पता चलता है कि रूम के अंदर एक डेड बॉडी और है जिसके बारे में वो खुद की मॉम से पूछता है। तो उसकी मॉम कहती है कि इस बारे में मुझे कुछ नहीं पता है। वहाँ दरवाजे पे कोई नॉक नॉक करता है। लूसीफर अपनी मॉम को मना करता है कि हमें यहाँ से जल्दी चलना पड़ेगा, इंसानों को ऐसी खून खराबा देखने की आदत नहीं है। यहाँ हर कोई लूसीफर की मॉम को काफी ज्यादा घूर रहा था और लूसीफर कहता है कि ये सारी चीजें आपके कपड़ों के कारण हुई है। लूसीफर की मॉम ह्यूमन बिहेवियर को जानती नहीं थी, इसी कारण वो कुछ उल्टा सीधा बिहेव करने लगती है। अब यहाँ पे क्लोई अपनी बेटी ट्रिक्सी को डांट रही थी कि तुमने डॉल का इतना बुरा हश्र क्यों किया है और लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुम अपनी बेटी के साथ ऐसा बिहेव मत करो, जब किसी बच्चे को किसी चीज की जरूरत है तो वो ला के दो।
और इसी के बाद में क्लोई के पास में एक क्राइम सीन का कॉल आता है। ये वही होटल था जहाँ पे लूसीफर की मॉम के ऊपर अटैक हुआ था। एला उस बॉडी को देख के बताती है कि किसी ने इसके ऊपर काफी तेजी से अटैक किया है। लूसीफर वहाँ उस वुंड को देख के बताता है कि ये शायद किसी स्क्रू ड्राइवर से हो रखा है। और इसके बाद में लूसीफर अपने साथ में क्लोई को हॉल में ले जाता है और बाकी चीजें भी दिखाता है। लूसीफर अपनी खुद की बातों से वहाँ पे रखा फोन भी लैब में भिजवा देता है। क्राइम सीन को देखते हुए लगता है कि यहाँ पे जिसकी भी डेथ हुई है उसके साथ में ये लड़का रिलेशनशिप में था और उस जख्मी लड़की ने ही इस लड़की को मारा है क्योंकि उसकी बॉडी तो यहाँ पे नहीं है। और तब वहाँ पे डैन भी आके बताता है कि एक बॉडी और मिली है। अब सभी लोग लैब के अंदर थे, जहाँ पे एला बताती है कि ये एक और जो बॉडी मिली है ये एक मेड की है। ये सब लोग अजम्पशन लगाने लगते हैं कि आखिर वहाँ पे सिचुएशन क्या हुई होगी। लूसीफर अभी भी अपनी मॉम के ऊपर ही इशारा कर रहा था कि हो सकता है कि इस लेडी ने सभी को मारा हो, लेकिन क्लोई वहाँ पे बताती है कि हो सकता है कि यहाँ पे कोई तीसरा आदमी भी हो और जब वो तीसरा आदमी उस मेड को मार रहा हो तभी वो लड़की यहाँ से जान बचा के भाग गई होगी। उन्हें क्राइम सीन से जो कुछ चीजें मिलती हैं इन्हीं को लेके वो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि एमिनेडील अभी भी अपने ऑफिस में था, जहाँ पे वो कुछ बुक्स को देख रहा था। वो उन बुक्स को देख रहा था जहाँ से उसे पता चले कि उसकी पावर्स कम कैसे हो रही हैं। लिंडा यहाँ पे आके एमिनेडील को बहुत कुछ बुरा भला बोलती है और बोलती है कि तुम्हें मेरे साथ ऐसा कभी नहीं करना चाहिए था, यानी कि मेरे प्रोफेशन के साथ मजाक। और एमिनेडील उससे माफी माँगता है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई पहुंच जाते हैं एक लॉयर कंपनी में जिसका नाम रिचर्ड एंड विलियम्स था, जहाँ पे क्लोई लूसीफर एक सेलफोन दिखाता है सभी के बीच में। तो वहाँ के लोग कहते हैं कि ये फोन हमें कंपनी ने दिया है। और इसके बाद में सैंडल दिखाने पे वहाँ का एक आदमी कहता है कि ये तो शार्लेट का सैंडल है। क्लोई और लूसीफर जिस आदमी के पास बैठे थे इसका नाम था ब्रेड। वो बताता है कि शार्लेट एक बहुत ही अच्छी लॉयर थी और वो एक केस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। ये सब कुछ मेरे कारण ही हुआ है। लूसीफर जब अपनी आंखों से उसे मैनिपुलेट करता है तो ब्रेड बोलने लगता है कि हम दोनों एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते थे। तो लूसीफर और क्लोई ब्रेड को बताते हैं कि वो होटल में किसी और लड़के के साथ मिली थी। तो ब्रेड बताता है कि वो मुझसे बहुत ज्यादा लॉयल थी, इवन वो अपने हस्बैंड के साथ में भी इतनी लॉयल नहीं थी। इसके बाद इन लोगों को पता चलता है कि रिचर्ड ऑलरेडी मैरिड है। लूसीफर और क्लोई पहुंचते हैं शार्लेट के घर पे, जहां पे उसके हस्बैंड काफी बुरी हालत में था। शार्लेट का हस्बैंड बताता है कि शार्लेट अपने बिजनेस टूर से काफी दिनों तक बाहर ही रहती है घर से, इसी कारण मैंने कोई मिसिंग रिपोर्ट नहीं लिखाई है। शार्लेट के हस्बैंड का ड्रेसिंग सेंस देख के लूसीफर कहता है कि मुझे तो तुम्हारा वार्डरोब पूरा साफ करना पड़ेगा। और इसी वार्डरोब को चेक करते हुए लूसीफर को यहाँ पे कोकेन के बहुत सारे पैकेट्स मिलते हैं। अब हम देखते हैं कि शार्लेट की बॉडी में लूसीफर की मॉम है, जिसे हम शार्लेट ही कहेंगे, जिसके हाथ पूरी तरीके से बंधे हुए थे और मेज वहाँ पे उसे टॉर्चर करने के लिए आई थी। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर कुछ पेपर्स देखने पे पता चलता है कि शार्लेट जिस केस पे काम कर रही थी वो कोई ना कोई ड्रग डीलिंग का ग्रुप था, जिसका लीडर परेज नाम का था और जिसकी शूटर का आदमी था जिमी। और इसके मारने का तरीका हूबहू वही है जो कि हमें शार्लेट के साथ होटल में मिली बॉडी के ऊपर थे, यानी कि स्क्रू ड्राइवर से। इधर यहाँ शार्लेट मेज को अपनी बातों के अंदर फंसा देती है और दूसरी तरफ बाकी रिपोर्ट्स देखने के बाद में अब लूसीफर को भी समझ में आता है कि शार्लेट यानी कि इसकी मॉम ने ये इतने सारे मर्डर नहीं किए हैं, बल्कि एसबीआई के साथ वो जो मिलके काम कर रही थी, इसी कारण इसी गैंग में से किसी ने शार्लेट का मर्डर कर दिया है। और हो सकता है कि अगर शार्लेट जिंदा बच गई है तो उसे मारने के लिए फिर से ये गैंग उसके ऊपर अटैक कर सकती है। यहाँ लूसीफर भागता हुआ अपने घर पे पहुंचता है, जहाँ पे वो मेस को कहता है कि अच्छा हुआ तुम यहाँ पे मॉम का ध्यान रखने के लिए हो। तो मेस बताती है कि तुम्हारी मॉम यहाँ से भाग चुकी है। लूसीफर कहता है कि चलो जो भी हुआ अच्छा ही हुआ, अगर वो कहीं भी जाएंगी तो कोई उन्हें मार देगा और फिर से किसी और की बॉडी ले लेंगी और यहाँ पे आ जाएंगी। तो मेस कहती है कि मेरे मुंह से बातों ही बातों में निकल गया कि तुमने गॉड के साथ में एक डील की है और इसी कारण अब शायद वो इस घर पे कभी नहीं आएंगी। तो लूसीफर को काफी ज्यादा टेंशन हो जाती है कि आखिर वो पहली बात तो इंसानी बॉडी संभाल नहीं सकती है। तो अब वो उसी ड्रग डीलिंग के ग्रुप के लीडर के पास में पहुंच जाता है जिसके बारे में पेपर्स में लिखा था। वहाँ पे वो बहुत सारे लोगों को मारता है और उसके बाद में जब लास्ट में एक आदमी को उठा के फेंकता है तो वो सीधा एक कोकेन की बनी वॉल पे जाके गिरता है, जिसका मतलब था कि उस स्पा के अंदर बहुत सारा कोकेन था। उस आदमी को उठा के पुलिस स्टेशन ले आया गया था और इन्वेस्टिगेशन करने पे पता चलता है कि उसने शार्लेट को कभी नहीं मारा था, यानी कि शार्लेट के साथ में जो आदमी मरा हुआ मिला था उस आदमी को सिर्फ और सिर्फ गलत इन्फॉर्मेशन दी जा रही थी ड्रग ग्रुप के थ्रू, ताकि वो एफबीआई को सिर्फ गलत इन्फॉर्मेशन दे पाए। और स्क्रू ड्राइवर से जो आदमी सभी को मारता है उस कारपेंटर की तो काफी समय पहले ही डेथ हो चुकी थी। अब यहाँ पे लूसीफर और क्लोई को पता चलता है कि इस पूरे केस पे शार्लेट के अलावा एक आदमी और काम कर रहा था जिसका नाम था हॉफ। ये शार्लेट का असिस्टेंट था। क्लोई और लूसीफर हॉफ के पास जाके उससे इन्वेस्टिगेशन करने लगते हैं। तो हॉफ वहाँ पे बोलता है कि मुझे तुमसे कोई मतलब नहीं है कि यहाँ पे दो जनों की डेथ हो गई है। तो लूसीफर कहता है कि एक सेकेंड, हमने तुम्हें कभी नहीं बताया कि एक साथ दो लोगों की डेथ हो चुकी है, तो तुम्हें कैसे पता? और दूसरी बात यह है कि शार्लेट अभी तक मरी नहीं है, जरूर तुमने ही उसे मारा होगा क्योंकि तुम भी यहाँ पे प्रमोशन लेना चाहते थे, लेकिन तुम्हारे बॉस ने तुम्हें कभी प्रमोशन नहीं दिया, इसी चक्कर में आके तुमने शार्लेट को मारा होगा। तो हॉफ वहाँ पे खड़ा हो जाता है और बोलता है कि आगे के क्वेश्चन आप मेरे लॉयर से पूछिएगा। यहाँ हम देखते हैं कि शार्लेट काफी सारी शॉपिंग करके एक शॉपिंग मॉल से बाहर आ रही थी और तभी वहाँ पे हॉफ स्क्रू ड्राइवर लेके उसके सामने खड़ा था और उसे बोलता है कि तुम्हें समझ नहीं आया कि मुझे भी अपॉर्चुनिटी चाहिए थी और मुझे भी प्रोग्रेस चाहिए था जो कि बॉस ने मुझे कभी नहीं दिया, इसलिए तो मैं तुम्हें मारना चाहता था। और तभी वहाँ पे लूसीफर पहुंच जाता है और वो हॉफ का हाथ पकड़ लेता है। यहाँ पे क्लोई भी पहुंच चुकी थी जो कि हॉफ के पीछे उसे पकड़ने के लिए भागती है। लूसीफर वहाँ स्क्रू ड्राइवर लेके शार्लेट के हाथ पे चोट लगा देता है और वो शार्लेट को बोलता है कि डेकर को कुछ पता नहीं चलना चाहिए हमारे बारे में, वो हमारे रिलेशन को कभी समझ नहीं पाएगी और उसे कभी मत बताना कि आज से पहले हम एक दूसरे को जानते थे। रात होने पे क्लोई लूसीफर को कहती है कि मैं कभी नहीं समझ पाऊंगी कि तुम्हारे और तुम्हारी मॉम के बीच में आखिर क्या प्रॉब्लम है, तुम एक बार अगर उनसे बैठ के बात भी करोगे तो हो सकता है कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। यहाँ पे एमिनेडिल लिंडा के पास में पहुंचता है और लिंडा से वापस से माफी मांगता है। लिंडा भी कहती है कि ठीक है, मैंने तुम्हें माफ कर दिया है। एमिनेडिल वहाँ पे मिरर के अंदर खुद को देख रहा था और जब वो खुद के विंग्स ओपन करता है तो हमें पता चलता है कि उसकी विंग्स पहले से काफी ज्यादा बदतर हो चुके हैं, जिनके अंदर कुछ पावर नहीं बची है। और दूसरी तरफ लूसीफर यहाँ अपनी ही सोच में गुम था।
कि आखिर उसकी मॉम सच बोल रही है या झूठ बोल रही है। लूसीफर की मॉम लूसीफर के लिए कुछ खाने के लिए बना के लेके आई थी और वो लूसीफर को कहती है कि बेटा मैं तो हमेशा तुम लोगों के साथ ही रहना चाहती थी, हम लोग वापस से हेवन चलते हैं और सब साथ में रहेंगे। तो लूसीफर कहता है कि उस समय आप कहाँ थी जब डैड ने मुझे बेदखल कर दिया था हेवन से। तो लूसीफर की मॉम कहती है कि आज मुझे तुम्हें सब कुछ बताना ही पड़ेगा, तुम्हारे डैड ने नहीं बल्कि तुम्हें वहाँ से मैंने निकलवाया था। जब तुमने तुम्हारे डैड से बगावत की थी तो वो तुमसे काफी ज्यादा गुस्सा थे और वो तुम्हें बर्बाद करना चाहते थे। मैं तुम्हें अपने से दूर नहीं होना चाहती थी, इसीलिए मैंने तुम्हारे लिए हेल चुना। लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि अपने सारे बच्चों के साथ में मैं वापस से हेवन चली जाऊँ। ये सारी बातें सुन के लूसीफर एक बार के लिए कंफ्यूज हो जाता है कि आखिर मॉम सच कह रही है या झूठ कह रही है। और इसके बाद में लूसीफर डिसाइड करता है कि वो अभी अपनी मॉम को हेल नहीं भेजेगा जब तक कि वो डिसाइड नहीं कर ले कि मॉम का करना क्या है। लूसीफर तो वहाँ से चला जाता है, लेकिन हमें दिखाया जाता है कि लूसीफर की मॉम अभी भी थोड़ा सा रो रही थी, लेकिन लूसीफर के जाते ही वो एक बहुत ही सरकैज्म वाली स्माइल देती है। दैट मीन्स कि उनके दिमाग में अभी भी कुछ उल्टा सीधा ही चल रहा है। आखिर लूसीफर की मॉम लूसीफर का करना क्या चाहती है, वो उसका बुरा चाहती है या अच्छा चाहती है, ये तो हमें बाद में ही पता चलेगा। लेकिन उनके ये स्माइल कोई भी अच्छा साइन नहीं दे रही थी। और इसी के साथ में लूसीफर की मॉम की स्माइल के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। ये Lucifer Season 2 का एपिसोड नंबर थर्ड है, जहाँ पे हमने इससे पहले वाले एपिसोड में देखा था कि लूसीफर ने अभी तक अपने मॉम को कोई पनिशमेंट नहीं दिया था। इस कारण लूसीफर की मॉम अभी भी अर्थ पे ही है। तो अब हम सभी लोगों को ये देखना है कि लूसीफर आखिर अपनी मॉम को क्या पनिशमेंट देता है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि जहाँ डेविल अपना कोई प्राइवेट मोमेंट शेयर कर रहा था, वहीं पे अब लूसीफर की मॉम भी आ चुकी थी, जो कि लूसीफर को बताती है कि मैं इंसानों के शरीर में अभी तक कंफर्टेबल नहीं हो पाई हूँ और ऊपर से तुम भी डेविल होने के बावजूद इंसानों की नौकरी कर रहे हो। तो लूसीफर वहाँ कहता है कि मैं कोई नौकरी नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मुझे जो काम पसंद है मैं वही कर रहा हूँ, यानी कि लोगों को पनिशमेंट देना। और हो सके तो आप भी कहीं पे बिजी रहे कुछ दूसरी चीजें करने में, ना कि मेरी लाइफ में इंटरफेयर करके। यहाँ पे डैन ट्रिक्सी से बातें कर रहा था और इसके बाद में हम देखते हैं कि क्लोई और डैन का किसी ट्रिप पे जाने का प्लान था, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमने देखा था कि एक इंसान खुद के बुरे कामों के लिए माफी मांग रहा था और उसके बाद में वो खुद को जला लेता है। इसके बाद हमें यही सीन दिखाया जाता है, यानी कि पूरा जला हुआ इंसान। इस क्राइम सीन पे पहुंच चुके थे सभी लोग, जहां पे लूसीफर उस जली हुई बॉडी को देख के कहता है कि ये तो मैंने हेल में सबसे बुरे लोगों के लिए सजा सोच रखी थी, लेकिन ऐसा आखिर किसी ने क्यों किया होगा। क्लोई जब एला से पूछती है कि आखिर इसकी मौत कैसे हुई, तो एला बताती है कि ये काफी ज्यादा जला हुआ है, यानी कि इसके आसपास काफी ज्यादा ऑयल था। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज कि जिसने भी इसे मारा है उसने सबसे ज्यादा ऑयल इसके प्राइवेट पार्ट पे रखा था। यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने से लूसीफर और क्लोई को पता चलता है कि इस चीज का एक वीडियो बनाया गया था और ये वीडियो किसी वोबल नाम के ऐप पे अपलोड किया गया था। ये एक ऐसा ऐप है जहाँ पे कोई भी इंसान किसी भी तरीके का वीडियो अपलोड कर सकता है। इसी कारण अब ये लोग इन्वेस्टिगेशन करने के लिए वोबल के ऑफिस पहुंच चुके थे, जहाँ पे ये लोग वोबल के डायरेक्टर से मिलते हैं जिसका नाम था लाइला। लूसीफर और क्लोई कहते हैं कि आखिर जिसकी मौत हुई है वो तुम्हारी ही कंपनी में काम करता था और इसका नाम निकोल है। लाइला जब ये बात सुनती है तो वो रोती रोती बोलती है कि निकोल के साथ में ऐसे कैसे हो सकता है, और लूसीफर का शक था कि शायद इसी लड़के ने निकोल को मारा है। तो लाइला बताती है कि मैं और निकोल आज से काफी समय पहले डेट कर रहे थे और निकोल ने मेरी कुछ पिक्चर्स सोशल मीडिया पे अपलोड कर दी थी। अब मैं किसी जगह की बॉस हूँ और वो एम्प्लॉय है तो वो ऐसी चीज तो बिल्कुल नहीं कर सकता है ना। तब लूसीफर कहता है कि इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम उसे जला के मार दोगी। तो लाइला कहती है कि एक मिनट, क्या तुमने कहा कि जला के मार दोगी? और इसी के बाद में लाइला वहाँ पे अपनी कंपनी के एचआर मैनेजर को बुलाती है जिसका नाम था रे। वो रे को कहती है कि वो वाला वीडियो दिखाओ जो कि हम लोगों ने कैंपेनिंग पे शूट किया था। रे एक वीडियो दिखाता है जिसमें निकोल ने एक टॉम नाम के आदमी के साथ में प्रैंक किया था और अब क्लोई समझ जाती है कि शायद टॉम ने बदला लेने के कारण ही निकोल को जला दिया। जब टॉम से पूछा जाता है कि निकोल को तुमने क्यों जलाया तो टॉम कहता है कि उस आदमी के साथ में तो यही होना चाहिए था। लूसीफर जब यहाँ पे टॉम से पूछता है कि क्या तुमने ही निकोल को मारा है तो टॉम यहाँ पे एक ही बार में एक्सेप्ट कर लेता है और बोलता है कि हाँ, निकोल को मैंने ही मारा है। क्लोई को ये बात बिल्कुल भी हजम नहीं होती है कि ये केस इतनी जल्दी सॉल्व कैसे हो गया। लूसीफर देखता है कि पुलिस स्टेशन में उसकी मॉम यानी कि शार्लेट सभी लोगों से बातें कर रही थी। क्लोई बताती है कि शार्लेट लॉयर से पहले एक पुलिस वाली थी, इसी कारण यहाँ पे सभी लोग उसे जानते हैं। लूसीफर शार्लेट के पास में आके कहता है कि मॉम आप यहाँ पे क्यों आई हैं? तो शार्लेट कहती है कि तुमने ही तो बोला कि अपना ध्यान किसी दूसरी चीजों में लगाओ और मैं भी आखिर देखना चाहती थी कि मेरा बेटा इंसानों के बीच में कर क्या रहा है। लूसीफर शार्लेट को लेके जाता है और लिफ्ट में से उसे भेज देता है और बोलता है कि आप घर जाइए। क्लोई ये सीन देख के बोलती है कि मुझे नहीं पता था लूसीफर कि शार्लेट और तुम दोनों इतने क्लोज हो। तो लूसीफर कहता है कि जैसा तुम सोच रही हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसी टाइम डैन आता है और क्लोई को कहता है कि तुम्हें ये वीडियो देखना चाहिए। इन लोगों के पास एक ऐसा वीडियो था जिसके अंदर एक आदमी फिर से कन्फेस कर रहा था कि मैंने बहुत बड़ी गलती की है और मुझे इन चीजों की सजा मिलनी चाहिए। ये सभी लोग क्राइम सीन पे पहुंच चुके थे जहाँ पे ये लोग एक डेड बॉडी देखते हैं जिसकी बहुत बुरी हालत हो रखी थी, उसके हाथ पैर बंद रखे थे और मुंह के अंदर बॉल फंस रखी थी। क्लोई ये सीन देख के बताती है कि ऐसा मर्डर टॉम ने तो नहीं किया होगा क्योंकि टॉम तो कस्टडी के अंदर है और अब हमें जिसे ढूंढना है वो एक सीरियल किलर है। एला इस बॉडी को देख के बताती है कि इसकी मौत गला दबाने से हुई है और इसके साथ में इसकी सारी हड्डियां भी टूटी हुई है। वो जब गले का बेल्ट हटाती है तो देखती है कि इसकी पूरी बॉडी के अंदर बहुत सारे एप्पल हैं। इस बॉडी के अंदर एक फोन भी रखा हुआ था। क्लोई, लूसीफर और एला जब उस फोन के अंदर चलती हुई वीडियो देखते हैं तो वो देखते हैं कि जिसका मर्डर हुआ है उसने एक पॉर्न वीडियो बना रखा था एक लड़की के साथ में जिसे उसने सोशल मीडिया पे अपलोड किया है।
जिसका मर्डर हुआ था उस लड़के की ड्रेस देख के ये लोग समझ जाते हैं कि ये चीज किसी स्कूल से रिलेटेड है और इसी कारण वीडियो वाली लड़की की डिटेल पता लगाने पे पता चलता है कि इस लड़के का नाम एडम है और ये जो लड़की साथ में है वो इसकी गर्लफ्रेंड है। ब्रेकअप होने के बाद में एडम ने ये पॉर्न वीडियो सोशल मीडिया पे अपलोड कर दिया। इसी के कारण इसकी गर्लफ्रेंड को जॉब से निकाल दिया गया और इस लड़की ने सुसाइड भी कर लिया। अब यहाँ क्लोई और लूसीफर को ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर इसे मारा किसने होगा, शायद उसने जिसने ये वीडियोस अपलोड करने से पहले देखे होंगे। यहाँ हम देखते हैं कि मेज और लिंडा आपस में टाइम स्पेंड कर रहे थे। मेज खुद को इंसानों के जैसे नॉर्मल कर रही थी, इसी कारण वो लिंडा की हेल्प लेती है। और अब मेज लिंडा को कहती है कि मुझे लूसीफर से एक औरत को दूर करना है और शायद मुझे पता है कि अब मुझे क्या करना है। यहाँ पे डैन और क्लोई अभी भी उसी ट्रिप के बारे में बात कर रहे थे जिस ट्रिप पे वो ट्रिक्सी को लेके जाने वाले थे, लेकिन वो सोचते हैं कि हमें ऐसा झूठ मूठ का दिखावा नहीं करना चाहिए। यहाँ लूसीफर जब लक्स में पहुंचता है तो वो देखता है कि उसकी मॉम स्टेज पे चढ़ के डांस कर रही थी और लूसीफर ये चीज देख के अपनी मॉम को वहाँ से दूर ले जाता है और फिर से कहता है कि आप ये ऊटपटांग चीजें करना न जाने कब बंद करेंगी। यहाँ क्लोई को लगता है कि शायद सब कुछ वोबल के ऑफिस से ही स्टार्ट हुआ है, तो एक बार फिर से वहाँ जाके पूछताछ करनी चाहिए। वो जब लाइला से कहती है कि आखिर ये सारे वीडियोस अपलोड कैसे होते हैं, तो लाइला कहती है कि इस साइट पे कोई भी वीडियोस अपलोड कर सकता है, लेकिन अगर किसी का भी कंटेंट कुछ हार्मफुल या फिर कुछ डिफरेंट हुआ तो उसे पहले कंटेंट मॉडरेटर देखते हैं, अगर वो वीडियो सही नहीं हुआ तो उसे हटा दिया जाता है। और हम वहाँ देखते हैं कि लूसीफर पहले से ही इस जगह पे पहुंच चुका था, जो कि क्लोई को बताता है कि यहाँ पे तो हर एक इंसान काफी परेशान है क्योंकि इन लोगों को रोज बुरी बुरी वीडियोस देखनी पड़ती है। सीन शिफ्ट होता है एमेनेडील पे, जो कि काफी परेशान था और अपने ऑफिस के अंदर बैठ के ड्रिंक कर रहा था क्योंकि उसे पता था कि अब उसके पास में बिल्कुल भी पावर्स नहीं रही है। वहीं पे मेज पहुंच जाती है और एमेनेडील को बताती है कि तुम्हें लूसीफर की हेल्प करनी पड़ेगी, एक लड़की लूसीफर के घर पे आके रह रही है। मेज वहाँ पे एमेनेडील का टूटा हुआ पंख देखने ही वाली थी कि तभी एमेनेडील मेज को कहता है कि मैं बिल्कुल लूसीफर की हेल्प करूंगा। यहाँ पे क्लोई और लूसीफर सोचते हैं कि हम लोग अभी भी किसी गलत तरीके से सोच रहे हैं। और उसके बाद में क्लोई वहाँ पे काम कर रहे एक आदमी से पूछती है कि यहाँ पे सबसे पुराना आदमी कौन है, तो वो एम्प्लॉय बताता है कि यहाँ पे शायद सबसे पुराना तो मैं ही हूँ, मुझे पूरे पूरे दो महीने हो चुके हैं, या फिर मुझसे पहले लाइला, क्योंकि लाइला बॉस बनने से पहले एक कंटेंट मॉडरेटर ही थी। अब क्लोई और लूसीफर को समझ में आ चुका था कि लाइला ही ये सारे मर्डर कर रही है, यानी कि उसे ही लोगों को पनिशमेंट देना था कि आखिर लोग ये बुरा काम क्यों कर रहे हैं। जब क्लोई और लूसीफर लाइला के कैबिन में जाते हैं उसे पकड़ने के लिए, तो वो लोग देखते हैं कि लाइला तो यहाँ पे है ही नहीं, यानी कि मर्डरर वहाँ से भाग चुकी थी। एमेनेडील यहाँ पे लक्स पहुँचता है और वहीं पे शार्लेट भी एमेनेडील के सामने आ जाती है। वो एमेनेडील से पूछती है कि क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो, क्योंकि मेरी मेरे बच्चों के साथ में नहीं बन रही है। तो एमेनेडील बोलता है कि आपको कुछ दिन चले जाना चाहिए और वहाँ पे शार्लेट बोलने लगती है कि क्या तुम एक अच्छे बेटे हो? अगर अच्छे बेटे हो तो तुमने अपनी मॉम को हेल क्यों भेजा? और ये सारी बातें सुन के एमेनेडील समझ जाता है कि उसके सामने खड़ी लड़की उसकी मॉम है। और फिर शार्लेट कहती है कि यहाँ पे लूसीफर इंसानों की मदद करने में बिजी है और तुम अपने डैड की चमचागिरी करने में बिजी हो, मुझे तुम लोगों ने हेल भेज दिया, मैं अकेली पड़ गई। इतनी सारी बातें कह के एमेनेडील को शार्लेट ने बिल्कुल इमोशनल कर दिया था। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर लूसीफर और क्लोई को स्क्रीन पे दिखता है वोबल का एक मैसेज जो कि दिखा रहा था कि लायला एक घंटे के अंदर लाइव आने वाली है और अब इन लोगों को पता चलता है कि लायला सुसाइड करने वाली है। लाइव वीडियो देखने पे इन लोगों को पता चलता है कि लायला के पीछे किसी ने गन रख रखी है, यानी कि लायला भी मर्डरर नहीं है बल्कि उसे मर्डर करवाए जा रहे हैं। और लोकेशन ट्रेस करने पे इन्हें पता चलता है कि लायला अभी भी वोबल के अंदर ही है। यहाँ लूसीफर और क्लोई वोबल के उस सेक्टर में पहुंचते हैं जहाँ पे सारा डेटा स्टोर हो रखा था और ये लोग लायला की आवाज सुनते हैं जहाँ पे लायला कन्फेस कर रही थी कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है इस ऐप को बना के और अब मैं अपनी गलती सुधारना चाहती हूँ। और उसके बाद में लायला एक आदमी को कहती है कि प्लीज मुझसे ये मत करवाओ। ये आदमी और कोई नहीं बल्कि शुरुआत में जो हमने एचआर मैनेजर देखा था रे, ये वही आदमी है। लूसीफर कहता है क्लोई को कि तुम शूट क्यों नहीं कर रही हो? क्लोई कहती है कि यहाँ से निशाना बहुत दूर है। और इसी बात का मौका देख के लूसीफर कहता है कि मैं इससे पूछना चाहता हूँ कि आखिर ये मर्डर कर क्यों रहा है। और इसी कारण लूसीफर रे के पास में पहुंच जाता है और वो रे से पूछता है कि आखिर तुम्हें पनिशमेंट देने में मजा क्या आता है। तो रे कहता है कि ये सारे लोग बहुत बुरे हैं और इन्हें और कोई सजा नहीं देता, इसी कारण ये काम मैं कर रहा हूँ। तो लूसीफर कहता है कि ये काम तुम्हारा नहीं है। रे ये बातें बिल्कुल भी नहीं समझता है और वो अपने हाथ से लाइटर गिराने ही वाला था कि तभी वहाँ पे क्लोई फायर अलार्म चला देती है, जिस कारण आइस लिक्विड आके इन सभी लोगों पे गिर जाता है और लाइला की जान भी बच जाती है। यहाँ पे क्लोई और डैन आपस में बात करते हैं, जहाँ ये दोनों आपस में यही डिसाइड करते हैं कि अब हम दोनों को ट्रिक्सी को बिल्कुल झूठ नहीं बोलना चाहिए और हम दोनों को डाइवोर्स ले लेना चाहिए। यहाँ लूसीफर जब अपने घर पे आता है तो वो एमेनेडील को देखता है और डर जाता है कि शायद एमेनेडील मॉम को देख के वापस हेल ले गया हो। तो वहाँ शार्लेट आती है और बोलती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, एमेनेडील मुझे हेल नहीं लेके गया है। तो लूसीफर एमेनेडील को कहता है कि तुम आखिर चाहते तो यही थे ना, तुम तो हमेशा से यही चाहते थे कि मॉम को वापस हेल ले जाओ। तो लूसीफर की मॉम कहती है कि माँ के आगे बच्चों का दिल तो पिघल ही जाता है और आखिर मैं बहुत खुश हूँ तुम दोनों को एक साथ में देख के। तो लूसीफर कहता है कि मैंने गॉड के साथ में डील की है जो कि मैं कभी भी नहीं तोड़ सकता, आपको पनिशमेंट तो मिलेगी ही। और इसके बाद में लूसीफर अपनी मॉम को पनिशमेंट सुनाता है। वो कहता है कि आपको अब इस अर्थ पे ही रुकना पड़ेगा और वो भी उन इंसानों के बीच में जिन इंसानों से आप काफी ज्यादा नफरत करती हैं। तो लूसीफर की मॉम कहती है कि ये शार्लेट की बॉडी है जिसका हस्बैंड और बच्चे भी हैं। तो लूसीफर कहता है कि जी हाँ, आपको अब इसी बॉडी के अंदर रहना है, अगर आपको अपने बेटों के साथ में रहना है तो। आखिर में शार्लेट कहती है कि मुझे ये चीज मंजूर है। शार्लेट जब रास्ते से अपने घर जा रही थी तो वहाँ पे एक किडनैपर शार्लेट को पकड़ लेता है और उससे पैसे मांगने लगता है। वो शार्लेट के साथ में काफी ज्यादा जबरदस्ती करने लगता है। शार्लेट उसे रोकने की कोशिश भी करती है, लेकिन एक टाइम के बाद में शार्लेट उसे धक्का देती है, लेकिन वो धक्का इतना ज्यादा पावरफुल था कि वो आदमी दीवार से भिड़ के मर ही जाता है। और शार्लेट को पता चलता है कि शार्लेट काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसके बाद में फिर से शार्लेट एक सरकास्म वाले स्माइल देके वहां से आगे निकल जाती है। ओवरऑल शार्लेट का जो मकसद था, यानी कि लूसीफर की मॉम का जो मकसद था अर्थ पे रुकने का, वो पूरा हो चुका था। बाय हुक और बाय क्रुक उसने लूसीफर और एमेनेटील को मना ही लिया था ताकि वो इसी अर्थ पे रुक सके। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। गाइज आज हम पहुंच चुके हैं Lucifer Season 2 के एपिसोड नंबर फोर्थ पे और इससे पहले के एपिसोड्स में हमने देखा था कि कैसे अब लूसीफर की मॉम को अर्थ पे रहने की परमिशन मिल चुकी थी और इसी के साथ में लूसीफर भी अब डैन के साथ में कुछ प्रॉब्लम फेस कर रही थी। तो अब हम लोगों को देखना ये है कि इनके लाइफ में आगे और क्या-क्या होता है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि कोई दो लोग अपने ड्रोन को ढूंढते हुए फॉरेस्ट के अंदर पहुंच चुके थे, जहां पे उन्हें एक डेड बॉडी मिलती है। और इसके बाद में सीन शिफ्ट हो जाता है लिंडा के ऑफिस में, जहां पे लूसीफर आज काफी ज्यादा डिस्ट्रैक्टेड था। वो थेरेपी लेने की बजाय काफी ज्यादा मजाक मस्ती कर रहा था। इसी चीज को लिंडा देखते हुए बोलती है कि ऐसा बिहेवियर या तो कोई तब करता है जिसे अपनी प्रॉब्लम्स या तो छुपानी हो या फिर उसके बारे में सोचना ही नहीं हो। और इसके बाद में लूसीफर को अपना आंसर मिल चुका था, यानी कि अगर वो किसी चीज के बारे में सोच रहा है तो उससे अगर वो अपना ध्यान हटा ले तो वो ज्यादा परेशान नहीं होगा। अब यहाँ पे क्लोई और लूसीफर पहुंच जाते हैं क्राइम सीन पे, जहाँ पे डैन भी था। डेड बॉडी के आसपास ना तो कोई फोन था ना ही कोई आइडेंटिटी प्रूफ था, लेकिन यहाँ पे एक टैक्सी खड़ी थी। टैक्सी की डिटेल्स देख के ये लोग टैक्सी ड्राइवर को ढूंढ लेते हैं, जिससे पूछताछ की जाती है कि तुमने इस लड़की का मर्डर क्यों किया है। तो वहाँ वो टैक्सी ड्राइवर बताता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, ये लड़की खुद ब खुद मेरी कार से कूद गई थी, मैं उसे ऐसी हरकत करते हुए डर गया था, इसी कारण वहाँ से भाग गया। अगर तुम लोगों को पूछताछ करनी है तो उस लड़के से करो जिससे ये लड़की झगड़ा कर रही थी। यहाँ पे मेस पहुँचती है शार्लेट के घर पे, जहाँ पे शार्लेट जो कि लूसीफर की मॉम थी, एक इंसानों वाली जिंदगी जी रही थी, घर का काम और बच्चों के लिए खाना बनाना। मेज ये चीज देख के काफी खुश थी और इसी के साथ में शार्लेट बोलती है कि ये जगह मुझे हेल से कम बिल्कुल नहीं लग रही है। वहाँ एला लूसीफर और क्लोई को बताती है कि मर्डर से रिलेटेड मुझे कुछ पता चला है, जिसका मर्डर हुआ है उसे जहर देके मारा गया है। अब यहाँ पे लूसीफर और क्लोई उस लड़के के घर पे पहुँचते हैं जिसका पता टैक्सी ड्राइवर ने बताया था। ये एक डेविड नाम का लड़का था जो कि एक शेफ था, जिसके हाथ में नाइफ था और पूरे एप्रन पे ब्लड था। लूसीफर और क्लोई को देख के वो कुछ डिफेंस मोड में था और कहता है कि मैं परेशान हूँ अपने नेबर से। लेकिन जब डेविड को पता चलता है कि ये दोनों पुलिस वाले हैं तो वो उसे अपने घर में इनवाइट करता है और उसके बाद में बताता है कि हाँ, मेरा डारिया के साथ में अफेयर था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने उसे मारा है। ये चीज सुन के डेविड की वाइफ काफी ज्यादा गुस्सा हो चुकी थी और वहाँ से चली भी गई थी। डेविड बताता है कि पिछली रात तो मैं डारिया के साथ में था ही नहीं।
क्लोई यहाँ पे कामों के बीच में इतना ज्यादा उलझी हुई थी, इसी कारण लूसीफर मेस को कॉल लगाता है और एक फेवर मांगता है कि तुम्हें क्लोई को बस पार्टी करानी है, इसके बदले तुम जो कहोगी मैं वो ही करूंगा। यहाँ पे एमेनेडील एक बुक रिटर्न करने आया था लिंडा के पास में, लेकिन लिंडा एमेनेडील के बिहेवियर को देख के समझती है कि शायद ये कुछ परेशान है। एमेनेडील बताता है कि ये कुछ फिजिकल प्रॉब्लम है, लेकिन लिंडा यहाँ पे उसके विंग्स के बारे में नहीं सोच के बल्कि उसे कुछ और ही राय देने लगती है। यहाँ लूसीफर और क्लोई पहुंचते हैं डारिया के घर पे, जहाँ पे एक लड़की डारिया के कमरे का दरवाजा खोलती है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई को काफी ज्यादा स्मेल आने लगती है, जिससे उन्हें पता चलता है कि ये स्मेल किसी कैट की नहीं बल्कि किसी बॉडी की है। और तब यहाँ पे ये लोग एक और डेड बॉडी देखते हैं जो कि डारिया की फ्रेंड नायोमी की थी। यहाँ पे क्लोई जब लूसीफर से बात करने के लिए लक्स में पहुंची थी तो सभी लोग क्लोई को यही कह रहे थे कि तुम थोड़ा काम से ब्रेक भी लो। और यहाँ पे अब एला भी आ चुकी थी। मेज बताती है कि जो लड़कियों के हाथ पे निशान है ऐसा सिर्फ और सिर्फ क्लब्स में होता है, और मैं यहाँ पे एक क्लब जानती हूँ जिसके सामने एक अबेंडन्ड बिल्डिंग भी है और शायद हो सकता है कि वहाँ पार्टी भी चल रही हो। और अब एला, मेज और क्लोई पहुंच जाते हैं एक होटल में। हालांकि मेज का मिशन था कि वो क्लोई को ड्रिंक्स पिलाए, लेकिन क्लोई यहाँ पे सिर्फ अपने काम को लेके ही परेशान थी। और तभी वहाँ पे लिंडा भी पहुंच जाती है और वो बताती है कि आज गर्ल्स नाइट है, इसीलिए तो मैं यहाँ पे आई हूँ। और फाइनली ये सभी लोग एक दूसरे से फैमिलियर हो जाते हैं। क्लोई भी अपना काम साइड रख के खूब सारी ड्रिंक करना स्टार्ट कर देती है। यहाँ पे लूसीफर एमेनेडील के साथ में था और एमेनेडील को परेशान देख के लूसीफर कहता है कि चलो हम दोनों भाई भाई मिलके खूब एंजॉय करेंगे। यहाँ पे दूसरी तरफ अब चारों लड़कियों ने काफी ज्यादा ड्रिंक कर ली थी और काफी चीजें शेयर भी कर रही थी कि तभी क्लोई को वहाँ पे सामने खड़े एक लड़के के हाथ पे सेम वही निशान दिखता है जो कि डारिया और नायोमी के हाथ पे था। लूसीफर जब एक फोटोग्राफ उस लड़के को दिखाती है तभी उस लड़के की गर्लफ्रेंड आके क्लोई से लड़ने लगती है, लेकिन क्लोई की हेल्प करने के लिए यहाँ पे एला और मेस आगे आ जाती है। यहाँ पे बात इतनी ज्यादा बिगड़ चुकी थी कि क्लोई को एक पंच भी लग चुका था और इसके बाद तो कहाँ मेस काबू में आने वाली थी। वो वहाँ पे जितने भी लोग थे सबको बहुत बुरी तरीके से मारती है और इसके बाद में क्लोई उसी लड़के से वापस पूछताछ करती है। वो लड़का बताता है कि सामने की बिल्डिंग में अडल्ट पार्टी चल रही थी, मैंने इन दोनों लड़कियों को वहीं देखा था। क्लोई अब खुद का होश संभालती हुई पुलिस स्टेशन पहुंच चुकी थी और सारी बातें डैन को बताती है कि जो अडल्ट पार्टी है उसके अंदर गर्ल्स अलाउड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मेंस अलाउड है, इसलिए वहाँ पे तुम्हें जाना पड़ेगा और तुम्हारे साथ में लूसीफर भी जाएगा ताकि तुम वहाँ पे पुलिस वाले ना लगो। यहाँ पे लूसीफर डैन को कहता है कि तुम थोड़ा कूल बिहेव करो। डैन काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है क्योंकि वो बार बार में सुन रहा था कि वो पुलिस वाला लगता है। अब इन लोगों के साथ में एमेनेडील भी था। इन लोगों को बारटेंडर से इंफॉर्मेशन निकालनी थी और तभी यहाँ पे लूसीफर और डैन देखते हैं कि बारटेंडर के पास में जो ग्लासेस है उसमें नाइट्रोजन है, जैसा कि एला ने बताया था कि डारिया और नायोमी की डेथ नाइट्रोजन पीने से ही हुई थी। बारटेंडर लड़कियों की फोटो देखते ही वहाँ से भाग जाता है, लेकिन आगे जाके वो पकड़ा जाता है।
बारटेंडर बताता है कि इन दोनों लड़कियों को मैंने यहाँ पे देखा था, लेकिन इन दोनों के साथ में एक लड़की और थी और इनके साथ में एक आदमी भी था। डैन कहता है कि तुम्हें और ज्यादा डिटेल बतानी पड़ेगी। तो बारटेंडर बताता है कि तीसरी लड़की यहाँ पे हमेशा आया करती थी और जिस बंदे ने इनका पेमेंट किया था उसका नाम यूरी है। यहाँ पे अब डैन ये सारी चीज आके क्लोई को बताता है पुलिस स्टेशन में। वहीं लूसीफर वो पिक्चर देख के एंजॉय कर रहा था जिसमें क्लोई काफी ड्रंक थी, लेकिन क्लोई को पता चल जाता है कि मेज ने फ्रेंडशिप नहीं निभाई थी बल्कि लूसीफर के कहने पे उसे ड्रिंक कराई थी। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई यूरी नाम के आदमी के पास पहुंचते हैं और उससे कहते हैं कि तुमने उन दोनों लड़कियों को क्यों मारा। तो यूरी कहता है कि मुझसे क्रिस्टल ने डील की थी और इन दोनों लड़कियों के दस हजार डॉलर्स लिए थे। इन दोनों लड़कियों को तो ये भी नहीं पता था कि ये दोनों किस पार्टी के लिए आई है और इनका काम क्या है। जब इन दोनों लड़कियों को पता चला कि ये यहाँ पे क्यों लाई गई है तो ये दोनों गुस्सा करके वहाँ से जाने लगी। तो क्रिस्टल ने इन्हें ड्रिंक्स पिलाया और उसके बाद इन्हें भेज दिया। और उसके बाद में यूरी एक फोटोग्राफ पे दिखाता है। लूसीफर और क्लोई सोचते हैं कि ये लड़की डेविड की वाइफ तो बिल्कुल भी नहीं हो सकती है। अगर ये डेविड की वाइफ होती तो शायद यूरी इसे मार चुका होता, लेकिन ना तो ये डेविड की वाइफ है और ना ही यूरी ने ये जहर दिया है, तो आखिर हमने इस लड़की को कहाँ देखा है। और उसके बाद में हम लोग देखते हैं वो लड़की जिसने स्टार्टिंग में डारिया का रूम ओपन किया था। इस लड़की का नाम था लिली, जिसने अपना झूठा नाम क्रिस्टल बताया था। ये डारिया और नायोमी को झूठ बोल के अडल्ट पार्टी में ले गई थी। मौका देख के लिली यहाँ पे क्लोई के गले पे चाकू रख देती है और बोलती है कि मुझे नहीं पता था कि ये दोनों लड़कियां मर जाएंगी, मैं यहाँ पे बस फेमस होने के लिए आई थी और मुझे मेरा कोई काम नहीं मिला तो मैं और क्या करती। क्लोई ये चीजें सुन के और ज्यादा गुस्सा हो चुकी थी क्योंकि कुछ टाइम पहले ही क्लोई का फ्रेंडशिप पे से विश्वास उठ चुका था क्योंकि मेस ने उसके साथ धोखा किया था, इसलिए वो लिली को बहुत बुरा मारती है। यहाँ पे क्लोई जब पुलिस स्टेशन के अंदर थी तो मेज आती है और कहती है कि हम लोग अभी भी रूम शेयर कर रहे हैं। तो क्लोई को याद आता है कि मैं कुछ टाइम के लिए इतनी ड्रंक थी कि अपनी याददाश्त भूल चुकी थी, शायद इसी टाइम मैंने कमिटमेंट दिया हो मेज के साथ रहने का। मेज क्लोई को कह के जाती है कि तुम्हें एक रूम पार्टनर की जरूरत है, इसी के साथ तुम्हें पैसों की भी जरूरत है, मैं ट्रिक्सी को भी पसंद करती हूँ तो ये डील रही, हम दोनों साथ में रहने वाले हैं। क्लोई के पास इस चीज को सुन के कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है। यहाँ पे मेज लूसीफर से वही फेवर का रिटर्न मांगने के लिए आई थी। तो लूसीफर मेज को कहता है कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए, तो मेज कहती है कि मेरे लिए ड्रिंक बना के लेके आओ। और इसके बाद में यहाँ पे एमिनेडील भी आ चुका था जो कि लूसीफर को डांट के कह रहा था कि तुम डैड की डील को तोड़ नहीं सकते हो। तो लूसीफर कहता है कि मैं डैड से डरता थोड़ी ना हूँ। तो एमिनेडील लूसीफर को बोलता है कि क्या हो अगर डैड ही अपनी डील ना निभाए तो। तो लूसीफर कहता है कि डैड को एक मामूली सी लड़की के अंदर क्या इंटरेस्ट होगा भला। और एपिसोड के लास्ट में हम लोग देखते हैं कि क्लोई का रास्ते के अंदर बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि गॉड का पूरा पूरा ध्यान है क्लोई के ऊपर। और इसी के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। आगे क्लोई के साथ में क्या होने वाला है ये हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही पता चलेगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।
गाइस हम सभी लोगों ने लूसीफर सीजन फोर्थ के अंदर देखा था कि कैसे लूसीफर ने जब अपने फादर यानी कि गॉड की डील को नहीं निभाया था तो गॉड ने भी अपनी डील नहीं निभाई, यानी कि क्लोई का एक्सीडेंट हो चुका था। इसी के साथ आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एपिसोड नंबर फिफ्थ, जहां पे स्टार्टिंग में हमें एक आदमी दिखाया जाता है जिसकी आंखों के सामने एक स्केट बोर्ड था, लेकिन वो उसे अपनी जगह से हटा देता है। तभी वहाँ पे एक लेडी आती है जिसका पैर उस स्केट बोर्ड पे लगता है और उसके बाद वो घर आने पे अपने बेटे से काफी ज्यादा झगड़ा करती है इस बात से। उस घर का दरवाजा खुलता है और वहाँ से एक डॉगी निकलता है जो कि एक कार के सामने आ जाता है और वही कार जाके सीधी क्लोई की कार से टकराती है। और इसके बाद में हमें दिखाया जाता है कि इंजर्ड क्लोई अपनी कार से निकलती है और जिस आदमी ने वो स्केट बोर्ड हटाया था वो ही इस इंसिडेंट के पीछे था। तो अब गाइस मैं आपको बताती हूँ कि ये कौन है। इस एपिसोड के अंदर गाइस हम लोग फिर से एक और एंजल फैमिली का मेंबर देखेंगे। ये भी एक एंजल ही है जो कि लूसीफर और एमेनेटिल का ही भाई है, जिसका नाम है यूरियल, जो कि टाइम के पैटर्न के साथ में खेला करता था। यहाँ पे जब क्लोई का एक्सीडेंट हो चुका था तो लूसीफर इस बात से काफी ज्यादा कंसर्न था और हर बात में क्लोई को पूछ रहा था कि क्या तुमने वहाँ पे कुछ ऐसी चीज ऑब्जर्व की जो कि कुछ नॉर्मल से अलग हटके थी, या फिर तुम्हारे सामने कोई आदमी था। और इसी के साथ में वो क्लोई से खूब सारे क्वेश्चंस पूछने लगता है। तब क्लोई कहती है कि ये एक नॉर्मल एक्सीडेंट है जो कि किसी के भी साथ हो सकता है। और इसी के साथ लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुम मैजिकिन के साथ नहीं रह सकती हो, वो तुम्हारी जैसी बिल्कुल नहीं है। यहाँ जब ऑफिस जाने का टाइम आ रहा था तो ट्रिक्सी वहाँ क्लोई के पास पहुँचती है और उसे ऑफिस जाने से मना करती है। ट्रिक्सी अपनी मॉम को कहती है कि मॉम मुझे पता चला है कि पुलिस वालों की जॉब बहुत ज्यादा खतरनाक है और मैं आपको खोना नहीं चाहती। यहाँ सीन शिफ्ट होता है क्राइम सीन पे, जिसकी डेड बॉडी को लूसीफर देखते ही बता देता है कि ये तो एक बहुत बड़ा सुपरस्टार है जिसका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, ये वेस्ली है, बॉडी बैग की सुपर फ्रेंचाइजी का हीरो। यहाँ पे एला आसपास की चीजों को देख के बताती है कि इसके सर के ऊपर किसी ने शील्ड से अटैक किया है। और फिर वहाँ पे लूसीफर की बातों से पता चलता है कि बॉडी बैग की सीरीज के अंदर वेस्ली के साथ में और एक्टर्स भी काम किया करते थे, लेकिन वेस्ली एक बहुत ही अच्छा एक्टर था, तो आखिर इसे किसी ने मारा क्यों होगा। इसके बाद में लूसीफर को अपना भाई यूरियल दिखता है। लूसीफर यूरियल को मिलके कहता है कि भाई मुझे तुमसे मिलके बड़ी खुशी हुई, लेकिन यूरियल इस बात से खुश नहीं था। वो लूसीफर को कहता है कि तुमने डैड की डील को ब्रेक किया है, मैं यहाँ पे और किसी लिए नहीं बल्कि दोनों में से किसी एक को लेने आया हूँ। तुम्हारे पास सिर्फ चौबीस घंटे हैं, या तो तुम मॉम को मेरे साथ हेल भेज दो, नहीं तो मैं अपने साथ में क्लोई को ले जाऊंगा। और तब लूसीफर को समझ में आता है कि जो क्लोई का एक्सीडेंट हुआ था वो यूरियल के कारण ही हुआ था। यहाँ पे लूसीफर अपने घर पहुंचता है, जहाँ पे वो मैजिकिन और एमेनेडील से बात करता है कि यूरियल आ चुका है, लेकिन वो एमेनेडील को बोलता है कि भाई तुम हमारी हेल्प कर सकते हो, उसे ये नहीं पता है कि तुम और मैं साथ में काम कर रहे हैं, वो तो तुम्हें अभी भी एंजल टीम्स का ही मानता है और ऊपर से तुम सबसे ज्यादा पावरफुल थे बचपन के अंदर, हम सभी लोग तुमसे डरा करते थे, तो तुम्हें बस यूरियल को जाके थोड़ा सा डराना है और उसे बोलना है कि तुम सब कुछ कर सकते हो, तो वो यहाँ से चला जाएगा। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर डैन के पास में कुछ इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन उससे पहले हमें पता चलता है कि डैन भी वेस्ली का बहुत बड़ा फैन था, जैसे कि लूसीफर था। यहाँ पे जो बच्चा क्राइम सीन पे था उसे एक गाड़ी के तीन डिजिट्स पता थे, इसी कारण इन लोगों ने कार का पता कर लिया था कि क्राइम सीन पे किसी की कार गई थी। उस कार में वेस्ली की एक्स वाइफ थी जिसे इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया गया। वो बोलती है कि मैं वेस्ली से मिलने खुद नहीं गई थी, बल्कि वेस्ली का कॉल आया था कि बॉडी बैग फोर के बाद से मैं कुछ परेशान रहने लगा हूँ। यहाँ पे डैन और लूसीफर इस बात को क्लियर करते हैं कि बॉडी बैग फोर मूवी के बाद में कीमो की एंट्री हुई थी। ये एक ऐसा एक्टर था जिससे कि वेस्ली और कीमो की आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती थी। इस चीज को सुन के क्लोई सोचती है कि कीमो ने ही जरूर इस चीज का बदला लिया होगा। यहाँ पे एमेनाडील अपनी मॉम यानी कि शार्लेट के पास में पहुंचता है, लेकिन शार्लेट यहाँ पे कहती है कि अगर फैमिली का कोई और मेंबर भी आया तो भी मैं उसे मना लूंगी हम लोगों के साथ साथ रहने के लिए। क्लोई और लूसीफर पहुंचते हैं कीमो को पकड़ने के लिए, लेकिन हम देखते हैं कि वो वहाँ पे चोरी कर रहा था। जब उससे पूछा गया कि कीमो तुम आखिर चोरियां क्यों कर रहे हो, तो वो बताता है कि मुझे भी मेरी फैमिली को मेंटेन करना है, मेरे पास अब कुछ भी पैसे नहीं बचे हैं, बल्कि मैं तो कंगाल हो चुका हूँ। तो क्लोई कहती है कि तुमने वेस्ली को मारा है, तो कीमो कहता है कि हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, ये सिर्फ एक बिजनेस प्लानिंग थी कि हम दोनों दुनिया के सामने दुश्मन बन के रहे, लेकिन असल में हम लोगों ने ये बात हमारी वाइफ को भी नहीं बताई थी। तभी वहाँ पे एक ऑफिसर पहुंचता है जिसकी रिपोर्ट को देख के क्लोई को पता चलता है कि गन के ऊपर कीमो के फिंगरप्रिंट्स है, इसी कारण कीमो को अरेस्ट कर लिया जाता है। लूसीफर को अभी भी ये बात डाइजेस्ट नहीं हो रही थी कि कीमो ने वेस्ली को क्यों मारा, इसी कारण वो कीमो की बेल करा देता है। यहाँ पे कीमो और वेस्ली का एक ही बिजनेस पार्टनर था जो कि बताता है कि इन दोनों के एक्सपेंसेस इतने ज्यादा हो चुके थे कि मेंटेन करते करते इनके खुद के पास कोई पैसे नहीं बचे थे। यहाँ पे एमेनाडील लूसीफर के पास पहुंचता है और वो लूसीफर को कहता है कि जरूरी तो नहीं है ना कि हम झगड़ा करके ही यूरियल को यहाँ से भेजे, हम उससे बात भी तो कर सकते हैं। दरअसल बात ये थी कि एमेनाडील के पास अब कोई भी पावर नहीं बची थी, इसलिए एमेनाडील को लग रहा था कि वो यूरियल से नहीं लड़ पाएगा। लेकिन लूसीफर फिर से एमेनाडील को बोलता है कि तुम्हें बस कुछ नहीं करना है, तुम्हें ये बताना है कि तुम सबसे बड़े भाई हो हम सब में और गॉड के सबसे फेवरेट बेटे हो। ये चीज सुन के एमेनाडील में थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आ चुका था। वो यूरियल से मिलता है और यूरियल को कहता है कि मैं यहाँ पे सब कुछ देख लूंगा, तुम वापस जा सकते हो। तो यूरियल कहता है कि भाई इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मैं अपना काम खत्म करके चला जाऊंगा। तो एमेनाडील सोचता है कि मैं इसे थोड़ा सा डरा देता हूँ, धमका देता हूँ तो ये यहाँ से चला जाएगा, लेकिन एमेनाडील की ये गलती थी। यूरियल को पता चल चुका था कि एमेनाडील में अब पहले जैसी बात नहीं रही है और इसी कारण वो एमेनाडील को बहुत बुरी तरीके से मारता है। हर एंजल्स के पास में विंग्स थे, इसी कारण यूरियल भी अपनी पूरी पावर के साथ एमेनाडील को बहुत बुरी तरीके से मारता है। यहाँ पे डैन और क्लोई पुलिस स्टेशन के अंदर थे। डैन को पता चलता है कि वेस्ली यहाँ पे कुछ पेपर्स के बारे में research कर रहा था। जब इन पेपर्स को देखा गया तो इसके अंदर किसी प्रोजेक्ट के डील के बारे में लिखा था जिसमें कुछ टेन परसेंट वेस्ली के थे और टेन परसेंट ही कीमो के थे, लेकिन उन्हें इसका परसेंट पूरी तरीके से मिला नहीं था और ये सिर्फ और सिर्फ मैनेजमेंट कर रहा था इनका बिजनेस पार्टनर।
और जिस प्राइस से वेस्ली के सर पे मारा गया है वैसे की वैसे दो प्राइज है, यानी कि एक कीमो के पास में और एक वेस्ली के पास में। यही बात सुन के क्लोई अब कीमो के पास में जाने लगती है असली सच्चाई का पता लगाने के लिए। यहाँ पे लूसीफर को लगा कि एमेनेडील ने अभी तक यूरियल से बात कर ली होगी और वो वापस से हेवन चला गया होगा, इसलिए क्लोई बिल्कुल सेफ है। इसलिए लूसीफर अपने घर आता है, लेकिन लूसीफर वहाँ देखता है कि एमेनेडील तो बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड है। लेकिन लूसीफर यहाँ अपने भाई की हालत पूछने की बजाय एमेनेडील के ऊपर गुस्सा करने लगता है कि तुमने ये सब क्या बिगाड़ दिया। एमेनेडील लूसीफर को कहता है कि भाई मेरी पावर्स चली गई है, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। मैं मॉम को हेल नहीं लेके गया, मैं डीमन के साथ सोया, मैं तुम्हें भी वापस हेल नहीं लेके जा पाया, मैंने डैड की कोई बात नहीं मानी, इनके अंदर से कोई भी रीजन हो सकता है, इसी कारण मेरे पास अब बिल्कुल भी पावर नहीं रही है। लूसीफर यहाँ अपने भाई की बिल्कुल हालत नहीं देखता है और उसके बाद में लूसीफर को लगता है कि इसका मतलब है कि यूरियल अभी तक गया नहीं है, यानी कि क्लोई अभी भी किसी डेंजर के अंदर है। यहाँ हम देखते हैं कि फिर से यूरियल ने टाइम पैटर्न के साथ में कुछ चेंजेस किए थे, इसी कारण कीमो एक ऐसा सीन देखता है कि उसकी वाइफ उसके बिजनेस पार्टनर के साथ में ही थी। यहाँ सीन शिफ्ट होता है शार्लेट और मैजिकीन के ऊपर, जिसके अंदर हमें दिखाया जाता है कि मैजिकीन शार्लेट से कोई बात करने के लिए आई है और इधर क्लोई पहुंच जाती है वेस्ली और कीमो के बिजनेस पार्टनर के पास में, जहाँ पे वो देखती है कि इनकी वाइफ भी इनके बिजनेस पार्टनर के साथ में ही बैठी है। वो बिजनेस पार्टनर क्लोई को बताता है कि हम बस जस्ट एक मीटिंग के लिए आए हैं। तो क्लोई कहती है कि तुम अपने हर क्लाइंट के साथ में इतना क्लोज तो नहीं हो सकते, मुझे पता चल चुका है कि जो डील मिली थी उसका सारा पैसा तुमने ही गायब किया है और इसी कारण तुमने वेस्ली को मार दिया और सारा इल्जाम कीमो पे लगा दिया। ये बात सुनने के बाद में तो वो बिजनेस पार्टनर और लड़की दोनों ही एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाने लगते हैं कि मुझे इसने कहा था और मुझे इसने कहा था। और तभी वहाँ पे कीमो गन लेके पहुंच जाता है। वो कहता है कि मेरे दोस्त को तुमने मारा और सारा इल्जाम भी तुम लोगों ने मुझ पे लगा दिया। क्लोई उसे शांत करने की कोशिश करती है लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है और तभी वहाँ पे लूसीफर पहुंच जाता है जो कि क्लोई को कहता है कि तुम यहाँ से चली जाओ, ये सब कुछ एक प्लानिंग है। लेकिन क्लोई यहाँ पे हार नहीं मानती है और वो कीमो को अभी भी समझाने की कोशिश करती है कि कीमो तुम ऐसा मत करो, अगर आज तुमने मुझे शूट कर दिया तो मैं अपने घर पे कभी नहीं जा पाऊंगी। बहुत समझाने के बाद में कीमो अपनी गन नीचे कर लेता है और अब लूसीफर को लगता है कि उसे कोई बड़ा डिसीजन लेना ही पड़ेगा, नहीं तो वो कब तक अपनी मॉम और क्लोई के बीच में से किसी एक को बचाता रहेगा। यहाँ पे लूसीफर घर पहुंचता है जहाँ पे शार्लेट उसे कहती है कि बेटा मैं जाने के लिए तैयार हूँ यूरियल के साथ में, और मैजिकीन कहती है कि इसे जाने दो, नहीं तो यूरियल यहाँ से क्लोई को ले जाएगा। दोनों कहते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ गॉड की मर्जी है, तुम उनके खिलाफ नहीं जा सकते। लेकिन इस टाइम लूसीफर ने बिल्कुल अपना टेम्पर लूज कर दिया था। वो बोलता है कि आखिर गॉड की मर्जी कौन जानता है, गॉड ने बस मेरे सामने हेल का दरवाजा खोल रखा था। उनके कहने का मतलब क्या था कि तुम वापस से यहाँ आ जाओ या फिर ये जगह तुम्हारे रहने लायक नहीं है, सब जने आज तक यही कहते हैं कि गॉड को ये चाहिए वो चाहिए, लेकिन किसी को भी नहीं पता है कि गॉड की आखिर मर्जी क्या है। शार्लेट खुश थी कि लूसीफर द डेविल के अंदर वो ब्राइटनिंग एंजल को देख सकती है और अब लूसीफर सब कुछ ठीक करने के लिए चर्च पहुंच जाता है, जहां पे प्रे करने के बाद में उसके पीछे यूरियल था। यूरियल कहता है कि मुझे लगा था कि तुम या तो अपने साथ में मॉम को लाओगे या फिर क्लोई को खोने के लिए तैयार रहोगे। तो लूसीफर यूरियल को बोलता है कि तुम्हें यहाँ पे नहीं आना चाहिए था। और इसी के साथ हम देखते हैं कि यूरियल अपने साथ में एक बहुत कीमती चीज लेके आया था, जो कि था एसडीएल का खंजर। ये भी एंजल फैमिली का एक हिस्सा था। ये खंजर इतना ज्यादा पावरफुल था कि जिससे भी इस खंजर को मारा जाए उसका नामो निशान ही मिट जाता है। ना तो वो हेल में रहता है और ना ही वो हेवन में रहता है। यूरियल इस खंजर से अपनी मॉम को मारना चाहता था। यूरियल कहता है कि मुझे बस एक मिनट की देरी है, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो अगले दो दिन के अंदर क्लोई को सीधा तुम्हें खोना पड़ेगा। लेकिन लूसीफर ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता था। और इसी के बाद में हम लोगों को देखने के लिए मिलती है यहाँ पे एंजल ब्रदर्स की फाइट। यूरियल हर मिनट के आगे का सीन जानता था, इसी कारण वो लूसीफर को हरा देता है। लेकिन तभी वहाँ पे मैजिकीन भी पहुंच चुकी थी। यूरियल कहता है कि मैजिकीन तुम पहले से भी ज्यादा पावरफुल हो चुकी हो और मुझे तुम्हारा दिमाग पढ़ने में हमेशा से दिक्कत होती है। लेकिन इसके बावजूद भी यूरियल यहाँ पे इन दोनों के ऊपर भारी पड़ता है। यूरियल यहाँ पे सब कुछ टाइम पैटर्न के अकॉर्डिंग सेट करने ही वाला था कि तभी यहाँ पे लूसीफर एजरियल का खंजर ले आता है और सीधा यूरियल को मार देता है। यूरियल मरने से पहले कहता है कि भाई ये चीज तो मैंने कभी सोची ही नहीं थी। लूसीफर चाहता नहीं था कि वो अपने भाई को कभी मार दे, लेकिन जाने अनजाने होता यही है। मरने से पहले यूरियल लूसीफर के कानों में कुछ कह के जाता है। वो कहता है कि तुम्हें उस चीज को ढूंढना है। अब आखिर वो चीज क्या हो सकती है इसके बारे में हमें अगले एपिसोड में पता चलेगा। लूसीफर यहाँ पे घर पहुँचता है, जहाँ पे शार्लेट लूसीफर को पूछती है कि यूरियल कहाँ पे है, लेकिन लूसीफर काफी ज्यादा बुरी हालत के अंदर और रोता हुआ अपनी मॉम के गले लग जाता है, जिसे शार्लेट को पता चल चुका था कि यूरियल इस दुनिया में नहीं रहा है। पहली बार दोस्तों मैंने इतना ज्यादा इमोशनल देखा था यहाँ पे लूसीफर को। डेविल होने के बावजूद भी उसके अंदर ये फीलिंग्स थी कि उसे अपने भाई को नहीं खोना था। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। गाइज हम सभी लोगों ने इससे पहले वाले एपिसोड में देखा था कि लूसीफर ने अपने ही भाई यूरियल को मार दिया था और इसके सदमे से अभी तक लूसीफर बाहर ही नहीं आ पाया है। वो खुद को बिल्कुल अनकॉन्शियस मानता है और हर चीज की सजा का गुनहगार वो खुद को मानता है कि जैसे सारी गलती उसी ने ही की है। हम सभी लोग गाइस चाहते हैं कि लूसीफर की सच्चाई हम लोगों को पता चले और अगर कैसा हो कि जब हम लोगों को पता चले कि इंसान के सामने सच में एक डेविल आ जाए तो उस टाइम वो इंसान क्या बिहेव करेगा। तो चलिए अगर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आपको ले चलती हूँ Lucifer Season 2 के एपिसोड नंबर सिक्स में, जहाँ पे हम देखते हैं एपिसोड के स्टार्टिंग में हैलोवीन थीम पे एक वेडिंग हो रही थी, जहाँ पे शूट होने के कारण ग्रूम के हाथ पे लग जाती है और वहीं पे दूसरा शूट सीधा ब्राइड को लगता है, जिसके कारण ब्राइड वहीं पे मर जाती है।
सीन आगे शिफ्ट होता है, जहाँ पे हमें लक्स में लूसीफर दिखाया जाता है, जो कि खुद को डिस्ट्रैक्टेड रखने के लिए काफी ज्यादा अल्कोहल कंज्यूम कर रहा था। वहाँ पे लिंडा लूसीफर से पूछती है कि तुम अपने सेशन में क्यों नहीं आए, तो लूसीफर लिंडा से भी काफी बदतमीजी से बात करता है और उसे कहता है कि तुम चाहो तो अपना ऑफिस बंद कर सकती हो और मेरे भाई की डेथ हो चुकी है, इस कारण मैं अभी नहीं आ पाऊंगा। हैलोवीन होने के कारण यहाँ पे क्लोई ने भी अपने घर के अंदर सजावट कर रखी थी और वो देखती है कि ट्रिक्सी को एक ऐसे झूले पे मेज झूला झुला रही है जिसपे कि ट्रिक्सी को कभी नहीं बैठना चाहिए था। यहाँ पे क्राइम सीन पे सभी लोग पहुंच चुके थे, जहाँ पे क्लोई जब ग्रूम से पूछताछ करती है तो ग्रूम कहता है कि मेरी वाइफ बहुत ही ज्यादा अच्छी लड़की थी जो कि काफी इंटेलिजेंट थी, लेकिन वो आज मेरे साथ नहीं है, ये चीज मैं कभी इमेजिन ही नहीं कर सकता। वहाँ हम देखते हैं कि लूसीफर जिसके पास कोई होश नहीं था, जो कि पूरा ड्रंक था, क्राइम सीन पे आके कुछ खाने पीने लगता है। क्लोई उसे कहती है कि तुमने ये क्या हालत बना रखी है, तुम चाहो तो रेस्ट कर सकते हो या फिर मेरी मदद करो इस केस के अंदर। तो लूसीफर वहाँ पे ब्राइड की फ्रेंड से जाके बातें करने लगता है। उनमें से एक ब्राइड की फ्रेंड कहती है कि पैगी इतनी ज्यादा स्मार्ट और इंटेलिजेंट थी कि मुझे उसकी शादी बर्बाद करनी थी, इसी कारण मैंने उसके एक्स को यहाँ पे बुलाया, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो यहाँ पे आके पैगी को मार देगा। यहाँ पे लूसीफर को जब लीड मिल चुकी थी तो वो सोचता है कि लीड मिलने के बाद तो अब थोड़ा बहुत सेलिब्रेशन किया जाना चाहिए। क्लोई यहाँ पे आके लूसीफर को अपने साथ ले जाती है। पुलिस स्टेशन में क्लोई जाके लूसीफर से पूछती है कि तुम अपनी हालत सुधारो सबसे पहले तो। डैन भी क्लोई को पूछता है कि आज ये लूसीफर को क्या हुआ है। अब यहाँ पे ब्राइड के एक्स को बुला लिया जाता है जो कि इन्वेस्टिगेशन रूम में था। क्लोई और डैन वहाँ पे पहुंचते उससे पहले तो लूसीफर अंदर जाके दरवाजों को तोड़ चुका था। लूसीफर की आंखों में इतना ज्यादा गुस्सा था कि जिसने भी अगर कोई बुरा काम किया है तो वो उसे बुरी से बुरी पनिशमेंट देने वाला था। क्लोई वहाँ पे चिल्ला चिल्ला के लूसीफर को कहती है कि दरवाजा खोलो। लूसीफर जब दरवाजा खोलता है तो वहाँ पे डैन और क्लोई कहते हैं कि तुमने इसे टॉर्चर क्यों किया है। तो लूसीफर बताता है कि जो भी हो ये हमारा खूनी नहीं है, ये तो बस अपनी एक्स की शादी से रोता रोता भाग गया था। तो क्लोई कहती है कि इससे ये साबित नहीं होता है कि इसने पैगी को नहीं मारा है। तो लूसीफर कहता है कि मुझे अच्छी तरीके से पता है कि इसने पैगी को नहीं मारा है, इसने बस कहा था कि वो जब वहां से भागता हुआ जा रहा था तो एक गिटार वाला उससे टकरा गया था। तो क्लोई कहती है कि इन लोगों ने शादी में बैंड बुलाया था, ना कि कोई गिटारिस्ट। हो सकता है कि जिससे पैगी को शूट किया गया हो उसने गिटार के केस में गन रख रखी हो। यहाँ पे शार्लेट एमेनेडील से बात कर रही थी। वो कहती है कि लूसीफर जब भी परेशान या हर्ट होता है तो वो अपना ध्यान डिस्ट्रैक्ट कर लेता है, लेकिन मुझे पता है एमेनेडील तुम भी काफी ज्यादा परेशान हो, तुम भी मुझसे बात कर सकते हो। तो एमेनेडील यूरियल की मौत का जिम्मेदार खुद को मानता है। वो कहता है कि अगर मैं कुछ कर पाता तो शायद यूरियल आज हमारे बीच में होता। यहाँ पे डैन और क्लोई क्राइम सीन की फुटेज देख रहे थे, जहाँ पे क्लोई को एक नैपकिन टिश्यू मिलता है जिसके ऊपर किसी फूड ट्रक का नाम लिखा था।
डैन कहता है कि मैं इसके बारे में पता लगाता हूँ, लेकिन तब तक लूसीफर बोलता है कि तुम पता लगाओगे उससे पहले तो हम वहाँ पहुँच ही जाएंगे। यहाँ पे क्लोई और लूसीफर उस फूड ट्रक के पास में पहुँचते हैं, जहाँ पे ओनर से पूछा जाता है कि क्या तुम्हें पता है कि कोई गिटार वाला यहाँ पे आया था। तो फूड ट्रक ओनर बोलता है कि मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता है। तो फूड ट्रक में खड़ी एक लड़की बोलती है कि हाँ, कल एक आदमी आया तो था और वो आपके बारे में पूछ ही रहा था, और उसी टाइम उस फूड ट्रक ओनर के ऊपर शूट हो जाता है और वो वहीं पे मर जाता है। क्लोई उस एंगल को देखती है जहाँ से शूट हुआ था और वो सीधा टेरेस पे पहुंच जाती है, जहाँ पे उसे एक बुलेट मिलती है और उसे पता चलता है कि ये सब कुछ एक सोची समझी प्लानिंग थी। शूटर पहले फूड ट्रक ओनर को मारने आया होगा, लेकिन जब वो यहाँ पे नहीं मिला तो वो सीधा पैगी को मारने चला गया वेडिंग के अंदर। और अब उसका नेक्स्ट निशाना कौन हो सकता है ये तो हमें पता लगाना पड़ेगा। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर क्लोई पता लगाने की कोशिश कर रही थी कि जिनका मर्डर हुआ था उन दोनों के बीच में क्या कनेक्शन हो सकता है, लेकिन क्लोई को कोई भी हिंट नहीं मिलता है। तब क्लोई के पास में उसकी बेटी ट्रिक्सी का कॉल आता है और वो बोलती है कि यहाँ पे बेबी सिटर चली गई है और मुझे यार ट्रिक एंड ट्रीट के लिए जाना है, तो क्या मैं मेस के साथ चली जाऊँ। तो क्लोई फिर मेस से बात करती है कि तुमने बेबी सिटर को क्यों भगा दिया। तो मेस कहती है कि मुझे क्या पता था कि वो बिना नॉक किए मेरे रूम के अंदर आ जाएगी। क्लोई कहती है कि मैं इस टाइम पे किसी बेबी सिटर को नहीं ढूंढ सकती हूँ, तो तुम ट्रिक्सी के साथ रहो और बस उसका ध्यान रखना। मेस तो एक्चुअली चाहती ही यही थी। यहाँ पे हम देखते हैं कि फूड ट्रक ओनर की वाइफ को पुलिस स्टेशन बुलाया गया था और क्लोई यहाँ पे पैगी के हस्बैंड की फोटो उसे दिखाती है। तो वो बोलती है कि मैं लॉयर हूँ और पैगी का हस्बैंड डॉक्टर है, हम लोग केसेस सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्लोई को समझ में आता है कि हो सकता है कि हॉस्पिटल के अंदर किसी पेशेंट की डेथ हो गई हो और इसी कारण शूटर उनके कपल को मार रहा हो, तो हो सकता है हमें पैगी के हस्बैंड के सारे केसेस को स्टडी करना पड़ेगा। यहाँ पे डैन, क्लोई और लूसीफर हॉस्पिटल के अंदर पहुंचते हैं, जहाँ पे उन्हें केसेस के बारे में देखना था, लेकिन डैन कहता है कि हॉस्पिटल वालों ने फाइल्स देने के लिए मना कर दी है और वारंट चाहिएगा। उसी टाइम पे लूसीफर वहां से जाता है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर सारी फाइल्स ले आता है। डैन कहता है कि तुम ये सब चीजें कैसे ले आए। तो लूसीफर वहां पे डैन का बैच और गन दिखाता है, जिसके ऊपर डैन बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि तुम बस वही चीजें करते हो जो तुम्हें करनी है। लूसीफर को ये चीज फिर से यूरियल की मौत याद दिला देता है और वो कहता है कि मैं वो चीजें नहीं करता जो मुझे नहीं करनी होती है। और इसी के बाद में वो डैन को एक पंच भी लगा देता है। क्लोई सोचती है कि लूसीफर आज बिल्कुल ठीक नहीं है, इसी कारण उसे यहाँ से चले जाना चाहिए। यहाँ पे शार्लेट एमेनेडील को अपने साथ में फॉरेस्ट ले आती है और एमेनेडील को काम करने की कोशिश करती है। वो एमेनेडील को कहती है कि हर चीज की जिम्मेदारी तुम अपने ऊपर नहीं ले सकते हो। एमेनेडील यहाँ पे कहता है कि ये सब कुछ गॉड के कारण हुआ है, अगर वो यहाँ पे होते तो यूरियल कभी मरता ही नहीं, उन्होंने ऐसा कैसे होने दिया। वो यहाँ पे आके यूरियल की मौत को रोक भी तो सकते थे। और हम लोग ये देखते हैं कि एमेनेडील बहुत ज्यादा गुस्सा हो चुका था अपने फादर से और एक तरीके से वो अपने फादर के बिल्कुल अगेंस्ट हो जाता है। यहाँ पे लूसीफर को बार के अंदर कोई आदमी दिखता है जो कि उसे यूरियल की याद दिलाता है। और इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है पुलिस स्टेशन के अंदर, जहाँ पे केस फाइल स्टडी करने पे इन लोगों को पता चलता है कि एक वेस नाम का बंदा था जिसकी वाइफ की डेथ हो गई थी, जिसका केस पैगी के हस्बैंड ने ही संभाला था। और फूड ट्रक ओनर की वाइफ लॉयर होने के कारण सारा केस डिसमिस कर देती है। जब इस आदमी की डिटेल निकाली जाती है तो इसके बारे में पता चलता है कि इसका नाम वेस विलियम था, जो कि एक शार्प शूटर है। ये बात पता चलते ही यहाँ पे सभी लोग पहुंच जाते हैं वेस विलियम के घर पे, जहाँ इन्हें पता चलता है कि वो हॉस्पिटल के डुप्लीकेट आइडेंटिटी कार्ड बना रहा है। ट्रिक्सी को यहाँ पे हैलोवीन के अंदर सिर्फ एक चॉकलेट मिलनी चाहिए थी, लेकिन मेज वहाँ पे जिस तरीके से खड़ी थी तो चॉकलेट देने वाले ने उसे चॉकलेट के साथ में पैसे भी दे दिए थे। ट्रिक्सी मेज को कहती है कि कितना कूल हो कि अगर तुमने भी कोई कॉस्ट्यूम पहना होता तो। तो मेज कहती है कि मैं कुछ लेके तो आई हूँ मेरे साथ में, क्या तुम देखना चाहोगी? ट्रिक्सी जब पीछे घूमती है तो मेज अपने असली फेस में आ जाती है। उसने कोई मास्क नहीं लगाया था, वो एक डीमन थी और उसका फेस देख के हम लोग ये जान चुके थे कि डीमन कितने ज्यादा डेंजर दिखते हैं, लेकिन ट्रिक्सी को ये चीज काफी कूल लग रही थी। यहाँ पे लूसीफर अभी भी यूरियल को याद करता हुआ खूब सारी ड्रिंक कर रहा था और एमेनेडील अपने फादर को कोस रहे थे, लेकिन शार्लेट यानी कि उसकी मॉम उसके साथ ही खड़ी थी। इधर डैन और क्लोई अकेले ही इस केस को सॉल्व कर रहे थे और उन्हें पता लगाना था कि अब शूटर नेक्स्ट किसको शूट करने वाला है। उसे लगता है कि शायद इस हॉस्पिटल के ओनर को ही शूटर अब शूट करने वाला है। इन्हें पता चलता है कि हस्बैंड और वाइफ दोनों ही डॉक्टर है। हॉस्पिटल पहुंचने पे जब डॉक्टर से पूछा जाता है कि आपकी वाइफ कहाँ है, तो डॉक्टर बताते हैं कि उनकी वाइफ नीचे बेसमेंट में कॉफी लेने गई है। क्लोई उनके पास में पहुंचने वाली थी, लेकिन तब तक वहां पे लूसीफर पहुंच चुका था और वो शूटर को प्रोवोक करता है कि आओ और मुझे मारो, मैं तुम्हारे सामने ही खड़ा हूँ। क्लोई देखती है कि शूटर यहाँ पे शूट करना स्टार्ट कर चुका था, जो कि एक भी निशाना सही नहीं लगा रहा था। लूसीफर जोर जोर से चिल्ला रहा था कि तुम्हें या तो शूट करना नहीं आता है या फिर तुम्हारे निशाने बहुत बुरे हैं। क्लोई देख चुकी थी कि ये सारी शूटिंग कहाँ से हो रही है और वो शूटर के पास में पहुंच जाती है और शूटर को हैंड्स अप करने के लिए कह देती है। लूसीफर पूछता है कि आखिर तुमने ये सारी चीजें क्यों की, तो वो शूटर बोलता है कि मेरी वाइफ के साथ क्या हुआ मैं इन सभी लोगों को दिखाना चाहता हूँ, आखिर इन लोगों को भी इस पेन से गुजरना पड़ेगा। तो लूसीफर यहाँ पे फिर से खुद को कनेक्ट करने लगता है इन चीजों से। वो कहता है कि हर चीज की गलती मेरी नहीं थी। शूटर कहता है कि इस चीज की गलती डॉक्टर और लॉयर की थी। तो लूसीफर कहता है कि उन लोगों ने तुम्हारी वाइफ को नहीं मारा है, तुम सिर्फ उन पे इल्जाम लगा रहे हो और खुद को शांत कर रहे हो। डैन वहां से उस शूटर को ले जाता है। क्लोई लूसीफर को पूछती है कि मैं समझ सकती हूँ कि तुम किसी बुरे दौर से गुजर रहे हो, तुम मुझसे बात क्यों नहीं करते? तो लूसीफर कहता है कि तुम मेरी कोई बात नहीं समझती हो क्लोई, मैं सच भी बताऊंगा तो भी तुम नहीं समझ पाओगी। क्लोई ये चीज सुन के और इमोशनल हो जाती है और कहती है कि तुम्हें भले ही मुझसे नहीं बात करनी तो ठीक है, लेकिन तुम किसी से तो बात करो, तुम जाके लिंडा से बात करो। अब यहाँ पे लूसीफर ये चीज सही समझ के अपनी हालत ठीक करके लिंडा के पास में पहुंचता है और वो बताने लगता है कि यूरियल की डेथ हो गई है, वो मरा नहीं है बल्कि उसे मैंने मारा है, वो अर्थ पे आया था मॉम को लेने या फिर क्लोई को मारने। लिंडा ये सारी बातें सुनते सुनते काफी ज्यादा इरिटेट हो चुकी थी। उसे लगता है कि ये सारी बातें इमेजिनरी है और लिंडा कब तक आखिर इन पे विश्वास करती। वो लूसीफर को कहती है कि आज तुम्हें सब कुछ बताना पड़ेगा, मैं तुम्हारी ये बातें नहीं सुनने वाली हूँ। लूसीफर कहता है कि तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे लिंडा। और इसके बाद में गाइस हम लोग देखते हैं कि लूसीफर ने अपना असली डेविल फेस दिखाया लिंडा को, जिसे देखने के बाद लिंडा बिल्कुल शांत हो जाती है, मानो कि उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई हो। गाइस आप लोग खुद सोचिए कि जिससे आप रोज मिलते हो वो असलियत के अंदर एक डेविल हो।
लूसीफर को समझ में आ चुका था कि लिंडा को अभी अकेला छोड़ देना चाहिए और लूसीफर वहाँ से चला जाता है बिना कुछ कहे। लिंडा को अभी भी इस चीज पे बिलीव नहीं हो रहा था कि वो इतने टाइम से किसी डेविल के साथ में थी। और गाइस इसी के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अब ये तो गाइस हमें अगले एपिसोड में ही पता चलेगा कि लिंडा का बिहेवियर कैसे रहता है जब उसे पता चला कि लूसीफर असली डेविल है। तो चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा। गाइस इससे पहले वाले एपिसोड में हम सभी लोगों ने असली डेविल का फेस देखा था और हमें ये भी पता है कि लिंडा भी अब सारी असलियत जान चुकी है। तो क्या लिंडा कभी भी इन लोगों को एक्सेप्ट कर पाएगी अपनी लाइफ में या फिर कभी नहीं कर पाएगी? तो इसी के साथ में इस एपिसोड की शुरुआत होती है जहाँ पे स्टोरी कुछ फ्लैशबैक के अंदर चल रही थी और जिस आदमी को हम देख रहे थे ये क्लोई डेकर के फादर थे, जो कि एक शॉप पे शॉपकीपर से काफी हंसी मजाक करके बातें कर रहे थे और उसी टाइम एक गनमैन आता है और उन्हें शूट कर देता है। सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम में, जहाँ पे क्लोई एक प्रिजन वार्डन से बात करती है और कहती है कि आप उसे इतना जल्दी नहीं छोड़ सकते हैं, आखिर उसने मेरे डैड को मारा है। इस बात से हमें पता चलता है कि क्लोई उस इंसान की बात कर रही थी जिसने क्लोई डेकर के फादर को मारा था। लूसीफर यहाँ पे आके क्लोई से बात करने लगता है और उसे कहता है कि लास्ट टाइम जो तुमने मुझे सलाह दी थी वो मेरे कोई काम की नहीं आई, मैंने जिसे अपने मन की बात बताई वो दोस्त तो मुझसे बात भी नहीं कर रहा है, यानी कि लिंडा। तो क्लोई लूसीफर से कहती है कि लूसीफर ये टाइम बात करने का बिल्कुल नहीं है। इसी टाइम डैन भी वहाँ आता है और वो क्लोई का मूड देख के समझ जाता है कि क्लोई बिल्कुल ठीक नहीं है। यहाँ लूसीफर सोचता है कि ये बात उसे क्यों नहीं पता चली और डैन को कैसे पता चल गई। क्लोई यहाँ पे वार्डन से आके मिलती है और वार्डन कहता है कि इस कैदी को काफी साल हो गए हैं इस जेल में और इसे कुछ दिनों के लिए पेरोल मिला है। क्लोई यहाँ पे इस चीज के लिए ऑब्जेक्शन करती है, लेकिन उस प्रिजनर को पेरोल पे छोड़ दिया गया था। वो आदमी जाते जाते एक स्माइल भी पास करके जाता है। क्लोई इतने ज्यादा गुस्से में थी कि वो इसी आदमी का काफी दूर तक पीछा करने लगती है, लेकिन कुछ देर बाद में जिस पुलिस की वैन के अंदर उस आदमी को ले जाया गया था वो एक जगह जाके रुक जाती है। क्लोई अपनी गन लेके उस वैन के अंदर पहुंचने की कोशिश करती है तो क्लोई को पता चलता है कि वहाँ पे हर एक इंसान का मर्डर हो चुका है। अब यहाँ पे सारी पुलिस टीम पहुंच चुकी थी, जहाँ पे लूसीफर और डैन भी थे। डैन क्लोई से पूछता है कि यहाँ पे सबसे पहले कौन आया था, तो क्लोई कहती है कि सबसे पहले यहाँ मैं ही आई थी और मैंने ही देखा था। एला यहाँ पे बताती है कि किसके ऊपर कितनी गोलियां चली है और इन लोगों की बातों से डैन को पता चलता है कि ये वही आदमी था जिसने क्लोई के फादर को मारा था, यानी कि जो फील्ड्स। डैन और लूसीफर अब क्लोई से बातचीत करते हैं और क्लोई को कहा जाता है कि तुम्हें जो फील्ड्स का पीछा करना ही नहीं चाहिए था, उसे अगर पेरोल मिला था तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम भी उसके पीछे जाओगे। तो क्लोई कहती है कि मुझे बस उसके ऊपर गुस्सा आ रहा था। और फिर डैन कहता है कि तुम्हें इस बारे में पता होना चाहिए कि अब सभी लोग क्या सोचेंगे। और क्लोई कहती है कि मैं इस केस पे वैसे भी काम नहीं करने वाली हूँ और मुझे खुशी होगी कि अगर तुम दोनों इस केस पे काम करो।
एला वहाँ पे आके कुछ फिंगरप्रिंट्स के बारे में भी सभी को बताती है। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है क्लोई के घर पे, जहाँ पे मैजिकिन परेशान होके आती है और बताती है कि उसे किसी भी तरीके का कोई जॉब नहीं मिल रहा है। तो ट्रिक्सी मेस को कहती है कि मेस तुम्हें वो काम करना चाहिए जो कि तुम्हें हमेशा से पसंद हो। और इसी के बाद में ट्रिक्सी अपनी मॉम क्लोई से उनके ग्रैंडफादर की बात करने लगती है। तो क्लोई कहती है कि मुझे उनकी बहुत याद आती है, इसी कारण हम बात नहीं करते। कुछ ही सेकंड्स में हम लोग देखते हैं कि एक लड़की क्लोई के सामने खड़ी थी गन लेके, और वो लड़की क्लोई को कहने लगती है कि तुम्हें मेरे फादर को नहीं मारना चाहिए था, वो इतने साल जेल में थे, उसके बावजूद भी तुमने उन्हें मार डाला। तो क्लोई कहती है कि तुम टीना हो, यानी कि जो फील्ड्स की बेटी। यहाँ पे ट्रिक्सी आने के कारण टीना का ध्यान भटक जाता है और क्लोई टीना से गन ले लेती है। टीना वहाँ पे जोर जोर से रोने लगती है और कहती है कि मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहती थी, लेकिन तुम्हें मेरे फादर को नहीं मारना चाहिए था। मेरे फादर ने कभी भी तुम्हारे फादर को नहीं मारा था और तुम ये वीडियो देखो जो कि उनके लॉयर ने मुझे दिखाया है। यहाँ पे लूसीफर के ऊपर डैन बनने का खुमार चढ़ा हुआ था। लूसीफर चाहता था कि वो बिल्कुल डैन के जैसे बन जाए। इसी कारण इन दो सीजन में मैंने पहली बार देखा कि लूसीफर ने अपना पूरा ड्रेसिंग चेंज कर लिया था बिल्कुल डैन के जैसे, और वो बिहेव भी डैन के जैसे ही कर रहा था। ये दोनों मिलके उस आदमी को पकड़ने के लिए आए थे जिसके फिंगरप्रिंट्स क्राइम सीन पे मिले थे। इसका नाम था रॉडनी। यहाँ पे टीना और क्लोई मिलके जो फील्ड्स का वीडियो देख रहे थे। जो फील्ड्स बताता है कि बेटी अगर तुम्हें मेरा ये वीडियो मिल गया होगा दैट मीन्स मैं इस दुनिया में नहीं हूँ। मैंने ही लॉयर्स को कहा था कि मेरे मरने के बाद ये वीडियो तुम्हें दे। क्लोई का ध्यान जाता है कि जो फील्ड्स के पीछे जो डेट थी ये वही डेट थी जिस दिन क्लोई डेकर के फादर की डेथ हुई थी, और ये उस टाइम की वीडियो थी जबकि इसके फादर की डेथ में तीन मिनट बाकी थे। लेकिन जहाँ पे क्लोई के फादर की डेथ हुई थी और जहाँ पर जो फील्ड्स ने वीडियो बनाया था, इन दोनों के लोकेशन के अंदर इतनी दूरी थी कि वो तीन मिनट के अंदर क्लोई के फादर तक नहीं पहुंच सकते। इससे क्लोई को पता चलता है कि जो फील्ड्स ने क्लोई के फादर को नहीं मारा है और अब तक जिसने भी क्लोई के फादर को मारा है वो खुला ही घूम रहा है। यहाँ पे रॉडनी एक्सेप्ट कर लेता है कि उसने ही जो फील्ड्स को मारा था, क्योंकि इन लोगों का जेल में काफी बार झगड़ा होता था। यहाँ पे डैन बिल्कुल पुलिस वालों के जैसा बिहेव करता है और बोलता है कि ये बताओ कि तुमने जो फील्ड्स को कहाँ मारा। तो रॉडनी कहता है कि मैंने कॉलेज के सामने मारा था। तो डैन बताता है कि ये बात तो तुमने बिल्कुल गलत बताई है, क्योंकि बॉडी तो हमें हील्स के पास में मिली है। फिर डैन कहता है कि तुमने पूरी की पूरी छह गोलियां उतार दी थी ना। तो रॉडनी कहता है कि हाँ बिल्कुल, मैंने तो पूरी छह गोलियां उतारी है। तो डैन वहाँ पे कहता है कि रॉडनी, जो फील्ड्स को सिर्फ एक गोली लगी थी, दैट मीन्स तुम वो गुनाह अपने सर पे ले रहे हो जो कि तुमने किया ही नहीं है। तो अब सच सच बताओ कि तुमने ऐसा क्यों किया। और इसी के बाद में लूसीफर अब अपनी आंखों का मैजिक करता है और रॉडनी से पूछता है कि तुमने आखिर ऐसा क्यों किया। रॉडनी बोलने लगता है कि मुझे बस मेरी फैमिली को खुश देखना था, इसी कारण उसने जेल में अफवाह फैलाई थी कि मुझे पैसों की जरूरत है और एक आदमी उसके पास एक डील लेके आया था। यहाँ पे मेज लिंडा की ऑफिस पहुंचती है और लिंडा से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन लिंडा वहाँ पे दरवाजा ही खोलती नहीं है। मेज वहाँ से जाने की एक्टिंग करती है, लेकिन लिंडा जैसे ही पीछे मुड़ के देखती है तो मेज उसी के ऑफिस में थी। लिंडा इतनी ज्यादा डरी हुई थी कि मेज से बात ही नहीं करती। मेज कहती है कि इसका मतलब है कि तुम्हें हमारे बारे में पता चल चुका है। लिंडा कहती है कि तुम डीमन हो और लूसीफर तो खुद डेविल है, मैं तुम लोगों से कैसे बात कर सकती हूँ। तो मेज कहती है कि क्या हम लोगों की गलती है इसमें कि हम लोग डीमन हैं।
और तुम नहीं चाहती हो कि हम लोग तुमसे बात करें। तो लिंडा साफ साफ मना कर देती है कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी और फिर वहाँ से मेस को जाना पड़ता है। यहाँ पे क्लोई पहुँचती है डैन और लूसीफर को बताने के लिए कि जो फील्ड्स ने इतने सालों से सिर्फ पैसे लिए थे ये बात छुपाए रखने के लिए कि उसने क्लोई के फादर को मारा था। और यहाँ पे डैन और लूसीफर कहते हैं कि रॉडनी ने भी यही काम किया है, उसने भी जो फील्ड्स को मारने के झूठे पैसे लिए थे। यहाँ पे क्लोई एक बार फ्लैशबैक में जाती है जब उसने पहली बार पुलिस स्टेशन ज्वाइन किया था और कैसे उसे डैन मिला था। क्लोई को यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करते हुए एक आदमी के बारे में पता चला जिसका नाम था बोरिस और इसका काम था लोगों को मारने के बाद में झूठा इल्जाम किसी और के ऊपर लगाना। अब गाइस जिन जिन लोगों ने मैन इन ब्लैक मूवी देखी होगी उसे बोरिस के बारे में तो जरूर पता होगा, लेकिन ये वो बोरिस नहीं था, बट नेम जरूर सेम था। यहाँ पे लूसीफर और डैन की बॉडी का फुल शूट लेने के लिए इन दोनों को एक स्पा का सीन दिया गया जहाँ पे ये दोनों मिलने के लिए पहुंचते हैं बोरिस से। यहाँ पे क्लोई पुलिस स्टेशन के अंदर अपने फादर के सारे केसेस पे स्टडी कर रही थी, जहाँ पे अब एला भी पहुंच चुकी थी और वो कहती है कि मैं जो फील्ड्स के साथ में तुम्हारे फादर का केस भी सॉल्व कर सकती हूँ। ये चीज देख के क्लोई काफी ज्यादा इमोशनल थी कि एला भी उसकी इस चीज में हेल्प कर रही है। यहाँ पे डैन और लूसीफर बोरिस को कहते हैं कि हमें एक आदमी को मारना है और वो बोरिस को इतना बिलीव दिला देते हैं कि वो जिस आदमी को मारना चाहते हैं उससे वो बहुत ज्यादा नफरत करते हैं और वो आदमी और कोई नहीं बल्कि लूसीफर मॉर्निंग स्टार है। बोरिस इस बात को सुन के कहता है कि तुम दोनों काफी ज्यादा नफरत करते हो उससे, तो ठीक है तुम उसे मार दो और बाकी का काम मैं संभाल लूंगा। अगला सीन हमें दिखाया जाता है कि बोरिस सीधा पुलिस स्टेशन के अंदर था। दैट मीन्स इन लोगों ने बोरिस को अरेस्ट कर लिया था। क्लोई बोरिस को कहती है कि मैं एक पुलिस वाली नहीं हूँ, जिन जिन लोगों का तुमने मर्डर करवाया है उसमें से एक मेरे फादर भी थे और मैं उनकी बेटी हूँ। तो बोरिस कहता है कि मैं कुछ चीज कबूल नहीं करने वाला हूँ, लेकिन मुझे इतना जरूर पता था कि डेकर नाम का आदमी किसी की फट्टे में टांग अड़ा रहा था। क्लोई यहाँ पे बाहर निकल के आती है और यहाँ पे डैन और लूसीफर को बताती है कि मेरे फादर को चोरी के कारण नहीं मारा गया था, बल्कि ये एक पूरी सोची समझी गई साजिश थी जिसके अंदर मेरे डैड का मर्डर हुआ है। यहाँ पे मेज एक और जॉब छोड़ने के बाद फिर से घर आती है और कहती है कि मुझे मेरे हिसाब का तो काम मिल ही नहीं रहा है। इधर हमें एक सीन दिखाया जाता है कि लूसीफर डैन को पूरी तरीके से कॉपी करना चाहता था, इसी कारण वो डैन का पीछा करते करते एक जगह पे पहुंचता था। ये जगह था इंट्रोवर्ट्स का, यानी कि डैन एक प्ले करता था खुद का टाइम पास करने के लिए। लूसीफर को पता चलता है कि डैन तो यहाँ पे खुद लूसीफर की एक्टिंग करता है, लोगों को भी हंसाता है और खुद का भी टाइम पास करता है। लूसीफर ये इंट्रोवर्ट देख के काफी ज्यादा गुस्सा हो चुका था डैन से और डैन के ऊपर चिल्लाने लगता है। तो डैन कहता है कि तुम इतने ज्यादा परेशान नहीं हो जितने कि मैं, मैं डाइवोर्सी हूँ, मेरी बच्ची है, मेरे पास खुद का घर नहीं है और भी बहुत सारी परेशानियां हैं और तुम यहाँ पे सिर्फ अय्याशी करते हो, इससे ज्यादा बुरी जिंदगी और क्या हो सकती है। तो लूसीफर कहता है कि इसका मतलब तो तुम मुझ जैसे बनने की कोशिश कर रहे हो। और यहाँ पे ये दोनों आपस में ही कुछ टाइम शेयर करने लगते हैं। लूसीफर यहाँ पे क्लोई के घर पे पहुंचता है, जहाँ पे बात करने पे इन दोनों को पता चलता है कि जो फील्ड्स जब क्लोई को स्माइल दे रहा था जाते टाइम, तो जब उसने मर्डर किया ही नहीं तो उसने क्लोई को स्माइल क्यों दी। और क्राइम सीन पे जिन लोगों के फिंगरप्रिंट्स थे उन फिंगरप्रिंट से पता चलता है कि वहाँ पे दूसरे पुलिस वालों के भी फिंगरप्रिंट्स थे।
इसमें एक फिंगरप्रिंट्स थे वार्डन के, और हो सकता है कि जो फील्ड्स जाने से पहले क्लोई को नहीं बल्कि वार्डन को स्माइल कर रहा था। यहाँ पे क्लोई वार्डन को अरेस्ट करने के लिए पुलिस स्टेशन पहुँचती है, लेकिन तब तक वार्डन वहाँ से भाग चुका था। हारी हुई क्लोई अब अपने घर पे पहुँचती है, जहाँ पे वो ये सोच रही थी कि अभी तक उसने अपने फादर के कातिल को पकड़ा नहीं है, उसके साथ लूसीफर भी था। लेकिन तभी वहाँ पे क्लोई को अपने घर के अंदर से कुछ आवाजें आने लगती है। क्लोई यहाँ पे अपनी गन निकाल के जैसे दरवाजा खोलती है तो उसे वहाँ पे वो वार्डन दिखता है जिसे कि मेज ने पकड़ लिया था। क्लोई कहती है कि मेज तुमने इसे कहाँ से ढूंढा? तो मेज बताती है कि मैं काफी ज्यादा बोर हो रही थी, करने के लिए कुछ नहीं था और मुझे पता चला कि तुम इसे ढूंढ रही हो और इंसानों को पकड़ना एक काम होता है, ये बात मुझे इसे पकड़ के पता चली। यहाँ पे लूसीफर और मेज क्लोई को काफी ज्यादा प्रवोक करते हैं कि गन उठाओ और सीधा इसे मार दो, लेकिन क्लोई इतनी खुदगर्ज नहीं थी। वो वार्डन क्लोई को कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा, मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा, लेकिन तुम मुझे मारो मत। लेकिन क्लोई कहती है कि तुम्हारी सजा अब यही होगी कि जिस जेल के अंदर तुम लोगों को सजा देते थे तुम अब वहीं रहना, वहाँ के प्रिजनर्स तुम्हारी अच्छी खासी खातिरदारी करेंगे। ये चीज सुन के वार्डन डर चुका था और कहता है कि मुझे मत भेजो वहाँ पे। क्लोई कहती है कि तुम्हें इस चीज का गिल्ट जिंदगी भर रहेगा कि जिसका मर्डर तुमने किया उसकी बेटी ने ही तुम्हें पकड़ के जेल में डाला। यहाँ पे मेज खुशी खुशी पहुंचती है लिंडा के ऑफिस में, जहाँ पे वो लिंडा को कहती है कि मेरी जॉब लग चुकी है और मैंने पैसे कमाए हैं, मैंने एक आदमी को पकड़ा जिससे कि मुझे एलएपीडी ने पैसे दिए और मैं इस चीज की पहली बार खुशी तुम्हारे साथ शेयर करना चाहती हूँ। और इसी के बाद में मेज एक चेक लिंडा के दरवाजे के नीचे से उसे भेजती है, लेकिन लिंडा दरवाजे के पीछे खड़ी होकर रो भी रही थी और चाहती भी नहीं थी कि वो गेट खोले। मेज वहाँ से जाने लगती है, तभी वहाँ पे लिंडा हिम्मत करके वो दरवाजा खोल देती है और कहती है कि मैं आखिर तुमसे कैसे बात करूँ, तुम तो एक डीमन हो। मेज कहती है कि लूसीफर अभी भी वही है, मैं भी अभी भी वही हूँ और लिंडा तुम भी अभी भी वही हो, कुछ डिफरेंस नहीं हुआ है, हम सब लोग पहले जैसे ही हैं, तुम हमसे डरो मत। लिंडा काफी ज्यादा हिम्मत जुटाती है और फाइनली अपना पूरा दरवाजा खोल के ये बताती है कि वो मेज के साथ में कुछ नॉर्मल है। यहाँ पे क्लोई अपने घर पे थी, जहाँ पे लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुम बहुत ब्रेव हो, हालांकि मेरा मेरे फादर के साथ नहीं बनती, लेकिन तुमने आखिर तुम्हारे फादर के किलर को पकड़वा ही दिया। क्लोई अपने फादर को याद करते हुए इतनी ज्यादा इमोशनल थी कि आखिरी सीन में उसने लूसीफर को काफी जोर से हग कर लिया था। क्लोई का रोना लूसीफर से भी नहीं देखा जा रहा था। लूसीफर को तो ये समझ में नहीं आ रहा था कि उसे हग कैसे करे, लेकिन फाइनली लूसीफर ने भी क्लोई को हग कर ही लिया था। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। गाइज लूसीफर सीजन की कुछ एपिसोड पहले हम लोगों ने देखा था कि यूरियल अब इस दुनिया में नहीं रहा है, जिसे लूसीफर ने खुद ने मारा था। दूसरी तरफ यहाँ पे लिंडा को लूसीफर के डेविल होने की सच्चाई पता चल चुकी थी और इसी के साथ शार्लेट के दिमाग में भी कुछ नई चीजें चल रही थी। इसी के साथ गाइज आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Lucifer Season 2 के एपिसोड नंबर 8 को, जहाँ पे स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि एक लड़की अपना मॉर्निंग रूटीन फॉलो कर रही थी।
और तभी वहाँ पे एक आदमी उसे साइकिल से गिरा देता है, जिसके कारण वो लड़की काफी दूर तक भागती है। एक जगह रुकने के बाद जब वो लड़की नीचे गिर के सामने देखती है तो जो आदमी उसके पीछे भाग रहा था वो लड़की उसे जानती थी और कहती है कि तुम मजाक कर रहे हो ना, तुम मेरे साथ ऐसा कभी नहीं कर सकते। और तभी उसके बाद में वो आदमी इस लड़की के ऊपर बड़े से नाइफ से काफी ज्यादा वार कर देता है और वो लड़की वहीं पे मर जाती है। अगला सीन शिफ्ट होता है लूसीफर और लिंडा के ऑफिस में, जहाँ पे लूसीफर अपनी प्रॉब्लम्स लेके लिंडा के पास आया था और बताता है कि क्लोई ने लास्ट नाइट मेरे लिए सैंडविचेस बनाए थे, क्या ये किसी तरीके का कोई इशारा है? लेकिन लिंडा तो यहाँ पे अपने ही ख्यालों में थी। लिंडा कहती है कि हिटलर कहाँ पे होना चाहिए, हिटलर को तुम लोगों ने कौन सा टॉर्चर किया था, उसे तो सबसे बुरा टॉर्चर होना चाहिए था। लूसीफर कहता है कि लिंडा क्या तुम मेरी बातों पे ध्यान दोगी? तो लिंडा का नेक्स्ट क्वेश्चन लूसीफर से रिलेटेड होने के बजाय ये था कि मेरे अंकल इस टाइम पे कहाँ होंगे, वो बहुत बुरे इंसान थे, तुम लोग उनके साथ क्या किया करते हो। इस बातों से हमें पता चलता है कि अगर नॉर्मल इंसान के सामने हेल या हेवन से कोई एंजल या डेविल पहुंच जाए तो हम लोग कैसा बिहेव करने वाले हैं। लूसीफर इसी चीज की कंप्लेन क्लोई से करता है और बोलता है कि मेरी थेरेपिस्ट बिल्कुल पागल हो चुकी है, उसे कभी सच्चाई बतानी ही नहीं चाहिए थी। तो क्लोई कहती है कि अगर कभी जरूरत पड़े तो तुम मुझे बता सकते हो। तो लूसीफर कहता है कि ये चीज तो सबसे ज्यादा वर्स्ट होगी, मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं बता सकता। यहाँ पे सभी लोग क्राइम सीन पे पहुंच चुके थे, जहाँ डैन बताता है कि विटनेस तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन सभी लोग अलग अलग चीजें बता रहे हैं। एला वहाँ पे लड़की के वुंड्स को देख के बताती है कि जिसने भी इसे मारा है वो काफी पैशन से इसे मार रहा था, इसका मतलब है कि किसी ने बदला लिया है। दूसरी चीज कि इसके ऊपर जो अटैक हुए हैं वो जरूर किसी भारी हाथ से हुए हैं, इसी कारण उस नाइफ ने सॉफ्ट टिश्यू के साथ में बोन तक को भी पार कर दिया है। यहाँ पे डैन एक पिक्चर दिखाता है और बोलता है कि पीछे खड़े विटनेस में से एक इंसान यहाँ पे पिक्चर क्लिक कर रहा था। लूसीफर जब ये पिक्चर देखता है तो उसका तो दिमाग खराब हो जाता है, क्योंकि उस फोटो के अंदर जो आदमी इस लड़की को मार रहा था उसके हाथ में था एजरियल की ब्लेड। यहाँ पे लूसीफर अपने भाई एमेनेडील और मेस को लेके उसी जगह पे पहुंचता है जहाँ पे उसने यूरियल को दफनाया था। लूसीफर इन दोनों को कहता है कि ये देखो ये क्या हो गया है। तो एमेनेडील बोलता है कि सब कुछ सही तो है, यहाँ पे यूरियल है तो सही। तो लूसीफर कहता है कि यूरियल तो है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे एजरियल का ब्लेड नहीं है, मैंने इसे यहीं पे छुपाया था। ये ब्लेड इस दुनिया के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है, ये ब्लेड लोगों को अपनी तरफ खींचती है, अगर ये यहाँ पे किसी के हाथ लग गई तो यहाँ पे लाशें बिछने में देर नहीं लगेगी। मेज वहाँ पे मजाक करते हुए कहती है कि इंसान यहाँ पे इसके अलावा और करते भी तो क्या है, ये लोग बस एक दूसरे को मारते ही तो रहते हैं। तो लूसीफर कहता है कि तुम समझ नहीं रही हो, ये ब्लेड अपनी तरफ लोगों को बुलाती है और एक के बाद एक यहाँ पे बहुत ज्यादा खून होने स्टार्ट हो जाएंगे। और उसके बाद में लूसीफर एमेनेडील और मेज से हेल्प मांगता है कि एमेनेडील इस ब्लेड को ढूंढने में मेरी मदद करो और मेज तुम इस लाश को यहाँ से काफी दूर ले जाओ, लेकिन ध्यान रखना कि यहाँ से रिलेटेड कोई भी चीज को तुम हाथ ना लगाओ। लूसीफर पुलिस स्टेशन पहुंचता है और एला से बोलता है कि ये गिव एंड टेक वाली डील होनी चाहिए, तुम चाहो तो मुझसे भी कुछ करवा सकती हो। इसके बाद में एला लूसीफर के कान में कुछ कहती है जिससे कि लूसीफर कहता है कि नो नो नो, मैं ये बिल्कुल नहीं कर सकता। लेकिन फिर भी लूसीफर यहाँ पे मान ही जाता है। लूसीफर यहाँ पे एला को लेके उसी लोकेशन पे आता है जहाँ पे लूसीफर ने यूरियल को दफनाया था। एला पहले वो कब्र देख के डर जाती है और एला बोलती है कि ये क्या तुमने किसी को मर्डर करके यहाँ पे दफनाया है? तो लूसीफर कहता है कि बस तुम मुझ पे थोड़ा सा बिलीव करो और बिलीव करो कि ये मैंने नहीं किया है, लेकिन बस मुझे यहाँ ये पता करके बताओ कि यहाँ पे कौन आया था। और तभी वहाँ पे एला को कुछ जले हुए पेपर्स मिलते हैं। एला कहती है कि मैं इन पेपर्स को वापस से बना सकती हूँ। यहाँ पे हम देखते हैं कि जिस लड़की का मर्डर हुआ था उस लड़की का नाम था मैडी, जो कि Glory yoga and meditation centre के अंदर थी, जहाँ पे कोरिना नाम की लड़की क्लोई और लूसीफर को बताती है कि वो एक अच्छी लड़की थी और हमारे यहाँ पे सिर्फ योगा और मेडिटेशन सिखाया जाता है। तो लूसीफर वहाँ पे कहता है कि मेरे तो ये समझ में नहीं आता कि लोग तुम्हारी बातों में आ कैसे जाते हैं। खैर ये सब बातें जाने दो, तुम मुझे बस ये बताओ कि मैडी के दुश्मन और कौन कौन थे और उन सब की एक लिस्ट बना के दो। यहाँ पे लूसीफर एला के पास पहुंच जाता है और कहता है कि तुम्हें कुछ मिला क्या उन पेपर से? तो एला बताती है कि मुझे दो चीजें पता चली है। पहली कि एले से लेके उस फॉरेस्ट तक का मैप हो सकता है ये, और दूसरी चीज की इस पे किसी रॉ कंपनी का नाम लिखा था। लूसीफर जैसे उसका नाम सुनता है तो उसे क्लिक होता है कि ये रॉ कंपनी और कोई नहीं बल्कि आर एन डब्ल्यू है, यानी कि शार्लेट रिचर्ड की कंपनी। और लूसीफर पहुंच जाता है यहाँ पे अपनी डियर मॉम से मिलने के लिए और कहता है कि मॉम आपने एसडीएल का ब्लेड क्यों लिया और आप वहाँ पे इंसानों को लेके क्यों गई? तो शार्लेट बताती है कि मैं वहाँ पे करीबन दस या पंद्रह लोगों को जरूर लेके गई थी ताकि उनमें से कोई तो वो कब्र खोदे और एसडीएल का ब्लेड ले ले और उसके बाद में होने वाले मर्डर से तुम्हारे पापा का ध्यान जरूर मुझ पे आ जाता। लूसीफर कहता है कि मॉम आपको अच्छी तरीके से पता है कि ये ब्लेड कितनी ज्यादा खतरनाक है और आप ऐसा क्यों करना चाहती हैं? तो शार्लेट बताती है कि इंसानों को इसीलिए ही बनाया गया है ताकि वो रोज मरे और रोज पैदा हो जाएं, इसमें किसी का कुछ बुरा नहीं है। और लूसीफर तुम्हें कब से इनकी परवाह होने लगी है? जब से तुम इस दुनिया में आए हो तब से लोगों की परवाह करना शुरू कर दी है तुमने। तो लूसीफर कहता है कि आप वो ब्लेड ढूंढने में मेरी मदद कीजिए, नहीं तो मैं यहाँ पे बहुत जल्द ही मेस को आपके पास भेज दूंगा और साथ ही मुझे वो लिस्ट भी बना के दीजिए कि आप वहाँ पे कितने लोगों को अपने साथ लेके गई थी। यहाँ पे क्लोई डैन से बात कर रही थी और क्लोई यहाँ पे डैन को कहती है कि क्या तुमने लूसीफर और एला को नोटिस किया है? तो डैन कहता है कि एक मिनट, इसका मतलब है कि तुम्हें जेलेसी हो रही है। तो क्लोई कहती है कि नहीं, मुझे कोई जेलेसी नहीं हो रही है, मैं तो बस पूछ रही हूँ कि क्या इन दोनों के बीच में कुछ चल रहा है। और उसी टाइम वहाँ पे लूसीफर आ जाता है। ये दोनों यहाँ पे बातें छुपाने की कोशिश करते हैं कि नहीं नहीं, हम तो तुमसे रिलेटेड कोई भी बात नहीं कर रहे थे। और तब वहाँ पे लूसीफर कहता है कि वो लिस्ट बताओ जो कि मैडी के एनिमी है। इसी लिस्ट में से लूसीफर वो नाम मैच करता है जो कि शार्लेट अपने साथ में एस्राइल के टॉम पे लेके गई थी। उसमें से एक नाम कॉमन निकलता है जिसका नाम था डंकन। डिटेल्स पता लगाने पे पता चलता है कि डंकन का office Glory meditation and yoga centre के ऊपर ही है और इसका मैडी के साथ में अच्छा खासा झगड़ा भी हुआ करता था। लूसीफर यहाँ पे एक कॉल करता है जिसे क्लोई सुन रही थी। तभी लूसीफर वहाँ पे कहता है कि एक्सक्यूज मी, ये मेरा पर्सनल कॉल है। और क्लोई फिर से अपना मुंह बना के खड़ी हो जाती है कि आजकल लूसीफर मुझसे हर चीज छुपा क्यों रहा है। लूसीफर ने जो कॉल किया था वो एमेनेडिल और मेस को किया था, डंकन के ऑफिस को चेक करने के लिए, लेकिन डंकन के ऑफिस में इन दोनों को कुछ भी नहीं मिलता है। लूसीफर यहाँ पे एमिनिडिल और मेस से पूछता है कि क्या तुम दोनों को एजरेल का ब्लेड मिला क्या? तो ये दोनों कहते हैं कि हमने सब कुछ छान लिया लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं है। और फिर लूसीफर कहता है कि जल्दी से पीछे के दरवाजे से निकल जाओ। क्लोई जब यहाँ पे आती है तो लूसीफर कहता है कि यहाँ हमें कुछ भी नहीं मिलेगा, हमें यहाँ से चलना चाहिए। लेकिन तभी क्लोई को यहाँ पे सामने एक खून से भरा हुआ हाथ दिखाई देता है दरवाजे पे लगा हुआ। ये ग्लोरी ऑफिस था जिसे खोलने पे पता चलता है कि यहाँ पे एक लाश है और ये लाश डंकन की ही थी। लेकिन लूसीफर जब थोड़ा सा आगे जाके देखता है तो इन लोगों को यहाँ पे एक दो नहीं बल्कि छह लाशें बिछी हुई दिखी। इसके बाद में यहाँ पे सारी पुलिस टीम आ चुकी थी जो कि इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। लूसीफर यहाँ पे हंसी मजाक करता है और बोलता है कि हो सकता है ये लोग कहीं पासिंग द पास तो नहीं खेल रहे थे कि तभी वहाँ पे एला आती है। हालांकि एला तो यहाँ पे मर्डर का सीन एक्सप्लेन कर रही थी, लेकिन वो जिस तरीके से एक्सप्लेन कर रही थी वो काफी वियर्ड था और बची कुची कसर क्लोई ने पूरी कर दी थी, क्योंकि क्लोई को स्टार्टिंग से ही लग रहा था कि लूसीफर और एला के बीच में कुछ चल रहा है। ये लोग देखते हैं कि यहाँ पे सिर्फ छह डेड बॉडी है, जबकि मैट्स यहाँ पे सात है, यानी कि जो क्लास ले रहा था वो गायब है। और इन लोगों को पता चलता है कि आज की क्लास तो खुद जेंसन ग्लोरी ले रहा था, जो कि ग्लोरीज का डायरेक्टर था। ये लोग जेंसन के बारे में पता लगाते हैं, जिससे पता चलता है कि वो खुद भी एक सनकी आदमी है और उसके ऊपर काफी सारे केसेस लगे हुए हैं, खासकर हैरेसमेंट के। यहाँ पे लूसीफर फिर से अपनी थेरेपी के लिए लिंडा के पास में पहुंचता है, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पे लिंडा को थेरेपी लेने की ज्यादा जरूरत थी। लिंडा फिर से वही चीजें पूछने लगती है लूसीफर से कि हेल में क्या होता है, हेवन में क्या होता है। तब लूसीफर गुस्सा करके लिंडा को कहता है कि तुम आखिर ऐसा कब तक बिहेव करोगी, तुम मेरी थेरेपिस्ट हो और तुम्हें मेरी हेल्प करनी चाहिए। तब लिंडा कहती है कि मेरी थेरेपी में मुझे ये नहीं सिखाया गया था कि मेरे सामने डेविल आ जाएगा और हेवन और हेल की बातें करने लगेगा। खैर छोड़ो, मैं तुम्हारी हेल्प करती हूँ। यहाँ पे अब जैनसन को अरेस्ट कर लिया गया था, जो कि बताता है कि हमारे मेडिटेशन सेंटर के अंदर तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है, और जैसा कि आप सोच रहे हैं कि मैं क्लास ले रहा था तो मैं क्लास नहीं ले रहा था, उस समय मैं मेरे घर पे था, आप चाहें तो सीसीटीवी फुटेज भी चेक कर सकते हैं। तो क्लोई कहती है कि तुम पिछले कुछ हफ्तों से अपनी क्लासेस नहीं ले रहे थे, सच सच बताओ कि आखिर तुम कहाँ थे। और तभी वहाँ पे लूसीफर आता है और एक लेजेंडरी डायलॉग बोलता है कि बताओ तुम्हारे दिल की ख्वाहिश क्या है। और इसके बाद में जैनसन अपना बॉडी फिटर हटा देता है, जिससे हमें पता चलता है कि Glory yoga and meditation centre का डायरेक्टर खुद एक काफी आलसी आदमी है और मोटा आदमी है, और इसी सच्चाई को छुपाने के लिए वो अपने सेंटर भी नहीं जाया करता था। जेंसन बोलता है कि मैंने खुद की बॉडी इतनी ज्यादा बढ़ा ली कि मुझसे यहाँ सीखने के लिए कोई भी नहीं आता, इसी कारण मैं तो सेंटर गया ही नहीं। यहाँ पे एमिनेडिल और मेस भी कहते हैं कि हमें अभी तक एजराइल की ब्लेड नहीं मिली है, हमने हर जगह ढूंढ ली है उसे, और अब अगर वो जिसके पास में भी होगी तो इसका मतलब है कि वो कहीं ना कहीं लाशें बिछा रही होगी। और इसके बाद में लक्स के अंदर एला पहुंचती है और वो कहती है कि तुमने मुझे जो काम दिया था, यानी कि जिस कब्र के पास तुम मुझे लेके गए थे उसके पास जो फुटप्रिंट मिले हैं और इसी के साथ जिस केस पे हम लोग काम कर रहे हैं उसके फुटप्रिंट दोनों सेम है, इसका मतलब है कि ये आदमी एक ही है जो कि डंकन है। तुम सच सच बताओ लूसीफर कि तुम मुझसे क्या छुपा रहे हो। लूसीफर कहता है कि एला मुझ पे बस थोड़ा सा बिलीव करो, मैं सच कह रहा हूँ कि सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, बस थोड़ा सा वेट करो।
एला ये चीज सुन के कहती है कि तुम अगर मुझे वेट करने के लिए कह रहे हो that means मुझे तुम पे ट्रस्ट करना पड़ेगा, तो ठीक है फिर मैं अपना ट्रस्ट दिखाती हूँ। और उसके बाद में वो लूसीफर को हग कर लेती है और बाय चांस उसी टाइम पे वहाँ क्लोई पहुंच जाती है जो कि लूसीफर और एला को हग करते हुए देख लेती है। इस सीन को देखने के बाद तो क्लोई इतनी ज्यादा एम्बेरस हो जाती है कि ये मैंने क्या देख लिया। और अब तो क्लोई बिल्कुल श्योर थी कि लूसीफर और एला के बीच में कुछ ना कुछ जरूर है। क्लोई यहाँ पे ये रिपोर्ट लेके आती है कि जैनसन ग्लोरी के टाइम पे जो क्लास ले रही थी वो और कोई नहीं बल्कि कोरिना थी, जिसे हमने स्टार्टिंग में देखा था। लूसीफर देखता है कि कोरिना इस योगा क्लास से काफी टाइम से जुड़ी हुई है और इसकी भी जैनसन के साथ में ज्यादा नहीं बनती है। और लूसीफर यहाँ पे ये कह के चला जाता है कि मुझे कोई जरूरी काम है, जैनसन खतरे में है। लूसीफर यहाँ पे जैनसन के घर पहुंचता है तो वो देखता है कि कोरिना ने यहाँ पे उसे मार दिया है और एजराइल का ब्लेड उसी के पास है। कोरिना यहाँ पे सब कुछ बोलना स्टार्ट करती है कि मैंने इसे मारा है लेकिन मैं इसे करना नहीं चाहती थी। तो लूसीफर कहता है कि मैं सब समझता हूँ, इसी ब्लेड ने तुमको बुलाया था, जरूर इस आदमी ने तुम्हारे साथ कुछ गलत किया होगा इसीलिए तुमने ये किया है। कोरिना बोलती है कि मैंने इसे मना किया था लेकिन इसने मेरे साथ हमेशा जबरदस्ती की थी, तो मैं आखिर क्या करती। लूसीफर कहता है कि मैं समझ सकता हूँ कि ये तुम नहीं करना चाहती थी, ये बात शांत हो जाती लेकिन एक ब्लेड तुम्हारे हाथ में लग गया। और तभी वहाँ पे क्लोई और बाकी पूरी पुलिस टीम आ जाती है, जिसे देख के कोरिना कन्फेस कर लेती है कि इसे मैंने ही मारा है। लेकिन लूसीफर यहाँ पे बोलता है कि इस लड़की ने सेल्फ डिफेंस के कारण ऐसा किया है, पहले जैनसन ने इसके ऊपर अटैक किया, इसी कारण कोरिना ने खुद के सेल्फ डिफेंस में इसे मारा था। लूसीफर पीछे पलट के देखता है तो जैनसन के अंदर एजराइल का ब्लेड था ही नहीं और क्लोई चिल्लाने लगती है कि बिना एविडेंस को चेक किए यहाँ से किसने एविडेंस को निकाल लिया है। लूसीफर फिर से सोचता है कि अब अगर ये किसी के हाथ लग गई तो फिर से कुछ ना कुछ बुरा होगा। लूसीफर यहाँ ढूंढते ढूंढते घर के पीछे आ जाता है पूल के पास में, जहाँ वो देखता है कि डैन के हाथ में वो ब्लेड था और अब डैन की आंखों में जिस तरीके का गुस्सा था वो अलग ही लेवल का था और वो लूसीफर के ऊपर अटैक करने लगता है। लूसीफर उसे समझाने की बहुत कोशिश करता है कि ये ब्लेड ऐसा तुमसे करा रही है, तुम इसे बस हाथ से नीचे फेंक दो और सब कुछ ठीक हो जाएगा। डैन लूसीफर को कहता है कि तुमने मेरी शादी बर्बाद की है, तुमने मेरा डाइवोर्स कराया है। और इस इंटेंस मोमेंट पे डैन कहता है कि मुझे गुस्सा इस कारण आ रहा है कि तुमने मेरी पुडिंग्स चुराई है। अब यहाँ पे इतना इंटेंस मोमेंट होने के बाद में जो फनी डायलॉग डैन ने बोला था, गाइस ये पूरा एपिसोड का बहुत ही शानदार सीन था। तो लूसीफर डैन को कहता है कि तुम मुझे ये बताओ कि आखिर तुम गुस्सा किन किन चीजों से हो। तो डैन कहता है कि तुम मेरी पुडिंग चुरा के खा लिया करते थे, मैं इसी कारण तुमसे गुस्सा हूँ। तो लूसीफर कहता है कि इस बात के कारण तुम मुझे मार थोड़ी ना दोगे। और फिर हम देखते हैं कि डैन यहाँ पे खुद के हाथ को रोक रहा था, जिससे लूसीफर को पता चलता है कि डैन यहाँ पे अपने आप से लड़ रहा है और खुद के ऊपर इसे इज़राइल के ब्लेड का कंट्रोल नहीं होने दे रहा है। लूसीफर फिर डैन की आंखों में देख के बोलता है कि क्या मैंने तुम्हारा डाइवोर्स कराया या मैंने तुम्हें क्लोई से दूर किया या मैं सच में तुम्हारी पुडिंग चुराता था। डैन यहाँ पे लूसीफर की आंखों में देखता देखता सब कुछ बोल रहा था और तभी यहाँ पे लूसीफर डैन के हाथों से इज़राइल का ब्लेड ले लेता है, जिसके बाद में डैन बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, मानो कि जैसे उसके सर से भूत उतर गया हो। अगले दिन यहाँ पे क्लोई कहती है कि एक दिन पहले तक तो तुम उस वेपन के पीछे काफी जोरों शोरों से पड़े हुए थे, आज जब वो वेपन चोरी हो गया है तो तुम्हें उसकी कोई फिक्र ही नहीं है। तो लूसीफर कहता है कि खैर छोड़ो, वो तुम्हारे काम की चीज नहीं थी, जाने दो। यहाँ पे लूसीफर फिर से थेरेपी के अंदर लिंडा को बताता है कि इस बार एजराइल का ब्लेड उसे वापस मिल चुका है और लिंडा को फिर से बिलीव नहीं होता कि एक ब्लेड के कारण इतनी ज्यादा तबाही हो सकती थी, लेकिन फिर भी लूसीफर को अब वो नॉर्मल इंसानों के जैसे ही ट्रीट करने लग गई थी। यहाँ पे जैसे कि लूसीफर ने एला से एक फेवर मांगा था, वैसे ही एला ने भी लूसीफर से एक फेवर मांगा था और वो फेवर था लूसीफर को चर्च ले जाने का। यहाँ पे अगला सीन हम देखते हैं कि ये एंजल और डेविल फैमिली लक्स के अंदर थी, जहाँ पे शार्लेट लूसीफर को कहती है कि थोड़े दिन और ये खेल चलने देना चाहिए था, इस ब्लेड को इंसानों के हाथों में रहने देना चाहिए था ताकि तुम्हारी डैड का थोड़ा सा तो ध्यान हम पे लगे। तो लूसीफर कहता है कि मॉम आप बिल्कुल गलत हैं। और यहाँ पे एमेनेटील भी अब लूसीफर से गुस्सा हो चुका था। वो कहता है कि इस ब्लेड को यहाँ पे होना ही नहीं चाहिए था, बल्कि इसे अपनी ही जगह पे होना चाहिए था। तो लूसीफर कहता है कि मैं वापस हेल नहीं जाने वाला हूँ। यहाँ पे शार्लेट बोलती है कि तुम्हें हेल कौन भेज रहा है, हम सब लोग हेवन जाएंगे जो कि हमारा घर है। और इसी बात को सुनते हुए यहाँ पे लूसीफर को इतना तेज गुस्सा आता है और वो बोलता है कि मैं हेल कभी नहीं जाऊंगा, यही मेरा घर है। और शार्लेट का ध्यान पड़ता है कि लूसीफर के गुस्से के कारण एजराइल के ब्लेड में अब लाइट आ चुकी थी, इसके अंदर लाइट और फायर एक साथ चल चुके थे, जिसे देखते ही शार्लेट लूसीफर को बिल्कुल शांत कर देती है और बोलती है कि ठीक है लूसीफर, तुम जैसा कहते हो वैसा ही हम करेंगे। और जाते जाते शार्लेट एमेनेडील को बोलती है कि तुम्हारे पिताजी यानी कि गॉड अगर एक रास्ता बंद करते हैं तो दूसरा रास्ता जरूर खोलते हैं। और इसी सस्पेंस के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। हालांकि इस एजराइल के ब्लेड का जो भी सीक्रेट है वो काफी आगे जाके पता चलेगा हम लोगों को, लेकिन इस सस्पेंस को इसी एपिसोड के साथ यहाँ पे अभी रोक दिया गया है। तो अब हमें देखना है कि आगे के एपिसोड्स में और क्या इंटरेस्टिंग होता है। गाइस कुछ सीजन पहले हम लोगों ने देखा था कि कैसे एजराइल के ब्लेड ने जब लूसीफर के हाथ का गुस्सा देखा तो वो ब्लेड भी चमक चुकी थी। और इसी के साथ गाइस अब न्यू एपिसोड की शुरुआत होती है, जहाँ पे लूसीफर एमेनेटील को इस पूरे शहर को घुमाने की कोशिश कर रहा था। वो चाहता था कि एमेनेटील भी इस शहर को अपना ले, इसी कारण लूसीफर और एमेनेटील एक टूर बस पे थे। लेकिन जो गाइड इन्हें लॉस एंजलिस की सैर करवा रहा था वो इन दोनों को इतना बोर कर रहा था कि लूसीफर वहाँ खुद खड़ा हो गया माइक लेके और सभी को लॉस एंजलिस की सैर करवाने लगा। लेकिन एमेनेटील अभी भी इस शहर को पसंद नहीं करता था और उसे हेवन ही अपना घर लगता था, इसी कारण वो बस को छोड़ के वहाँ से चला गया। लूसीफर अपनी थेरेपी के लिए लिंडा के पास आता है, जहाँ पे वो लिंडा से कहता है कि मैंने इस शहर को अपना लिया है, इस शहर में आखिर बुराई ही क्या है। तो लिंडा कहती है कि लॉस एंजलिस में जो भी आता है उसे या तो किसी चीज की तलाश होती है या फिर उसे वो चीज मिल चुकी होती है। तो लूसीफर तुम ये बताओ कि तुम यहाँ पे क्यों आए थे। लूसीफर को इस क्वेश्चन का आंसर पता ही नहीं होता है, क्योंकि वो बस यहाँ पे रह रहा था, या तो उसे किसी चीज की तलाश थी या फिर उसकी तलाश पूरी हो चुकी थी। यहाँ पे अगले सीन में लूसीफर और क्लोई एक क्राइम सीन पे थे, जहाँ पे एक डीन कूपर जो कि इस सिटी का बहुत बड़ा टाइकून था उसकी डेथ हो चुकी थी। एला चेक करके बताती है कि इस आदमी की डेथ सर की नस फटने से हुई है और साथ ही गले में ग्लास के टुकड़े भी मिले हैं। हो सकता है कि हमें इन पे फिंगरप्रिंट मिल जाए, लेकिन यहाँ जितनी भी चीजें हैं इनके ऊपर से फिंगरप्रिंट्स हटा दिए गए हैं, लेकिन जो ग्लास और बॉटल टूट रखे हैं शायद उन टूटे हुए बॉटल और ग्लास के ऊपर हमें फिंगरप्रिंट्स मिल सकते हैं। यहाँ पे लूसीफर के पास मेस का कॉल आता है।
जिसके ऊपर क्लोई कहती है कि हो सकता है कि मेज वहाँ पे संभाल ले। तो लूसीफर कहता है कि मेज मुझे तभी कॉल करती है जबकि बात सर से ऊपर निकल जाती है और अगर मैं वहाँ पे नहीं पहुँचा तो वो सारी चीजें अपने आप निपटा देगी। यहाँ पे लूसीफर जब लक्स के अंदर पहुँचता है तो वो देखता है कि कुछ लोग उसी की प्रॉपर्टी के ऊपर क्लेम कर रहे थे कि वो प्रॉपर्टी उसकी है और जो आदमी क्लेम कर रहा था वो डीन कूपर का बेटा था, यानी कि एरिक कूपर। लूसीफर कहता है कि तुम तो बड़े ही मतलबी निकले, यहाँ तुम्हारे फादर का मर्डर हुआ है और यहाँ तुम प्रॉपर्टी अपने नाम पे करने के लिए आ चुके हो। तो एरिक कूपर कहता है कि ये सारी प्रॉपर्टीज मेरी है और इनका मेंटेनेंस कैसे करना है वो मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ। लूसीफर कहता है कि तुम्हारे डैड से मेरी अच्छी खासी डील हो रखी थी और इसी कारण उन्होंने ये प्रॉपर्टी मुझे दी थी, तुम चाहो तो हम लोग भी एक डील कर सकते हैं। लेकिन एरिक इस बात को नहीं मानता है और वो कहता है कि तुम जितना जल्दी हो सके इस जगह को खाली कर दो। लूसीफर यहाँ थोड़ा गुस्से में आ जाता है और एरिक को कहता है कि चलो हो जाए दो दो हाथ। तो मेज यहाँ बीच में आके कहती है कि यहाँ बहुत सारी पुलिस है, बेमतलब में यहाँ तमाशा करने का कोई फायदा नहीं है। तो लूसीफर कहता है बात तो तुमने बिल्कुल सही कही है, तो फिर ये चीज अब पुलिस ही सुलझाएगी, क्योंकि लूसीफर खुद भी पुलिस के अंदर ही था। यहाँ मेज को लगता है कि उसे हेल्प के लिए एमेनाडील के पास में जाना चाहिए, इसी कारण वो एमेनाडील को बोलती है कि ये सारी चीजें इसकी मॉम यानी कि शार्लेट ने की है, तुम्हें दिख नहीं रहा है कि उसने एक आदमी को मरवा दिया है जिसका बेटा अब लक्स के ऊपर क्लेम करने के लिए आ गया है। लेकिन एमेनाडील इस चीज को नहीं मानता है, वो कहता है कि मॉम भला लूसीफर के साथ ऐसा क्यों करेगी। और तभी वहाँ शार्लेट पीछे आ खड़ी थी। जब शार्लेट को पूरा माजरा पता चलता है तो शार्लेट मेज को कहती है कि तुम्हें क्या लगता है मैं अगर ऐसा करूंगी तो तुम्हें इन चीजों के बारे में पता चल भी जाएगा। तो मेज वहाँ पे स्माइल करके चली जाती है। लेकिन तब शार्लेट एमेनाडील को कहती है कि अगर ये चीज हुई है तो हमें इसका फायदा जरूर उठाना चाहिए, हो सकता है कि इससे हमारा बेटा हमारे साथ वापस हेवन चला जाए, क्योंकि उसे लक्स सबसे ज्यादा प्यारा है और अगर उसके पास लक्स ही नहीं रहेगा तो फिर उसे हेवन चलना पड़ेगा हमारे साथ। यहाँ पे क्लोई डैन से हेल्प लेती है कि तुम मेरी इस केस में क्या हेल्प कर सकते हो। तो डैन कहता है कि मैं जब से असिस्टेंट बना हूँ तब से मुझे बहुत सारे काम मिले हैं, मैं एक बॉम्ब के केस पे काम कर रहा हूँ, तो सॉरी क्लोई मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता। इसी के साथ में क्लोई एला के साथ में रह के इन्वेस्टिगेशन कर रही थी कि तभी उसके पास लूसीफर का कॉल आता है और लूसीफर कहता है कि डीन कूपर को एरिक ने यानी कि उसके बेटे ने मारा है। तो क्लोई कहती है कि हमारे पास उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है। तभी एला कहती है कि हमारे पास सबूत है, जो ग्लास टूट रखा था उसके ऊपर एरिक कूपर के फिंगरप्रिंट्स मिले हैं, ये एक बहुत बड़ा सबूत हो सकता था। इसी कारण लूसीफर और क्लोई यहाँ पे एरिक कूपर से बात करने के लिए गए थे। क्लोई पूछती है कि तुम्हें आखिर इस बारे में पता कैसे चला। तो लूसीफर कहता है कि जैसे ही इसके फादर की डेथ हुई ये लक्स के ऊपर कब्जा करने के लिए आ गया। ये दोनों बिल्डिंग में जाने ही वाले थे और तभी ये लोग देखते हैं कि एरिक ने काफी ऊंचाई से सुसाइड करने की कोशिश करी और फिर वो कार के ऊपर जा गिरा। यहाँ पे एरिक का ट्रीटमेंट घर में ही चल रहा था, जहाँ पे उसकी फियांसी क्रिस्टी भी उसके साथ थी। क्रिस्टी कहती है कि आप ये सारी बातें इनसे अभी मत पूछिए, लेकिन क्लोई और लूसीफर रेगुलर एरिक से बात करने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर तुमने ये सब क्यों किया, तुम्हारे फादर की प्रॉपर्टी तुमने क्यों बेची। तो एरिक कहता है कि मेरे फादर ने बहुत सारी प्रॉपर्टीज का नुकसान कर दिया था, इसी कारण इन प्रॉपर्टीज को बेच के मैं उनका लोन चुकाना चाहता था, लेकिन उससे पहले ही प्रॉपर्टी बिक चुकी थी और ये सारी प्रॉपर्टी जिसने ली है उसकी नजर काफी समय पहले से ही थी। क्रिस्टी यहाँ पे कहती है कि एरिक हमें किसी भी चीज की जरूरत नहीं है, हम दोनों एक दूसरे के लिए काफी हैं।
और उसके बाद में लूसीफर और क्लोई को पता चलता है कि जिसने भी ये सारी प्रॉपर्टी खरीदी है उसने लक्स को भी खरीदा होगा। तब एरिक बताता है कि इस प्रॉपर्टी को किसी आदमी ने नहीं बल्कि किसी लेडी ने खरीदा है जिसका नाम एलिनोर ब्लूम है। यहाँ पे शार्लेट कोर्ट के अंदर एक एडवोकेट से बात कर रही थी और कहती है कि तुम जिसके केस पे काम कर रहे हो क्या वो मेरी थोड़ी हेल्प कर सकता है? तो वो एडवोकेट कहता है कि शार्लेट ये बात तुम्हें भी पता है कि हम लोग केस को डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं। और इसी के साथ में शार्लेट और इस आदमी के बीच में थोड़ी बहुत बातें बढ़ जाती है। शार्लेट कहती है कि उसका केस मैं लड़ना चाहती हूँ, तो वो आदमी कहता है कि इतना बड़ा और महंगा केस तो मैं तुम्हें कभी भी नहीं दूंगा। इसी कारण शार्लेट को गुस्सा आ जाता है और वो अपनी पावर से उसे काफी दूर तक फेंक देती है और हमें पता चलता है कि शार्लेट बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई पहुंचते हैं एलिनोर ब्लूम के ऑफिस में, जिससे पूछताछ करने पे पता चलता है कि वो सिर्फ और सिर्फ डीन से आगे निकलना चाहती थी, इसी कारण उसने डीन की सारी प्रॉपर्टीज ले ली थी। लूसीफर उसकी आंखों में आंखें डाल के पूछता है कि बताओ तुम्हारे दिल की ख्वाहिश क्या है? तो एलिनोर कहती है कि मुझे उसकी सारी प्रॉपर्टी खरीदनी है और मैं उसे हमेशा अपने नीचे ही देखना चाहती थी। तब क्लोई उसे कहती है कि क्या तुम्हें पता है कि एक मर्डर का इन्वेस्टिगेशन के कारण तुम्हारे उस प्रॉपर्टी प्लान को रेनोवेट करने का प्लान बिल्कुल ड्रॉप हो जाएगा। तो एलिनोर कहती है कि लड़की तो तुम बहुत ज्यादा स्मार्ट हो। और इसी के साथ एलिनोर क्लोई और लूसीफर को बताती है कि डीन के बैंक बैलेंस के अंदर काफी सारे घपले हो रखे थे, क्योंकि जो भी ट्रांजेक्शन हो रहे थे उनमें से बहुत सारी चीजों के ऊपर उनका नाम ही नहीं था। अब यहाँ पे क्लोई और लूसीफर डीन के अकाउंट डिटेल्स चेक करने लगते हैं, जहाँ पे लूसीफर काम करने के बजाय वापस लक्स में चला जाता है क्योंकि लक्स को बहुत जल्द खाली करना था। यहाँ पे डैन एक बॉम्ब के केस को सॉल्व कर रहा था, जहाँ पे एक पैट्रिक नाम का आदमी बैठा था। वो डैन को कहता है कि मैं तो जस्ट एक पिज्जा बॉय हूँ। तो डैन कहता है कि हमने तुम्हारे कोड क्रैक कर लिए हैं और हमें पता है कि तुम माफिया के साथ काम करते हो। और तभी यहाँ पे शार्लेट पहुंच जाती है। डैन कहता है कि तुम उसकी लॉयर नहीं हो। तो शार्लेट कहती है कि कोई भी मुजरिम अपना lawyer hand to hand choose कर सकता है। और तभी पैट्रिक यहाँ पे डर के मारे कहता है कि बिल्कुल हाँ, यही मेरी लॉयर है, मैं इसी से अपना केस लड़वाऊंगा। डैन के पास कहने के लिए कुछ भी नहीं बचता है, इसी कारण वो वहाँ से चला जाता है। शार्लेट पैट्रिक को कहती है कि क्या ये बात सच है कि तुम बॉम्ब बनाते हो? तो पैट्रिक कहता है कि इल्जाम तो मुझ पे इसी चीज का लगा हुआ है। फिर पैट्रिक कहता है कि मेरे पास तुम्हें फीस देने के लिए बिल्कुल पैसे नहीं है। शार्लेट कहती है कि मुझे फीस नहीं चाहिए, क्या तुम मेरे लिए एक बॉम्ब बना सकते हो? इसी के साथ में सीन शिफ्ट होता है लक्स के अंदर, जहाँ पे सारा सामान पैक हो रहा था। लूसीफर वहाँ आके लोगों के ऊपर चिल्लाता है और कहता है कि तुम लोग ये क्या कर रहे हो? तो वहाँ के वर्कर कहते हैं कि भाई हमें कोई झगड़ा नहीं चाहिए, हम बस काम करने वाले आदमी हैं। तो लूसीफर कहता है कि फिर तो ये काम तुम्हें काफी अच्छी तरीके से करना चाहिए। और अब वो उन्हीं वर्कर्स को एंटरटेन करने के लिए वहाँ पे एक शानदार पार्टी क्रिएट करने लगता है, जहाँ पे वो लक्स के आखिरी टाइम को बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहा था। यहाँ पे शार्लेट एमिनेटिल को कहती है कि लूसीफर ऐसे तो इस जगह को कभी नहीं छोड़ेगा, इसी कारण मैं इस पूरी की पूरी बिल्डिंग को ही उड़ा दूंगी, लेकिन मुझे मेरे बेटे से बहुत प्यार है तो मैं उसे यहाँ से ले जाऊंगी।
शार्लेट लूसीफर से बात करती है और उसे यहाँ से ले जाने की कोशिश करती है, लेकिन लूसीफर ध्यान नहीं देता है और शार्लेट को लिंडा से मिलाता है। लिंडा यूनिवर्स की गॉडेस से मिलकर काफी ज्यादा खुश थी और शार्लेट को कहती है कि थैंक यू सो मच जो आपने हमारे यूनिवर्स बनाई। शार्लेट कहती है कि इस चीज की थैंक यू तो मुझे भी तुम्हें कहना चाहिए क्योंकि तुमने मेरे बेटे को संभाल रखा है, उसकी हर एक बात जानती हो। तो लिंडा यहाँ समझ जाती है कि शार्लेट उससे लूसीफर की राज जानना चाहती है। यहाँ पे जो बैंक डिटेल्स क्लोई ने निकाले थे डीन के अकाउंट से, उससे एक साइमन नाम के आदमी का पता चलता है जिसे इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया जाता है। क्लोई उसे पूछती है कि तुम्हारे पास में इतने पैसे डीन क्यों भेजा करते थे, तो साइमन कहता है कि इस चीज की इन्फॉर्मेशन आपको डीन से पूछनी चाहिए थी जो कि मर चुका है। मेरे पास जहाँ से पैसे आए थे मेरे पास पूरा हिसाब है उस चीज का। साइमन एक ऐसा आदमी था जो कि लोगों के ऊपर नजर रखता था और फिर पैसे लेके लोगों को इन्फॉर्मेशन बताया करता था। यहाँ पे डैन आके क्लोई को कहता है कि लक्स के अंदर कुछ इलीगल पार्टी होने की इन्फॉर्मेशन आ रही है, इसी कारण वहाँ पे पुलिस को जाना पड़ेगा। यहाँ हम देखते हैं कि लक्स में बहुत खतरनाक वाली पार्टी चल रही थी, लेकिन तभी यहाँ पे पुलिस पहुँच जाती है और इसी के पीछे पीछे क्लोई भी आती है और वो पुलिस वालों को कहती है कि मैं इसे जानती हूँ और यहाँ पे मैं बात संभाल लूंगी, तो तुम लोग यहाँ से जा सकते हो। लूसीफर यहाँ पे काफी ज्यादा हर्ट हो चुका था कि अब लक्स के अंदर यानी कि वो अपने ही घर में पार्टी भी नहीं कर सकता। लेकिन क्लोई कहती है कि तुमने म्यूजिक बंद क्यों करके रखा है, पार्टी की शान खराब कर रहे हो तुम। और इसके बाद में लूसीफर और क्लोई वहाँ पे काफी ज्यादा एंजॉय करने लगते हैं, साथ में डांस करने लगते हैं और टाइम स्पेंड करने लगते हैं। ये चीज यहाँ पे शार्लेट भी देख रही थी और उसे कुछ डाउट होने लगता है कि कहीं लूसीफर का अर्थ पे रुकने का रीजन ये लड़की तो नहीं है। पार्टी खत्म होने के बाद में भी क्लोई अभी इसी केस पे काम कर रही थी और लूसीफर को कहती है कि मैं यहाँ पे रोज रोज तुम्हारी पार्टी को नहीं बचा सकती हूँ, एक न एक दिन इस जगह को खाली करना पड़ेगा। लूसीफर कहता है कि ये जगह मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मैं इस जगह को कभी छोड़ूंगा ही नहीं। जगह तो लोगों से बनती है, मैं कहीं और अपनी जगह ले लूंगा और फिर से ये पार्टी स्टार्ट हो जाएगी। तो क्लोई कहती है कि मुझे पता है लूसीफर कि तुम इस जगह से काफी ज्यादा अटैच हो। यहाँ पे हम देखते हैं कि शार्लेट एक रेस्टोरेंट के अंदर बैठी थी जो कि किसी का वेट कर रही थी। एमेनेडील अपनी ही मॉम पे नजर रखता है और तभी वहाँ मेज पहुंचती है। ये दोनों एक दूसरे को देख के कहते हैं कि क्या तुम्हें भी शार्लेट के ऊपर भरोसा नहीं है? तो एमेनेडील बोलता है कि मुझे बस मेरी मॉम की फिक्र है। यहाँ हम देखते हैं कि साइमन एक लड़की के साथ बैठा था और उसे बातों में फंसा रहा था कि तभी वहाँ पे लूसीफर पहुंच जाता है और उस लड़की को बोलता है कि साइमन यहाँ पे तुम्हें फंसा के तुम्हारे घर वालों को सारी सच्चाई बता देगा और इसी के साथ तुम्हारी एंगेजमेंट को भी ब्रेक करवा देगा। क्लोई आके कहती है कि क्यों साइमन, हमने सही कहा ना? साइमन कहता है कि तुम ये सारी चीजें क्या कह रहे हो, मुझे कुछ नहीं पता। तो लूसीफर और क्लोई कहते हैं कि हमें सब कुछ पता चल चुका है, डीन ने तुम्हें पैसे दिए थे क्रिस्टी के बारे में पता लगाने के लिए। तो साइमन कहता है कि बात तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, जब से एरिक की एंगेजमेंट क्रिस्टी से हुई थी डीन नहीं चाहता था कि वो लड़की शादी करके हमारे घर में आए, इसी कारण उन्होंने मुझे बहुत पैसे दिए थे ताकि मैं क्रिस्टी को फंसा सकूं, लेकिन मेरी बहुत सारी कोशिश करने के बाद में भी वो लड़की बिल्कुल सही निकली, वो तो सच में एरिक से प्यार करती थी और इसी कारण मैंने फोटोशॉप करके कुछ फेक एविडेंस तैयार किए और इससे ही डीन यहाँ पे क्रिस्टी को ब्लैकमेल किया करता था।
लूसीफर गुस्से में आ जाता है और कहता है कि तुम लोगों के घर बर्बाद करते हो, ऐसा काम करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती, तो तुम्हें अब मैं ही सजा दूंगा। तो क्लोई कहती है कि जब इस आदमी के बारे में सबको पता चलेगा तो कोई भी इसे काम नहीं देगा और यही इसकी सजा होगी। इसी के साथ क्लोई ने फिर से एक बार लूसीफर को कोई गलत काम करने से बचा लिया था। यहाँ हम देखते हैं कि शार्लेट से मिलने के लिए और कोई नहीं बल्कि डैन आया था। अब इन दोनों का क्या सीन चल सकता है गाइस, वो तो बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ हम देखते हैं कि शार्लेट ने यहाँ पे डैन को इसीलिए बुलाया था ताकि वो क्लोई के बारे में डिटेल पूछ सके। यहाँ एमेनेडिल अपनी मॉम को डैन के साथ देख के खुश नहीं था, लेकिन मेज इस चीज को काफी ज्यादा एंजॉय कर रही थी। और इसके बाद में शार्लेट और डैन अपने रूम में चले जाते हैं, जहाँ पे एमेनेडिल कहता है कि उनको अपनी लाइफ जीने दो, हमें ये चीज नहीं देखनी चाहिए। तो मेज कहती है कि मैं कौन सा इन्हें देखने वाली थी। लेकिन अगली सुबह हम देखते हैं कि शार्लेट ने डैन से वो सारे सीक्रेट्स उगलवा लिए थे जो कि उसे क्लोई से रिलेटेड पूछने थे, और अब वो पैट्रिक को कॉल करती है फिर से एक बॉम्ब बनाने के लिए। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई पहुंचते हैं एरिक के पास में और बताते हैं कि हमें पता चल चुका है कि डीन को किसने मारा है। एरिक तुमने नहीं बल्कि तुम्हारी वाइफ क्रिस्टी ने मारा है, क्योंकि वो परेशान थी कि डीन उसे ब्लैकमेल कर रहा है। तभी ये बात एरिक सुन के कहता है कि क्रिस्टी ने नहीं मारा है बल्कि मेरे फादर को मैंने ही मारा है। और क्रिस्टी कहती है कि नहीं, एरिक ने नहीं, डीन को मैंने मारा है, यानी कि दोनों एक दूसरे को बचा रहे थे। क्लोई कहती है कि तुम्हें पता है कि इस चीज का क्या अंजाम हो सकता है, तुम दोनों को जेल जाना पड़ सकता है। तो क्रिस्टी कहती है कि हम दोनों जहाँ भी रहेंगे साथ रहेंगे। और इसी के साथ अब इन दोनों को अपने फादर के मर्डर के कारण अरेस्ट कर लिया जाता है। यहाँ लूसीफर अपना सब बिल्कुल खाली हो चुका था और उसे लक्स छोड़ने में अब बहुत कम दिन बचे थे, इसी कारण वो अकेला ही अपनी इस जगह के साथ में एंजॉय कर रहा था। ये तभी वहाँ पे क्लोई कुछ पेपर्स लेके आती है और लूसीफर को कहती है कि मैंने इस जगह को फ्री करवा दिया है, यानी कि ये जगह अब एक हेरिटेज पॉइंट बन सकती है जिसके कारण इस पे कभी कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, लेकिन तुम्हें ये जगह एलिनोर ब्लूम से खरीदनी पड़ेगी, वो भी मार्केट प्राइस से काफी ज्यादा। लूसीफर कहता है कि तुमने मेरे कारण इस जगह को बचाया, तुमने मेरे लिए ये सब कुछ किया। तो क्लोई कहती है कि मैं इतना तो कर ही सकती थी। इसके बाद में लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया है तो क्या तुम मेरे साथ में एक डिनर पे चलना चाहोगी? और इसी के साथ में वो क्लोई को डिनर पे चलने के लिए पूछता है। ये सारी बातें लूसीफर लिंडा को बताता है कि कैसे क्लोई ने उसकी हेल्प की, जबकि क्लोई का इसमें कोई फायदा भी नहीं था। तो लिंडा फिर से लूसीफर को कहती है कि उसमें उसका कोई फायदा नहीं है, लेकिन वो एक दोस्त है तुम्हारी और दोस्त आपस में एक दूसरे की हेल्प करते हैं। लेकिन तुम एक बात बताओ, तुमने उसे अभी तक अपनी सच्चाई क्यों नहीं बताई? तुमने मुझे अपनी सच्चाई बता रखी है कि तुम एक डेविल हो। तुमने क्लोई को आज तक इसलिए नहीं बताया क्योंकि तुम डरते हो कि क्लोई कहीं तुमसे दूर ना हो जाए। ये बात लूसीफर सोच के कहता है कि ऐसा तो कुछ नहीं है, तुम डरते हो कि क्लोई को अगर तुम्हारा डेविल फेस पता चल गया तो वो तुमसे दूर हो जाएगी और यही तुम नहीं चाहते हो। यहाँ अगले सीन में हम देखते हैं कि क्लोई डिनर पे लूसीफर का काफी टाइम से वेट कर रही थी और लूसीफर को कॉल और मैसेजेस कर रही थी, लेकिन लूसीफर अपने ही क्वेश्चंस में गुम था कि आखिर क्लोई के साथ उसका रिश्ता क्या है और उसने अभी तक अपनी सच्चाई क्लोई को क्यों नहीं बताई है।
यहाँ पे क्लोई को वेट करते करते काफी समय बीत चुका था, इसी कारण वो रेस्टोरेंट से निकल जाती है अकेले ही। लेकिन आखिरी सीन में हम देखते हैं कि क्लोई की कार के नीचे एक बॉम्ब रखा था और उसका ट्रिगर था शार्लेट के हाथ में और शार्लेट यहाँ पे क्लोई की कार उड़ाने वाली थी। इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। गाइज ये जो एपिसोड आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ, ये एपिसोड आज से कुछ समय पहले के एपिसोड से पूरी तरीके से रिलेट करता है, जो कि है क्लोई के फादर की डेथ वाला एपिसोड। अगर आप लोगों में से जिसने भी वो एपिसोड नहीं देखा है तो आप लोग जाके वो एपिसोड अगर देख लेंगे तो इस एपिसोड को बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। Lucifer Season 2 के नाइन्थ एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे शार्लेट, जो कि लूसीफर की मॉम है, क्लोई को हमेशा हमेशा के लिए जान से मारने के लिए उसकी कार के नीचे बॉम्ब लगा चुकी थी और अब हमें देखना था कि आगे क्या होता है। और इसी के साथ गाइस बहुत सारे सस्पेंस के साथ ये एपिसोड शुरू होता है और खत्म भी बहुत शानदार सस्पेंस के साथ ही होता है। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं सारे सस्पेंस डिस्क्लोज करती हूँ। जहाँ पे एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि शार्लेट वो ट्रिगर दबाने वाली थी जिससे कि क्लोई की कार का ब्लास्ट होने वाला था, लेकिन तभी वहाँ पे क्लोई अपनी कार की चाबी किसी और को देती है ताकि वो कार उसे घुमा के दे पाए। इतनी ही देर के अंदर एमेनेडील शार्लेट के सामने आ चुका था और वो अपनी मॉम को रोकता है कि मॉम आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकती है, आप गॉडेस होके एक इंसान को कैसे मार सकती है। तो शार्लेट कहती है कि एक यही रीजन है जिससे कि लूसीफर अपने घर नहीं जा रहा है और हम इसे मार भी तो सकते हैं, आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। एमेनेडील यहाँ पे बोलता है कि अगर आपने क्लोई को मार दिया तो लूसीफर उसके कातिल को बिल्कुल जिंदा नहीं छोड़ेगा और जब उसे पता चलेगा कि ये काम आपने किया है तो वो आपसे बहुत ज्यादा नाराज हो जाएगा। शार्लेट एमेनेडील को कहती है कि तुम मुझे ये काम करने से नहीं रोक सकते हो और उसके बाद में शार्लेट अपनी पावर से एमेनेडील को हवा में उठा लेती है। एमेनेडील को ये समझ में नहीं आता कि उसकी मॉम के पास इतनी पावर आई कहाँ से। शार्लेट एमेनेडील की बात मान लेती है और वो क्लोई की जान बख्श देती है और वहाँ से चली जाती है। पिछली रात जब लूसीफर को डिनर पे क्लोई के साथ जाना था तो लूसीफर नहीं गया था, लेकिन लिंडा उससे अपने डिनर डेट के बारे में पूछती है। लूसीफर झूठ कहता है कि वो डिनर डेट बहुत ही अच्छी थी, तो लिंडा ये बात पकड़ लेती है और लूसीफर को कहती है कि तुम डर के मारे उससे मिलने ही नहीं गए हो, तुम अभी भी डरते हो कि कहीं वो तुम्हारी सच्चाई ना जान जाए। यहाँ पे लूसीफर माफी मांगने के लिए क्लोई के घर पे पहुंचता है तो क्लोई कहती है कि गलती मेरी थी जो मैंने तुम पे बिलीव किया। लूसीफर वहाँ पे क्लोई की मॉम से भी मिलता है तो क्लोई कहती है कि इसे तो ये भी नहीं पता है कि आज कौन सा दिन है और लूसीफर क्लोई के पीछे पीछे ही चीजें रिपीट करने लगता है। तब लूसीफर को पता चलता है कि आज पेरी की हियरिंग होने वाली है। पेरी वही आदमी है जिसने क्लोई के फादर को मारा था। यहाँ पे डैन अपनी पिछली रात से काफी खुश था और वो हंसता मुस्कुराता पुलिस स्टेशन में पहुंचता है, जहाँ पे एला उसे पूछती है कि तुम इतने खुश कैसे हो, तो डैन बताता है कि पिछली रात काफी ज्यादा अच्छी थी। एला कहती है कि हो सकता है कि शायद जिसके साथ तुम पिछली रात थे उसी ने तुम्हारे लिए एक सीक्रेट बॉक्स भी भेजा हो। जब ये दोनों जाके एक सीक्रेट बॉक्स ओपन करते हैं तो इसके अंदर गिफ्ट नहीं थे बल्कि किसी का कटा हुआ सर था और ये सर कटा हुआ था बोरिस का। यहाँ पे अगला सीन शिफ्ट होता है कोर्ट रूम में, जहाँ पे पेरी की सुनवाई होनी थी। क्लोई को पता चलता है कि बोरिस, जो कि इस केस का सबसे बड़ा विटनेस था, उसका मर्डर हो चुका है।
यानी कि अब इनका केस बिल्कुल लूज हो चुका था। और इसके बाद में एंट्री लेती है हमारी गॉडेस यानी कि शार्लेट रिचर्ड। किस एंगल से वो डेविल की मॉम लगती है ये तो गाइस हमें डायरेक्टर से ही पूछना पड़ेगा। और यहाँ पे लूसीफर शार्लेट को देख के सोचता है कि अब मेरी मॉम यहाँ पे क्या नया करने वाली है। लूसीफर काफी कॉन्फिडेंस से कहता है कि शार्लेट काफी समय से अच्छे केसेस नहीं लड़ रही है, लेकिन तभी वहाँ पे जब हियरिंग हो रही थी तो वो एक के बाद एक अच्छे खासे डायलॉग देने लगती है और वो क्लोई के एडवोकेट को ही फंसा देती है बातों के अंदर कि जब आपके पास में सारे एविडेंस है तो फिर आप ये क्यों कह रहे हैं कि बोरिस की मौत होने के कारण आप केस नहीं लड़ सकते हैं। यही बात जज को भी क्लिक होती है और जज कहती है कि आगे की हियरिंग हम लंच के बाद करेंगे। लूसीफर पहुंच जाता है अपनी मॉम के पास में और कहता है कि आप ऐसा क्यों कर रही है, आपको आखिर क्या चाहिए। तो शार्लेट कहती है कि तुम जिस लड़की के साथ में घूम रहे हो वो लड़की तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, मैं तो उसे पहले भी मारना चाहती थी और उसकी कार के नीचे बॉम्ब लगाने वाली थी। ये बात सुन के तो लूसीफर का डेविल फेस वापस आ चुका था और वो अपनी मॉम को कहता है कि आपकी हिम्मत कैसे हुई जो आपने क्लोई को हाथ लगाने की कोशिश करी। तो शार्लेट कहती है कि मैं बस बताना चाहती हूँ कि वो लड़की तुम्हारे लायक बिल्कुल नहीं है, तुम बस उससे दूर रहो। यहाँ पे क्लोई लूसीफर से कहती है कि तुम्हारा रिलेशन जैसा भी हो शार्लेट के साथ में, लेकिन उसका इस केस पे कोई फर्क मत पड़ने देना। यहाँ पे हम देखते हैं कि पुलिस स्टेशन के अंदर क्लोई बोरिस की रिपोर्ट चेक कर रही थी कि तभी वहाँ पे डैन और एला पहुंचते हैं और एला बताती है कि बोरिस के डीएनए के अंदर एक पिग का डीएनए भी मिला है और जिस पिग का डीएनए इस बोरिस के सर के ऊपर मिला है ये पिग सिर्फ एक जगह पे ही मिलते हैं। यहाँ पे जब नेक्स्ट हियरिंग होने वाली थी तब लूसीफर क्लोई के एडवोकेट के साथ मिलता है और बात करने लगता है। क्लोई पूछती है कि तुम आखिर इससे बात क्या करना चाहते हो, तो लूसीफर कहता है कि अब तो मुझे ही करना पड़ेगा जो भी करना है। और हम देखते हैं कि नेक्स्ट विटनेस खुद लूसीफर बन जाता है इस केस का। अब एडवोकेट यहाँ पे लूसीफर से पूछता है कि जब बोरिस को अरेस्ट किया गया था तब आप वहीं पे थे, तो अब आप बताइए कि आपने क्या क्या देखा था। तो लूसीफर यहाँ पे अपनी बातें बताना स्टार्ट करता है। यहाँ सीन शिफ्ट होता है डैन और एला पे, जो कि उस जगह पे पहुंचे थे जहाँ पे उस पिग के डीएनए को ये लोग ढूंढ सकते थे। वहाँ पे काम करने वाली लड़की पुलिस वालों को देख के डर गई थी और उन्हें बोलती है कि मैं आप लोगों को कॉल करने वाली थी लेकिन मैं खुद भी डरी हुई थी। आज से कुछ दिन पहले एक लंबा चौड़ा हट्टा कट्टा आदमी मेरे पास आया और मुझसे यहाँ की चाबी मांगने लगा, मैं तो डर गई थी और उसके गले पे एक निशान भी था। डैन पूछता है कि क्या तुम उसका नाम जानती हो, तो वो बोलती है कि नहीं, मैं उसे बिल्कुल भी नहीं जानती हूँ। यहाँ पे कोर्ट रूम में लूसीफर उस पूरे सीन को डिस्क्राइब करता है जब उसने और डैन ने बोरिस को अरेस्ट किया था। वो हर एक चीज को इतनी डिटेल से बताता है कि सारे लोग उस चीज को एक मूवी के जैसे एंजॉय कर रहे थे और लास्ट में आके सभी लोग तालियां बजाने लगते हैं। साथ ही साथ जज भी लूसीफर की फैन हो चुकी थी। यहाँ पे एमेनेडील पहुंचा था क्लोई की कार से बॉम्ब हटाने के लिए, लेकिन तभी मेज उसके पीछे खड़ी थी और बोलती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो एमेनेडील बोलता है कि मेज मुझे तो तुम्हारी याद आ रही थी और मैं तुमसे ही मिलने आया था। तो मेज एमेनेडील के थोड़ा क्लोज आती है और उसके बाद में एमेनेडील के पॉकेट से वही ट्रिगर निकाल लेती है और सीधा ट्रिगर दबा देती है और एमेनेडील को बोलती है कि मेरे होते हुए तुम क्लोई को कुछ भी नहीं कर सकते हो, जाके अपनी मॉम को बता देना और आज के बाद मुझसे झूठ बोलने की कोशिश कभी मत करना। यहाँ पे नेक्स्ट हियरिंग अब डैन की थी। डैन भी वही सारा सीन डिस्क्राइब करता है। जज यहाँ पे शार्लेट से पूछती है कि क्या तुम्हें इन दोनों विटनेस से कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं? तो शार्लेट कहती है कि हाँ, मुझे मेरे पहले विटनेस से क्वेश्चंस पूछने हैं। और लूसीफर से कसम खिलवाई जाती है कि तुम जो भी बोलोगे सच बोलोगे। शार्लेट यहाँ पे लूसीफर को बातों में फंसा लेती है और पूछती है तो उस क्राइम सीन पे सबसे पहले कौन पहुंचा था? और लूसीफर को ध्यान नहीं था कि चार्ज शीट में क्या लिखा हुआ था। इसी कारण लूसीफर बोल देता है कि सबसे पहले वहाँ पे क्लोई पहुंची थी। शार्लेट इसी बात को पॉइंट बना लेती है और वो कहती है कि कितना बड़ा कोइंसिडेंस है कि क्लोई के फादर को जिसने मारा था उसकी मौत जैसे ही हुई वहाँ पे सबसे पहले क्लोई ही कैसे पहुंची, जबकि चार्ज शीट में तो लिखा था कि वहाँ पे डैन एस्पिनोजा सबसे पहले पहुंचे थे। तो अब लूसीफर आप बताइए कि या तो आप सच बोल रहे हैं या फिर झूठ बोल रहे हैं। इसका मतलब था कि लूसीफर शार्लेट की बातों में फंस चुका था। यहाँ पे क्लोई लूसीफर के ऊपर गुस्सा हो जाती है। क्लोई लूसीफर से कहती है कि तुम्हें किसने कहा था शार्लेट को बताने के लिए कि उस क्राइम सीन पे सबसे पहले मैं पहुंची थी। लूसीफर ये बात क्लियर करने की कोशिश करता है कि मैंने उसे कुछ नहीं कहा। डैन काफी ज्यादा गुस्से में आ चुका था इस केस को देखते हुए और वो शार्लेट को कहता है कि तुमने खुद का मतलब निकालने के लिए मेरे साथ में रात बिताई। तो शार्लेट कहती है कि इसमें सिर्फ मेरा फायदा नहीं था, तुम खुद भी तो देखो कि तुम्हें क्या क्या मिला। यहाँ पे एमेनाडील अपनी फ्रेंड लिंडा के पास में पहुंचता है और लिंडा को कहता है कि एक दोस्त होने के नाते तुम मेरी बात सुनो, मेज ने पूरी की पूरी कार उड़ा दी। तो लिंडा कहती है कि तुमने उसे झूठ ही क्यों कहा था, तुम अगर उसे झूठ कभी नहीं कहते तो वो हर्ट भी नहीं होती। इससे अच्छा है कि अगर तुम्हें बात सही करनी है तो उससे जाके माफी मांगो। यहाँ पे लक्स पे लूसीफर और जब मेज बात कर रहे थे कि तभी वहाँ पे डैन पहुंचता है। तो लूसीफर डैन से पूछता है कि आखिर तुम यहाँ पे आए क्यों हो? तो डैन कहता है कि जिसने बोरिस को मारा है उस आदमी का पता चल चुका है, वो किसी चाइनीज गैंग का मेंबर है। और अब ये तीनों पहुंच जाते हैं इसी चाइनीज गैंग के मेंबर को ढूंढते हुए चाइनीज गैंग के अड्डे पे, जहाँ पे पूरे रास्ते मेस डैन को छेड़ रही थी, क्योंकि मेस को तो पता था कि डैन पिछली रात शार्लेट के साथ था। इस चीज से परेशान होकर डैन बोलता है कि हाँ हाँ मैं सोया था शार्लेट के साथ में और मेरी ही गलती थी कि मैं इतना ज्यादा ड्रंक था कि मैंने केसेस के बारे में उसे बता दिया, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि मेरे सोने के बाद में वो मेरा फोन भी चेक कर लेगी। ये बात सुन के लूसीफर की बॉडी में जितना भी ब्लड था वो सारा का सारा खौलने लग गया था। लूसीफर कहता है कि तुम शार्लेट के साथ में सोए, और उसके बाद में वो सीधा कूद जाता है डैन के ऊपर। ये दोनों दरवाजा तोड़ के बहुत सारे लोगों के सामने आ गिरते हैं, जिससे कि सारे लोग इन्हें गन पॉइंट पे ले लेते हैं। लेकिन लूसीफर डेविल था जिसे बहुत सारी लैंग्वेजेस आती थी, इसी के कारण वो वहाँ पे उन लोगों से बात करने लगता है और वहाँ के लीडर से बात करके एक डील तय करता है, जिसमें डैन पूछता है कि तुमने क्या डील तय की है। तो लूसीफर बताता है कि बस हम लोगों को एक आदमी से लड़ना है और अगर हम नहीं जीत पाए तो ये हमें मार डालेंगे, और अगर हम जीत गए तो जिसने भी बोरिस को मारा है ये उन लोगों का पता बता देंगे। डैन कहता है कि मैं इस आदमी से तो बिल्कुल नहीं लड़ने वाला, मुझे मेरी जान बहुत प्यारी है। तो लूसीफर कहता है कि मुझे पता है कि तुम हार जाओगे, यहाँ बात तुम्हारी नहीं बल्कि मेस की हो रही है। और इसके बाद हमें मेस की बहुत ही शानदार वाली फाइट दिखाई जाती है, जहाँ पे मेस पाँच मिनट के अंदर ही इस आदमी को हरा देती है। और वादे के मुताबिक इस गैंग के लीडर बोरिस के कातिल के बारे में बताती है कि उस आदमी ने हमारे साथ में चीटिंग की थी, इसी कारण हमने उसे गैंग से बाहर निकाल दिया था, लेकिन हमें पता है कि वो कहाँ है। यहाँ पे क्लोई और उसकी मॉम आपस में बात कर रहे थे कोर्ट रूम के बाहर और तभी शार्लेट आके क्लोई को कहती है कि मुझे तुमसे बात करनी है। इधर लूसीफर और डैन वहाँ पहुँचते हैं जिसने कि बोरिस को मारा था, लेकिन ये जिस जगह पे पहुँचते हैं तो वहाँ पे दो इंसान मरे हुए थे। वो इंसान जो कि चाइनीज़ टीम का बंदा था और दूसरी बोरिस की बॉडी जिसका सर पहले ही पुलिस स्टेशन में पहुँचाया जा चुका था। यानी कि फिर से एक विटनेस और मर चुका था जिसकी इन्फॉर्मेशन क्लोई के मैसेज पे आती है। शार्लेट क्लोई को कहती है कि मुझे पता है कि तुम इस केस में कभी नहीं जीत सकती, लेकिन तुम चाहो तो मैं तुम्हें जिता सकती हूँ। मैं पैरी को बेहोशी का इंजेक्शन दे सकती हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे लिए तभी करूँगी जब तुम लूसीफर के साथ में चीटिंग करोगी, यानी कि तुम बस उसे झूठा साबित कर दो। और अब क्लोई के सामने बहुत बड़ा डिसीज़न था कि या तो वो पेरी की सच्चाई सबके सामने लाके उसे अरेस्ट करवा दे या फिर लूसीफर को झूठा साबित कर दे। अब हियरिंग की बारी थी क्लोई की, लेकिन क्लोई यहाँ पे वही करती है जो कि क्लोई को करना चाहिए था। वो लूसीफर की तारीफों की पुल बाँध देती है। वो कहती है कि लूसीफर ने जो भी कहा वो बिल्कुल सच कहा, मुझे आज से पहले इतना अच्छा पार्टनर कभी नहीं मिला है और ना ही लूसीफर झूठा है। ये बात सुनकर शार्लेट सोचती है कि क्लोई ने तो वैसा कुछ भी नहीं किया जैसा उसे करना चाहिए था, लेकिन इस बात से लूसीफर काफी ज्यादा इफेक्टेड हो चुका था। यानी कि शार्लेट ने लूसीफर को कहा था कि क्लोई क्या तुम्हारे लिए कुछ कर सकती है, तो लूसीफर को अब इस चीज का प्रूफ मिल चुका था कि क्लोई उसके लिए कुछ भी कर सकती है। यहाँ पे इस बयान के बाद में अब वहाँ की जज पैरी को फ्री कर देती है। एमिनाडील मई से माफी मांगने के लिए एक बुके लेके पहुँचता है, लेकिन वहाँ पे वो एक रोती हुई लेडी को देखता है जो कि क्लोई की मॉम थी। क्लोई की मॉम कहती है कि मेज अभी घर पे नहीं है और इसी के साथ में एमिनाडील और क्लोई की मॉम बैठ के बातें करने लगते हैं। तभी वहाँ पे इन दोनों का आई कांटेक्ट होता है और क्लोई की मॉम कहती है कि क्या मैंने तुम्हें पहले कभी देखा है। एमिनाडील को हर एक चीज याद आ चुकी थी और उसके चेहरे के एक्सप्रेशन देख के हम कह सकते हैं कि वो क्लोई की मॉम को पहले से ही जानता था और वो बोलता है कि मैं किसी के भी चेहरे नहीं भूलता हूँ, लेकिन मैं आपको नहीं जानता। यहाँ पे डैन गुस्सा था कि शार्लेट ने इस केस को काफी ज्यादा टेक ओवर कर लिया है और हम देखते हैं कि पेरी आजाद होने के बाद में पार्टी करके लौटा था। तब डैन पेरी को कहता है कि मुझे पता है कि तुमने ही सब लोगों का मर्डर करवाया है, लेकिन रशियन गैंग के जिस आदमी को तुमने मरवाया था ये बात रशियन गैंग को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी। और इसके बाद हम देखते हैं कि रशियन गैंग पूरी की पूरी आके पेरी को अपने साथ में ले जाती है। दूसरी तरफ एमिनाडील पहले से ही अपनी मॉम के ऑफिस में था। जब शार्लेट वहाँ आती है तो एमिनाडील बोलता है कि आज से बहुत सालों पहले मुझे डैड ने एक कपल को ब्लेस करने के लिए अर्थ पे भेजा था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि उसका रिजल्ट ये होने वाला है। यहाँ पे दूसरी तरफ क्लोई लक्स में पहुंची थी लूसीफर से मिलने के लिए। इधर एमिनाडील अपनी मॉम को कहता है कि जिस कपल को मैंने ब्लेस किया था वो और कोई नहीं बल्कि क्लोई की मॉम और डैड थे, यानी कि गॉड ने मेरा इस्तेमाल किया था। ये बात सुनकर शार्लेट के चेहरे पे अलग ही तरीके की खुशी थी। वो बोलती है कि क्लोई हमारे रास्ते का कांटा नहीं है बल्कि हमारी रास्ते की सीढ़ी है, वो ही हमें वापस हेवन तक पहुंचा सकती है और वो ही है जिससे कि तुम्हारी पावर्स भी वापस से लौट सकती है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई आंखों ही आंखों में बातें करने लगते हैं और वो एक दूसरे को काफी देर तक देखने लगते हैं और वो एक दूसरे की काफी ज्यादा नजदीक आ चुके थे। और इसी के साथ यहाँ पे ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो गाइज यहाँ पे सस्पेंस इतना बड़ा है कि आखिर क्लोई कौन है और उसे अर्थ पे किसके लिए भेजा गया था, क्यों भेजा गया था, इन सब का रीजंस हमें आगे पता चलेगा और साथ ही हमें ये भी पता चलेगा कि क्या लूसीफर और क्लोई के बीच में कुछ हो पाया था। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से इन सारे क्वेश्चंस के आंसर के साथ में नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा। Lucifer Season 2 के टेंथ एपिसोड में हमने उस सीन को छोड़ा था जहाँ पे लूसीफर और क्लोई बस एक दूसरे के बहुत नजदीक आने ही वाले थे। तो इसी के साथ हम एपिसोड नंबर 11 की शुरुआत करते हैं, जहाँ पे लूसीफर और क्लोई एक दूसरे के नजदीक थे, लेकिन इन दोनों का मूवमेंट खराब करने के लिए यहाँ पे लिफ्ट का डोर ओपन हो जाता है और वहाँ पे से एक लड़की निकल के आती है, जिसे लूसीफर कहता है कि जाना तुम आज यहाँ पे क्या कर रही हो, मैंने तुम्हें आज नहीं बुलाया। क्लोई जैसे ही उसे देखती है तो खुद को रोक लेती है और कहती है कि मुझे यहाँ से जाना चाहिए। लूसीफर उसे रोकने की कोशिश करता है और कहता है कि हम दोनों के बीच में एक मूवमेंट क्रिएट होने वाला था क्लोई। तो क्लोई कहती है कि अच्छा हुआ ये लड़की आ गई, शायद एक बहुत बड़ी गलती होने से बच चुकी थी। वो जाना नाम की लड़की लूसीफर को आगे अप्रोच करती है, लेकिन लूसीफर उसे आगे बढ़ने से डिनाई कर देता है। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है क्लोई के घर पे, जहाँ पे ट्रिक्सी अब एक नया फूड ट्राई कर रही थी। क्लोई कहती है कि ये तो तुम्हारा फूड नहीं है, ये जरूर तुम्हें मेज ने ला के दिया होगा। और तभी यहाँ पे मेज एक न्यूज़पेपर लेके आती है, जिसके ऊपर न्यूज़ लिखी थी कि पेरी नाम के आदमी की डेथ हो गई है। ये वही आदमी था जो कि लास्ट एपिसोड में किडनैप हुआ था। क्लोई उसे देख के कुछ खास खुश नहीं थी, तो मेज पूछती है कि तुम्हें तो खुश होना चाहिए, तुम्हारे फादर का जिसने मर्डर किया था उसकी भी मौत हो चुकी है। क्लोई कहती है कि मैं उसे जेल में सड़ता हुआ देखना चाहती थी। मेज यहाँ पे बाउल लेती है, उसके अंदर अल्कोहल डालती है और वही फूड खाने लगती है, क्योंकि मेज को तो गुस्सा आ रहा था। उसने इतना अच्छा काम क्लोई के लिए किया, लेकिन क्लोई ने उसे अप्रिशिएट ही नहीं किया। यहाँ पे आगे हम देखते हैं कि शार्लेट अब लूसीफर के पास पहुंचती है, जो कि क्लोई के बारे में कहती है और कहती है कि मैं क्लोई के बारे में पहले गलत सोचा करती थी, लेकिन बेटा तुम्हें उससे बात करनी चाहिए, उससे अच्छी लड़की तुम्हें कभी नहीं मिल सकती। उसने तुम्हारे लिए बहुत सारी चीजें प्रूव की है, तो अब ये तुम्हारा टर्न है कि तुम उसके लिए क्या कर सकते हो। यहाँ पे लूसीफर क्लोई को वापस से मनाने की कोशिश करता है और कहता है कि हम दोनों के बीच में इतना अच्छा मोमेंट होने वाला था। क्लोई कहती है कि ऐसा हम दोनों के बीच कभी कुछ नहीं हो सकता। यहाँ पे जिस क्राइम सीन पे ये दोनों पहुंचे थे और जो बॉडी ये लोग देखते हैं वो थी जेना की, जो कि लास्ट नाइट लूसीफर के घर पे थी। क्लोई कहती है कि तुम सच सच बताओ कि जेना और तुम्हारे बीच क्या हुआ। तो लूसीफर कहता है कि डिटेक्टिव तुम बिल्कुल गलत सोच रही हो, हम दोनों के बीच कुछ नहीं हुआ, वो बस पाँच मिनट के लिए रुकी और चली गई। यहाँ पे हम देखते हैं कि मेज अब पुलिस स्टेशन में पहुंच चुकी थी। वो सोचती है कि शायद डैन उसके साथ में इस चीज का सेलिब्रेशन करेगा कि उन दोनों ने मिलकर पेरी को मार दिया, लेकिन डैन तो मेज के ऊपर उल्टा और ज्यादा भड़क जाता है कि तुम पुलिस स्टेशन में क्या कर रही हो, अगर किसी को पता चल गया कि पेरी को हम दोनों ने मरवाया है तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मेज को फिर से बहुत बुरा लगता है कि डैन ने भी उसके साथ बहुत बुरा बिहेव किया। यहाँ पे क्लोई ने जाना का फोन चेक किया था, जिसमें उन्हें लास्ट टेक्स्ट एक नंबर से मिलते हैं और जिस नंबर से मिलते हैं उस नंबर को ट्रेस करते हुए ये एक बीच पे पहुंच चुके थे। ये लोग एक एंडी नाम के आदमी से मिलते हैं। एंडी कहता है कि जैना की जैसी मैं यहाँ पे हजार लड़कियों से रोज मिलता हूँ और रही बात कल रात की, तो यहाँ की किसी भी लड़की से तुम पूछ सकते हो कि मैं रात में कहाँ था। और इसके बाद में वो लूसीफर और क्लोई को वहीं पे छोड़ के चला जाता है।
यहाँ पे क्लोई के पास में एक कॉल और आता है, यानी कि एक मर्डर और हुआ है। क्लोई कहती है कि चलो ये बात तो अच्छी है कि तुम इसके साथ में तो नहीं सोए होंगे। का ये जवाब तो हमें और ज्यादा चौंका देता है जब लूसीफर कहता है कि अरे राज, ये तुम्हारे साथ में क्या हुआ? दैट मीन्स लूसीफर तो उसके साथ में भी था। यहाँ पे क्लोई कहती है कि मुझे इन दोनों मर्डर के बीच में सिर्फ और सिर्फ तुम ही एक कॉमन इंसान लग रहे हो, क्योंकि तुम ही इन दोनों को जानते हो। तो ऐसा तो नहीं कि तुम्हारी कोई एक्स इतना ज्यादा जल रही हो कि वो तुम्हारे इन लवर्स का मर्डर करने पे उतर आई हो। तो तुम मुझे उन सभी लोगों का नाम बताओ जिनके साथ में तुम पिछले आठ वीक से सोए हो। तो लूसीफर यहाँ पे स्टाइल से कहता है कि डिटेक्टिव, तुम्हें काफी बड़े नोटपैड की जरूरत पड़ेगी। और उसके बाद में हम देखते हैं कि एक से बढ़कर एक लड़कियां पुलिस स्टेशन में खुद की गवाही देने के लिए पहुंच चुकी थी। डैन लूसीफर से कहता है कि क्या तुम इन सारी लड़कियों के साथ में थे? और लूसीफर कहता है कि हाँ, इसमें कोई शक नहीं है। यहाँ पे क्लोई सभी लोगों से इन्वेस्टिगेशन करती है तो सारी लड़कियां लूसीफर की तारीफों के पुल बांधना शुरू कर देती है। तब क्लोई इन लड़कियों से पूछती है कि क्या तुमने किसी का मर्डर किया है? तो ये सारी लड़कियां आंसर देती है कि नहीं, हम लूसीफर के लिए किसी को मार नहीं सकते हैं, वो बस एक रात की बात थी। ये बात सुन के तो लूसीफर हर्ट हो जाता है। उसे लगता है कि सारी लड़कियां उसके साथ इतनी लॉयल नहीं थी कि वो किसी की जान भी ले सकती थी। और इसके बाद में नंबर आता है शार्लेट का। शार्लेट क्लोई को कहती है कि मैं तुम्हारे बारे में बहुत गलत सोचती थी, लेकिन तुम एक बहुत अच्छी लड़की हो और मैं चाहती हूँ कि तुम हमेशा ही उसी के साथ में रहो। यहाँ पे डैन जब शार्लेट को देखता है तो उसके वैसे ही चेहरे के रंग बदल जाते हैं और वो लूसीफर को कहता है कि क्या तुम इसके साथ में थे? तो लूसीफर कहता है डैन से कि मेरा विश्वास करो, हम दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे मेज खुद का दिल हल्का करने के लिए लिंडा के पास पहुंच चुकी थी और मेज सारी बात लिंडा को बताती है। तो लिंडा मेज को कहती है कि कोई भी तुम्हें अप्रिशिएट नहीं करेगा, तुम्हें खुद को ही देखना पड़ेगा और ये कहना पड़ेगा कि यू आर द बेस्ट. ये बात सुन के मेज खुद ही में मोटिवेट हो जाती है और फिर वहाँ से लिंडा को बिना थैंक यू बोले ही चली जाती है। यहाँ पे क्लोई की इन्वेस्टिगेशन अभी खत्म नहीं हुई थी और वो बाकी लड़कियों से पूछती है कि क्या तुमने लक्स के अंदर कुछ ऐसी चीज देखी जो तुम्हें कुछ नॉर्मल नहीं लग रही थी? तो वहाँ पे सभी का जवाब आता है कि एक लड़की ऐसी थी जो हमें रेगुलर घूरे जा रही थी। लूसीफर और क्लोई के पास में इस लड़की का नाम और पता आ चुका था, तो लूसीफर खुश था कि चलो एक लड़की तो ऐसी निकली जो मेरे लिए किसी को मार भी सकती है। इस लड़की का नाम सुकी प्राइस था। जब ये दोनों सुकी प्राइस के घर में पहुंचते हैं तो हम देखते हैं कि हर एक जगह लूसीफर की बहुत सारी पिक्चर्स थी, लूसीफर से रिलेटेड टॉयज थे, लूसीफर के पोस्टर्स थे, लूसीफर के फ्रेम थे और भी बहुत कुछ। सुकी जब वॉशरूम में से बाहर निकलती है तो वो लूसीफर को देख के पागल हो जाती है। वो कहती है कि ओ माय गॉड, तुम मेरी ड्रीम मैन हो। तो क्लोई कहती है कि इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम किसी को मार दो। तो सुकी कहती है कि नहीं नहीं, मैंने किसी को मारा नहीं है। और इसी के साथ क्लोई और लूसीफर पूछते हैं कि हम ऐसे लोगों को ढूंढ रहे हैं जो कि एयर होस्टेस और पायलट है। तो सुकी बताती है कि हाँ, मैं इन लोगों को जानती हूँ। और वो जो पिक्चर क्लोई और लूसीफर को दिखाती है उसमें करीबन तीन लोग थे। क्लोई पूछती है कि ये तीसरा आदमी कौन है और उसी के साथ में उसे ये भी पता चलता है कि जाना और राज आपस में दोस्त थे। ये डिटेल्स पता करने के बाद में ये लोग सुकी को कहते हैं कि शहर छोड़ के मत जाना। यहाँ पे हम देखते हैं कि शार्लेट और एमेनेडील मिले थे जो कि अभी भी हेवन जाने की ही बातें कर रहे थे।
शार्लेट कहती है कि क्लोई की मदद से हम लोग जल्द ही हेवन चले जाएंगे। तो एमेनेडील कहता है कि मॉम ये इतना आसान नहीं होगा। दूसरी तरफ डैन, लूसीफर और क्लोई मिलके पायलट टिम के बारे में पता करते हैं कि वो अमीर लोगों के प्राइवेट जेट्स उड़ाता है और बस इस समय वो टेक ऑफ करने ही वाला है। तभी यहाँ पे अगले सीन में हम देखते हैं कि लूसीफर अपनी ब्यूटीफुल सी विंटेज कार के अंदर जेट के सामने आ जाता है। इसी कारण जेट को भी रुकना पड़ता है। उसमें से निकल के पायलट टिम बाहर आता है। वो कहता है कि मुझे तो लगा कि तुम दोनों मुझे मारने आए हो, लेकिन तुम दोनों तो पुलिस वाले हो। क्लोई पूछती है कि तुम हमें देख के भाग क्यों रहे थे? तो टिम कहता है कि मेरे दो दोस्तों की मौत हो चुकी थी, तो मुझे लगा कि अगला नंबर मेरा है। क्लोई पूछती है कि सच सच बताओ आखिर बात क्या है? तो टिम बताता है कि एक बर्ट नाम का आदमी है जो कि बहुत ही अमीर है। वो हमेशा अपने ड्रग्स के पैकेट हमारे साथ में इधर उधर भिजवाता था। जैना को उसने प्रॉमिस किया था कि अगर वो उसके ड्रग्स के पैकेट को अच्छे से कहीं पहुंचा देगी तो वो उसे बहुत ऐशो आराम की जिंदगी देगा, लेकिन जैना के हाथ से एक पैकेट गुम हो चुका था। इसी कारण वो अब हम सब लोगों के पीछे पड़ चुका है। क्लोई कहती है कि लास्ट फ्लाइट में कौन कौन था? तो टिम कहता है कि लास्ट फ्लाइट में सारे पुराने लोग ही थे और इसी के साथ में एक न्यू फ्लाइट अटेंडेंट भी थी। तो क्लोई समझ जाती है कि शायद बर्ट ने उस फ्लाइट अटेंडेंट को नहीं देखा हो और ना ही उसे जानता हो। पहुंचती है और उसे कहती है कि तुम्हें पता है ना कि अब तुम्हें क्या करना है। मेज सुपर एक्साइटेड थी फ्लाइट अटेंडेंट बनने के लिए। यहाँ पे लूसीफर अपने स्टिंग ऑपरेशन के लिए निकलने ही वाला था कि तभी एमेनेडील पहुंच जाता है। एमेनेडील कहता है कि लूसीफर मुझे तुमसे बात करनी है। तो लूसीफर कहता है कि मुझे तुम्हारी बेतुकी बातें सुनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। एमेनेडील कहता है कि ये बात क्लोई से रिलेटेड है और फिर एमेनेडील भी क्लोई के बारे में तारीफें करने लगता है। यहाँ हम देखते हैं कि एक रेस्टोरेंट के अंदर डैन बैठा था और साथ ही में वैन के अंदर क्लोई और लूसीफर को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। यहाँ पे मेज पहुंचती है एयर होस्टेस की ड्रेस में, जो कि डैन के पास ही जाके बैठ जाती है। तो डैन उसे मना करता है कि तुम दूर जाके बैठो, नहीं तो बर्ट को पता चल जाएगा। लेकिन मेज तो कहाँ चुप होने वाली थी, वो तो डैन से बातों ही बातों के अंदर ये भी उगल देती है कि वो शार्लेट के साथ में सोया था। ये बात सुन के क्लोई अपने कानों से हेडफोन उतारती है और गुस्से में लूसीफर से पूछती है कि ये दोनों क्या बातें कर रहे हैं, क्या ऐसा कोई भी जना बचा है जो शार्लेट के साथ में नहीं सोया हो। लूसीफर खुद की सफाई देते हुए बोलता है कि सच बता रहा हूँ डिटेक्टिव, तुमसे ज्यादा तो मुझे गुस्सा आया था। क्लोई का मूड इतना ज्यादा खराब हो चुका था कि वो लूसीफर को वैन से बाहर जाने के लिए बोल देती है। इतनी ही देर में यहाँ पे एक आदमी पहुंच जाता है जिसे सभी लोग बर्ड समझते हैं। मेज उसे अपने साथ में कमरे में ले जाती है और वो देखती है कि आसपास कोई नहीं है और तभी वो उसे हवा में उठा देती है और वो पूछती है कि तूने ही मारा था ना जाना और राज को। तो वो लड़का बोलता है कि मैं तो बर्ड हूँ ही नहीं, मुझे तो बस पैसे दिए गए थे। ये बात सुनते ही डैन और क्लोई इसी कमरे में पहुंच जाते हैं और पूछते हैं कि तुम बर्ड नहीं हो तो आखिर बर्ड कहाँ पर है। तो वो आदमी कहता है कि वो एक काले कोट पहने हुए आदमी के पीछे गया था, दैट मीन्स वो लूसीफर के पीछे पीछे गया था। यहाँ पे अब हमें रिवील होता है कि बर्ड कौन था और इसी के साथ में वो लूसीफर के ऊपर गन पॉइंट कर देता है। लूसीफर कहता है कि अच्छा तो तुम ही बर्ड हो, इसका मतलब है कि तुम ही वो ड्रग्स इधर उधर हेरा फेरी कर रहे थे, लेकिन तुमने ये अच्छा नहीं किया कि तुमने जना को झूठ बोला, वो तो तुमसे प्यार करती थी।
बर्ट यहाँ पे काफी ज्यादा डरने लगता है और इसी के साथ में लूसीफर बर्ट को अपना डेविल फेस दिखा देता है, क्योंकि वो जाना के मरने से काफी ज्यादा हर्ट था। यहाँ पे बर्ट बहुत बुरी तरीके से रोने लग जाता है। इतनी देर में यहाँ पे डैन और क्लोई भी पहुंच चुके थे। क्लोई सोचती है कि एक ड्रग के पैकेट के कारण बर्ट क्यों किसी को मारने लगेगा भला, जरूर इसके पीछे कोई और ही बात है। यहाँ पे एपिसोड के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि एक चोर के हाथ में पैकेट था और वो रोशनी में से निकलते हुए एक आदमी को कहता है कि मुझे बस यही लगा था कि इसमें ड्रग्स हैं और मैं इसे बेच के बहुत सारे पैसे कमाना चाहता था, मुझे नहीं पता था कि इसके अंदर क्या होगा और वो जो भी चीज थी मेरे ऊपर गिर चुकी है और पता नहीं मुझे क्या हो रहा है। और ये बात कहने के बाद में वो आदमी वहीं पे खुद से मर जाता है और जो दूसरा आदमी रोशनी से निकल के आ रहा था वो उस पैकेट को अपने साथ ले जाता है। अब गाइस हमें ये नहीं पता है कि वो पैकेट क्या था और उसके अंदर जो ट्यूब्स थी वो क्या थी जिसके कारण ये आदमी मर गया था। एपिसोड के लास्ट में हम देखते हैं कि लूसीफर बीच के नजदीक खड़ा था जहां क्लोई आती है। लूसीफर कहता है क्लोई को कि आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी अप्रोच नहीं करूंगा, मैं ये बात समझ चुका हूँ कि मैं तुम्हें डिजर्व ही नहीं करता, तुम एक बहुत ही अच्छी मॉम हो जिसकी फर्स्ट प्रायोरिटी अपनी बेटी है और मैं यहाँ पर ठहरा अय्याश जिसे किसी भी तरह की, की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मैं चाहता हूँ कि तुम्हें एक बहुत ही अच्छा इंसान मिले। क्लोई ये बातें सुन के इतनी ज्यादा इमोशनल हो चुकी थी कि उसे फील होता है कि शायद लूसीफर से ज्यादा समझने वाला उसे और कोई इंसान नहीं मिलने वाला है। और इसी के बाद में वो लूसीफर को किस कर देती है। और गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। गाइज Lucifer Season 2 के इलेवेंथ एपिसोड में हमने लूसीफर और क्लोई की क्लोजनेस देखी थी और उसी के बाद ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो गया था। इससे पहले वाले एपिसोड्स में हमने बहुत सारी चीजें और भी देखी हैं जिनका सस्पेंस अभी भी डिस्क्लोज नहीं हुआ है। इसी के साथ गाइस एपिसोड नंबर 12 की स्टार्टिंग करते हैं जहां पे हमें लूसीफर और क्लोई के क्लोजेस्ट मोमेंट दिखाए जाते हैं। क्लोई वहां पे लूसीफर के हॉर्न देखती है और उसके बाद में भी कंटिन्यू करती है और उसके एक मोमेंट बाद में हम देखते हैं कि क्लोई की आंखें खुल जाती है। गाइस ये सब कुछ एक सपना था जो कि मेज अपनी आंखों के सामने बैठ के देख रही थी। मेज क्लोई से पूछती है कि तुम्हें तो कंटिन्यू करना चाहिए, तुम बड़ा अच्छा कर रही थी सपने में। तो क्लोई कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मेज कहती है कि तुम्हें अब थोड़ा रिलैक्स रहना चाहिए, तुम थोड़ा चिल भी किया करो क्लोई। यहाँ पे अपने थेरेपी सेशन के अंदर लूसीफर लिंडा को बताता है कि कल क्लोई और मैंने किस किया था, तो इसका मतलब क्या हो सकता है। तो लिंडा अभी भी लूसीफर को खुद की सच्चाई बताने के लिए ही कहती है कि तुम्हें उसे अपनी सच्चाई जरूर बतानी चाहिए। यहाँ पे जब से मेज ने क्लोई को कहा था कि तुम्हें थोड़ा रिलैक्स और चिल रहना चाहिए, तब से वो लूसीफर के साथ में कुछ ऊटपटांग सी बात कर रही थी। उसके जेस्चर लूसीफर को भी कंफ्यूज कर देते हैं कि क्लोई तो ऐसी कभी भी नहीं थी, तो फिर ये ऐसी चीजें क्यों कर रही है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई क्राइम सीन पे पहुंचते हैं जहाँ पे एला बताती है कि ये रिक नाम का लड़का है जो कि मेलबू यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। उस जगह को देख के लूसीफर कहता है कि जरूर इसने ओवर ड्रिंक की होगी, इसी कारण मर गया होगा। तो एला बताती है कि इसने ओवर ड्रिंक नहीं की है बल्कि इसे जहर दिया गया है और ये जहर इतना स्ट्रॉन्ग है कि इसकी बॉडी अंदर से भी गल रही है। यहाँ पे क्लोई उस विटनेस से पूछती है जिसने रिक की बॉडी को सबसे पहले देखा था। वो लड़का बताता है कि रिक बिल्कुल नॉर्मल बिहेव कर रहा था, लेकिन तभी लूसीफर पूछता है कि क्या तुम लोगों की कल की पार्टी कुछ ज्यादा ही शानदार थी या यहाँ पर तुमने कुछ और चीज भी नोटिस की। तो वो लड़का बताता है कि यहाँ पे कल जॉनी आया।
आया था। तो लूसीफर कहता है कि जॉनी तो बहुत बड़ा सेलिब्रिटी है और वो यहाँ क्यों आया होगा। और तभी हम लोग देखते हैं कि जॉनी के हाथ में एक बहुत बड़ा चाकू था और वो क्लोई और लूसीफर के पीछे ही खड़ा था। जॉनी पूछता है कि क्या वो लड़का ठीक है, उसे कुछ हुआ तो नहीं ना। इसके बाद जॉनी कहता है कि मुझे कल एक वीडियो मिला है। यहाँ पे लूसीफर, क्लोई और जॉनी वही वीडियो देख रहे थे जो कि जॉनी की पर्सनल मेल आईडी पे आया था। इसके अंदर एक मास्क पहना प्रोफेसर बैठा था जो कि जॉनी को एक इंस्ट्रक्शन देता है। वो बोलता है कि या तो तुम अपना चेहरा काट लो या फिर इस रिक नाम के लड़के को मार डालो। जॉनी कहता है कि मैं अब इस सिचुएशन में क्या कर पाता, आप लोग मुझे खुद बताइए। लूसीफर को समझ में आता है कि ऐसी बुरी हरकत तो कोई वही इंसान कर सकता है जिसे लोगों के ऊपर गुस्सा हो और वो लोगों से जलता हो। लूसीफर ये बातें अपने दिमाग में लेके वहाँ से चला जाता है। यहाँ पे लूसीफर का पहला शक अपनी मॉम शार्लेट पे जाता है। इसी कारण वो शार्लेट से पूछता है कि अब आपने क्या किया है, अगर मैंने क्लोई को किस किया है तो इससे आपको क्या प्रॉब्लम है। तो शार्लेट वहाँ पे अपनी खुशी जाहिर करती है। वो बोलती है कि बच्चों मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ। इस मोमेंट पे यहाँ पे डैन भी आता है केस के बारे में डिस्कस करने के लिए, लेकिन डैन का जब भी शार्लेट से आमना सामना होता है तो डैन लूसीफर से आंखें नहीं मिला पाता है। यहाँ हम देखते हैं कि जॉनी को जिस मेल आईडी से वीडियो आया था उसे ट्रैक कर लिया गया था, जो कि एक लाइब्रेरी को मैप कर रहा था। यहाँ लूसीफर और क्लोई एक लाइब्रेरी में पहुंचते हैं जहाँ पे क्लोई अभी भी चिलिंग मूड में ही थी और लूसीफर को बताती है कि क्या तुमने कभी लाइब्रेरी में ट्राई किया है। तो लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुम आखिर आज खा के क्या आई हो, और रही बात लाइब्रेरी की तो जरूर मैंने तो ये ट्राई किया है। यहाँ पे ये दोनों एक मैथ्यू नाम के लड़के से आके मिलते हैं। हालांकि ये एक एम्बेरस मोमेंट था, लेकिन कुछ देर बाद में क्लोई और लूसीफर मैथ्यू नाम के लड़के से पूछते हैं कि तुमने रिक को क्या मारा, उससे तुम्हारी क्या दुश्मनी है और तुम इस मेल आईडी का यूज क्यों करते हो। तो वो लड़का बताता है कि मैं उस मेल आईडी को बहुत कम यूज करता हूँ जब मुझे कोई पर्सनल काम हो, और रही बात किसी की मौत की तो मैं तो कल क्लास में था, मैंने किसी को भी कोई मेल नहीं किया है। वो अपनी मेल आईडी ओपन करके दिखाता है और उस लड़के को दिखता है कि एक घंटे पहले एक मेल और शेयर किया गया है। लूसीफर और क्लोई उस मेल को देखते हैं जिसमें एक वीडियो था उसी मास्क पहने प्रोफेसर का, जो कि बताता है डॉक्टर स्कॉट के बारे में। वो कहता है कि डॉक्टर स्कॉट अगर तुम अपना हाथ नहीं काटोगी तो ये एशली नाम की लड़की जल्द ही मर जाएगी। यहाँ पे क्लोई कहती है कि डॉक्टर स्कॉट इस शहर की बहुत जानी मानी सर्जन है जिसने कई लोगों की जान बचाई है। ये लोग डैन को डॉक्टर स्कॉट के पास भेज देते हैं और लूसीफर और क्लोई पहुंच जाते हैं एशली नाम की लड़की को ढूंढने के लिए। यहाँ हम देखते हैं कि इन दोनों को एक टीनेज पार्टी के अंदर जाना था जहाँ पे हर जगह डांस, म्यूजिक और ड्रिंक था। इधर दूसरी तरफ डैन से डॉक्टर स्कॉट पूछती है कि अगर तुम्हारे सामने ऐसी सिचुएशन आती तो तुम क्या करते। दूसरी तरफ क्लोई और लूसीफर एशली को ढूंढने लगते हैं। यहाँ सीन शिफ्ट होता है लिंडा के ऑफिस में जहाँ शार्लेट पहुंची थी। शार्लेट लिंडा को कहती है कि मुझे तुमसे एक फेवर लेना है, मैं तुम्हें बस एक ऐसी बात बताऊंगी जो कि तुम्हें लूसीफर तक पहुंचानी है। तो लिंडा कहती है कि अगर ये कोई बैड न्यूज है तो तुम इसे खुद जाके बताओ, मैं अपने क्लाइंट के साथ ऐसा कुछ नहीं कर सकती। तो शार्लेट को समझ में आता है कि मुझे एक ऐसी पागल इंसान की जरूरत है जो कि लूसीफर के क्लोज है। यहाँ पे डैन डॉक्टर स्कॉट के साथ में था और वो यही इन्फॉर्मेशन पुलिस स्टेशन भी देता है कि डॉक्टर स्कॉट बिल्कुल ठीक है मेरे साथ में, लेकिन तभी डैन को कुछ आवाजें आने लगती है। डैन जब किचन की तरफ भागता है तो अपने सामने डॉक्टर स्कॉट को देखता है जो कि अपना हाथ बेसिन के अंदर डाली हुई थी। वो कहती है कि मुझे उस बच्ची को बचाना पड़ेगा और उसके बाद में वो अपना हाथ बेसिन में डाल देती है, जिसके कारण डॉक्टर स्कॉट का पूरा हाथ कट जाता है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई भी पहुंच चुके थे, जहाँ पे लूसीफर डॉक्टर स्कॉट को कहता है कि आपको इतनी बड़ी बेवकूफी करने की क्या जरूरत थी, हम ये चीज संभाल भी तो सकते थे, हम उस लड़की को बचा लेते। तो क्लोई कहती है कि इन्होंने अपना हाथ गवाया है और ऊपर से तुम उन्हें इतना उल्टा सीधा कह रहे हो। और तभी वादे के मुताबिक प्रोफेसर ने यहाँ एंटीडोट को पार्सल कर दिया था। क्लोई कहती है कि हमें जल्दी से इसका टेस्ट करना पड़ेगा और एशली के पास भेजना पड़ेगा। यहाँ पे डैन और एला आपस में बात करते हैं कि किलर बहुत ज्यादा स्मार्ट है, उसने जितने भी जहर दिए हैं वो सारे डिजाइनर पॉइजन है, इसी कारण उनके एंटीडोट भी सारे डिफरेंट है। हो ना हो ये प्रोफेसर बहुत स्मार्ट है जिसके पास और भी ज्यादा पॉइजन हो सकते हैं। इसके बाद में एला कहती है कि मैंने अपने बाकी दोस्तों से भी पूछा था कि अगर तुम लोगों को इससे रिलेटेड कोई सिम्टम मिले तो मुझे जरूर बताना। आज से कुछ समय पहले एक एयरपोर्ट के बेसमेंट के अंदर हमें एक बॉडी मिली थी। गाइज ये बॉडी वही थी जो कि पिछले सीजन के लास्ट सीन के अंदर थी। डैन जैसे ही उसकी फोटो देखता है तो उसे क्लिक होता है कि ये तो एंडी है जो कि पिछले सीजन की स्टार्टिंग में हमने एक अमीर आदमी देखा था। वो कहता है कि पिछली बार हम लोगों ने जो केस सॉल्व किया था उसमें बर्ट नाम के आदमी का एक इम्पोर्टेंट पैकेज गुम हो चुका था जिसे सब लोग ढूंढ रहे थे, कहीं वो इम्पोर्टेंट पैकेज यही तो नहीं है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई अभी भी एशली को ढूंढ रहे थे, जहाँ पे कुछ लड़कियां लूसीफर को एक डेयर देती है ड्रिंक पीने का और उसके बाद में ही एशली का पता बताती है। क्लोई यहाँ पे गुस्से में आती है और लूसीफर को कहती है कि आखिर तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो। तो लूसीफर कहता है कि मैं अपना काम ही कर रहा हूँ, एशली बस वॉशरूम में है। क्लोई यहाँ पे वॉशरूम का दरवाजा खटखटाती है और वो दोनों जैसे ही वॉशरूम को खोलते हैं तो देखते हैं कि एशली के नाक से ब्लड बहता ही जा रहा था। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई एशली से आके मिलते हैं और पूछते हैं कि तुम्हारा कल का दिन कैसा रहा था। तो एशली बताती है कि कल का दिन बिल्कुल नॉर्मल डेज के जैसा ही था, लेकिन मेरा हाथ दर्द कर रहा था, इसी कारण मैं जिम नहीं गई थी। तो क्लोई पूछती है कि तुम्हारा हाथ क्यों दर्द कर रहा था। तो एशली कहती है कि हाँ ये बात तो मुझे भी नहीं पता। और इसके बाद वो कहती है कि मैंने एक फ्लू का इंजेक्शन लगाया था। क्लोई कहती है कि रिक की भी जब मौत हुई थी उससे कुछ टाइम पहले उसे भी एक फ्लू का इंजेक्शन लगा था और अब ये फ्लू का इंजेक्शन यूनिवर्सिटी हेल्थ केयर के अंदर लग रहा था। यहाँ पे डैन डिटेल्स निकाल चुका था। वो क्लोई और लूसीफर को बताता है कि आज से काफी समय पहले मेल्बो यूनिवर्सिटी का एक प्रोफेसर था जो कि कार एक्सीडेंट के अंदर से भाग गया था। तो लूसीफर कहता है कि वो अपनी जान बचा के भागा होगा। तो डैन कहता है कि वो अपनी जान बचा के नहीं बल्कि अपने चार साल की एक थीसिस को बचाने के लिए भाग गया था, इसी कारण उसने कार में बैठे बच्चे को भी नहीं बचाया। अब लूसीफर और क्लोई को समझ आ चुका था कि ये एक पागल प्रोफेसर है। लूसीफर कहता है कि हमें इसे प्रवोक करना चाहिए, हो सकता है कि इसी गुस्से में आके वो कुछ रिएक्शन दे। क्लोई यहाँ पे एक गालियों से भरा मेल इसी प्रोफेसर को भेज देती है।
सामने से एक लिंक आता है जहाँ पे इस डॉक्टर ने एक वीडियो चैट का लिंक दिया था। वो प्रोफेसर कहता है कि अच्छा हुआ जो तुम लोगों ने मुझे ढूंढ लिया है, लेकिन इस बार मैं अपना एक्सपेरिमेंट फेल नहीं होने दूंगा। मैं तुम लोगों को यही बताना चाहता हूँ कि हर इंसान खुद की ही हेल्प करता है। डॉक्टर स्कॉट के आसपास तुम लोग थे, नहीं तो वो उस लड़की की जान कभी भी नहीं बचाती। इसी के साथ वो डॉक्टर बताता है कि मेरे न्यू एक्सपेरिमेंट के लिए मैं बिल्कुल रेडी हूँ। ये एक नामी गिरामी एथलीट है, अगर इसने अपना पैर साठ मिनट में नहीं काटा तो इसके पास में बैठा हुआ लड़का इस पॉइजन के कारण मर जाएगा, लेकिन अगर ये एथलीट अपना पैर काट लेता है तो मैं इसे एंटीडोट दे दूंगा। यहाँ हम दूसरी तरफ देखते हैं कि शार्लेट ने मेस को मिलने के लिए बुलाया था। शार्लेट मेस को बताती है कि मुझे तुमसे इम्पोर्टेंट बात करनी है क्लोई से रिलेटेड। मेस शार्लेट की कोई बात नहीं मानती है, जबकि शार्लेट बता चुकी थी कि क्लोई का इस अर्थ पे जन्म लेना कोई मामूली बात नहीं है, बल्कि उसे गॉड ने ही बनाया है और यहाँ पे लूसीफर के लिए ही भेजा है। तो मेस शार्लेट का मजाक उड़ाने लगती है। तब शार्लेट मेस को कहती है कि तुम खुद सोच के देखो कि क्लोई के आसपास रहने से क्यों लूसीफर कमजोर पड़ जाता है। ये बात मेस को सोचने पे मजबूर कर देती है। यहाँ दूसरी तरफ एला एक न्यूज लेके आती है। वो बताती है कि जब एंडी की एयरपोर्ट पे मौत हुई थी तो वहाँ पे इस प्रोफेसर को भी देखा गया था। हालांकि अब तो एंडी भी मर चुका है और ये वीडियो भी काफी टाइम पुरानी है, तो इससे अब कोई फायदा तो नहीं हो सकता। तब क्लोई कहती है कि जरा इस आईडी कार्ड पे जूम करो और इन्हें पता चलता है कि ये आईडी कार्ड एक दूसरी यूनिवर्सिटी की है जिसका कैंपस कंस्ट्रक्शन होने के कारण अभी बंद पड़ा है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई इसी कैंपस में पहुंच चुके थे। तो प्रोफेसर इन दोनों को देख के कहता है कि मुझे पता है कि तुम दोनों मुझ तक जरूर पहुंचोगे। क्लोई वहाँ डोर के ऊपर शूट करती है। तब प्रोफेसर कहता है कि ये बुलेट प्रूफ है, तो तुम जरा संभल के शूट करो, कहीं ये गोली तुम्हें ही ना लग जाए। वो प्रोफेसर वहाँ दो ट्यूब्स दिखाता है। वो बताता है कि एक ट्यूब के अंदर एंटीडोट है और दूसरी के अंदर है जहरीली गैसेस। अगर तुम लोग अंदर आए तो तुम दम घुटने के कारण मर जाओगे, लेकिन अगर तुम लोग अंदर नहीं आए तो उस लड़की को कोई एंटीडोट नहीं दे पाएगा। और इसी के बाद प्रोफेसर मास्क लगा के वो जहरीली कैप्सूल वहीं पे तोड़ के भाग जाता है। क्लोई उस दरवाजे पे फिर से शूट करने लगती है। लूसीफर कहता है कि मुझ पे विश्वास करो क्लोई, तुम बस उस प्रोफेसर को पकड़ो, मैं इसे बचा लूंगा। इधर ये प्रोफेसर कैंपस छोड़ के भागने लगता है। क्लोई लूसीफर का विश्वास करके वहाँ से उस प्रोफेसर के पीछे काफी दूर तक भागने लगती है। लूसीफर अपना हाथ काट काट के चेक कर रहा था कि उसमें से अभी भी ब्लड निकल रहा है या नहीं। एक समय ऐसा आता है जब लूसीफर का ब्लड निकलना बंद हो जाता है। दैट मीन्स क्लोई उससे काफी दूर थी और अब लूसीफर अंदर पहुंच चुका था दोनों जनों की जान बचाने के लिए। यहाँ दूसरी तरफ क्लोई ने भी प्रोफेसर को पकड़ लिया था। प्रोफेसर क्लोई को कहता है कि मैं किसी की भी जान नहीं लेना चाहता था, लेकिन सभी लोगों ने मुझे गलत समझा। मैंने जितने भी वेनम बनाए हैं उन सभी के एंटीडोट यूनिक है और उन सब के यूनिक कोड सिर्फ और सिर्फ मेरे दिमाग में है। तुम्हें ये चीज अभी नहीं पता चलेगी, बल्कि ये चीज तुम्हें काफी बाद में पता चलेगी। और इसी के साथ वो प्रोफेसर क्लोई के सामने ही अपना गला काट के जान दे देता है। क्लोई यहाँ पे भागती हुई आती है और उन दोनों लड़कों से पूछती है कि क्या तुम दोनों ठीक हो और लूसीफर कहाँ है। लूसीफर जब वहाँ से निकल के आता है तो क्लोई उसे सीधा गले से लगा लेती है और उसे बिल्कुल सेफ देख के काफी खुश हो जाती है। यहाँ सीन शिफ्ट होता है शार्लेट और मेस पे।
जहाँ मेज ने लूसीफर को बुलाया था। लूसीफर कहता है कि मैं आज बहुत ज्यादा खुश हूँ और ऐसा कोई भी रीजन नहीं हो सकता जिससे मैं परेशान हो जाऊँ। मेज अपना माइंड बदल लेती है और वो शार्लेट को कहती है कि मुझे अब तुमसे कोई बात नहीं करनी और वो लूसीफर को यहाँ से ले जाने लगती है। तो शार्लेट कहती है कि आज इसे बताना ही पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए। इसी आर्गुमेंट के बीच में लूसीफर वहाँ जो पिक्चर्स लग रखी थी इसमें से एक पिक्चर देख लेता है जिसमें थे एमेनेडील और क्लोई की मॉम। लूसीफर पूछता है कि ये क्या है और इसका मतलब क्या है। तब शार्लेट लूसीफर को सब कुछ बता देती है कि आज से कई सालों पहले एमेनेडील जिस कपल को ब्लेस करने के लिए आया था वो क्लोई के पेरेंट्स थे और क्लोई को तुम्हारे फादर ने बनाया है। तो लूसीफर कहता है कि इसका मतलब है कि अब तक जो भी हुआ है वो सब कुछ झूठ है। और इसके बाद में लूसीफर बहुत बुरी तरीके से टूट चुका था क्योंकि ये सब कुछ तो एक प्लानिंग ही थी। इसी कारण लूसीफर गुस्से में निकलता हुआ पहुंचता है क्लोई के घर पे क्लोई से पूछने के लिए कि क्या तुम्हें सब कुछ पहले से ही पता था। तो हम जब क्लोई का फेस मिरर के अंदर देखते हैं तो हम देखते हैं कि क्लोई काफी ज्यादा ब्लीड कर रही थी और क्लोई कहती है कि देखो ना ये खून रुक ही नहीं रहा है। लूसीफर को कुछ समझ में नहीं आता है कि आखिर क्लोई के साथ में ये क्या हो चुका था। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। पहला सस्पेंस कि जब लूसीफर को पता चल चुका है कि क्लोई आखिर कौन है तो लूसीफर अब इस पे क्या बिहेव करेगा, और दूसरा बड़ा सस्पेंस कि क्लोई के ऊपर आखिर इस वेनम ने कैसे अटैक किया और इसका एंटीडोट तो उसे मिल भी नहीं पाएगा क्योंकि प्रोफेसर ने तो खुद की जान ले ली थी। तो अब क्लोई के साथ में क्या होता है ये तो गाइस हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही पता चलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं बहुत ही जल्द आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा। लूसीफर सीजन के पहले एपिसोड्स में हमने देखा था कि कैसे लूसीफर ने अपने भाई एस्रियल को मारा था। इसी के साथ क्लोई का एक सीक्रेट और साथ ही साथ लूसीफर और क्लोई की क्लोजनेस, इन बहुत सारी चीजों के साथ हमने जो लास्ट एपिसोड खत्म किया था उसके अंदर लूसीफर क्लोई के पास जाने वाला था, जहां पे हमने देखा था कि क्लोई खुद इन्फेक्टेड हो चुकी थी। गाइस आप लोगों को ये एपिसोड एक्सप्लेन करने से ज्यादा मैं एक्साइटेड हूँ ये एपिसोड आपको बताने के लिए। अगर अब तक का मैं अपना बेस्ट एपिसोड बताऊं तो उन्हीं में से एक एपिसोड ये भी है जिसके अंदर बहुत सारा सस्पेंस, इमोशन और ड्रामा है। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं इस एपिसोड की स्टार्टिंग करती हूँ, जहाँ पे हम देखते हैं कि लूसीफर अब क्लोई को अपने साथ में हॉस्पिटल लेके जा रहा था, जहाँ पे क्लोई उसे बताती है कि उसने मुझे कब इन्फेक्टेड किया हो। लूसीफर पूछता है कि तुम उसके साथ में कितनी देर थी, तो क्लोई कहती है कि मेरे साथ उसकी बस थोड़ी बहुत हाथापाई हुई थी और शायद उसी टाइम उसने मुझे इंजेक्शन लगाया हो। क्लोई इसी टाइम पे अपनी बैग देखती है जहाँ पे उसे इंजेक्शन लगा हुआ दिखाई देता है। क्लोई कहती है कि किसी के पास में भी एंटीडोट नहीं है, तो अगर हम हॉस्पिटल गए तो कुछ नहीं हो पाएगा। हो सकता है कि जो सामान प्रोफेसर की लैब से हमें मिला था क्या पता उसी में हमें एंटीडोट मिल जाए। इसी कारण ये लोग अब पहुंच जाते हैं पुलिस स्टेशन, जहाँ पे ये आधी रात में एला को भी बुला लेते हैं। एला से लूसीफर और क्लोई पूछते हैं कि तुम्हें प्रोफेसर के सामानों में से क्या क्या मिले थे, क्या तुम्हें कोई और पॉइजन मिला था और क्या इसी के साथ कोई एंटीडोट भी मिला था। तो एला बताती है कि मुझे खाली इंजेक्शन मिला था जिसमें थोड़ा बहुत पॉइजन था, लेकिन अभी तक किसी हॉस्पिटल से किसी के इन्फेक्टेड होने की इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। इसी के साथ मुझे एक एंटीडोट भी मिला है, लेकिन उसके अंदर अब कुछ भी नहीं बचा है। क्लोई फिर से एक बार कोशिश करती है कि शायद सामानों के अंदर उसे एंटीडोट मिल जाए। वहीं पे अब लूसीफर ने एमेनेडील को बुलाया था। लूसीफर एमेनेडील को एक खाली कमरे में लेके जाता है, जहाँ पे लूसीफर सीधा एमिनेडील को गले से उठा लेता है और पूछता है कि तुमने मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है, तुम सब लोग मेरे रास्ते का कांटा बनना चाहते हो। एमिनेडील बोलता है कि लूसीफर, ये सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं बल्कि मेरे साथ में भी हुआ है, गॉड ने मुझे सिर्फ एक प्यादा बनाया था। लूसीफर पूछता है कि क्या तुम्हें इस बारे में पहले से पता था? तो एमिनेडील साफ मना कर देता है कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता था। तब लूसीफर एमिनेडील से पूछता है कि क्या क्लोई को इस बारे में पता था? तो एमिनेडील बोलता है कि उसे भी कुछ नहीं पता है। लूसीफर कहता है कि क्या ये गॉड की ही चाल है उसे पॉइजन देना? तो एमिनेडील तो इस बात को जानता ही नहीं था। इसी कारण लूसीफर कहता है कि तुम हमारी कोई हेल्प नहीं कर सकते हो। यहाँ पे क्लोई को पता चलता है कि जिसने इस पॉइजन की डीलिंग करवाई थी वो बर्ट था। इसी कारण लूसीफर अब बर्ट के पास पहुंच जाता है। गाइस, हम सभी लोगों ने देखा कि बर्ट वही आदमी था जिसे लास्ट एपिसोड के अंदर लूसीफर ने अपना डेविल फेस दिखाया था। बर्ट क्लोई को नहीं जानता था, इसी कारण क्लोई बर्ट से मिलने पहुंचती है, लेकिन क्लोई की तबीयत खराब होने के कारण उसके नाक में से ब्लीडिंग होने लगती है। क्लोई बर्ट को एक किक लगाती है और उसे सीधा कमरे में बंद कर देती है। वहाँ लूसीफर उसका वेलकम करने के लिए पहले से ही बैठा था। लूसीफर क्लोई को बाहर निकलने के बाद कहता है कि मैंने अपने हाथ पैर बिल्कुल यूज नहीं किए, लेकिन ये सच बोल रहा है कि इसे कुछ भी नहीं पता है और इस डीलिंग के बाद में एक डेव नाम के आदमी के बारे में इसने बताया है, शायद इसके आगे उसे ही पता हो। यहाँ पे डैन और लूसीफर के बीच में आर्ग्यूमेंट्स होने लगते हैं, जहाँ पे क्लोई कहती है कि मैं तुम लोगों की बातें सुन सकती हूँ। क्लोई लूसीफर को कहती है कि क्या मुझे ट्रिक्सी देख के डर तो नहीं जाएगी ना? तो लूसीफर कहता है कि क्लोई तुम बिल्कुल एंजल लग रही हो। इसी के साथ अब डैन और लूसीफर पहुंच जाते हैं डेव नाम के आदमी से मिलने के लिए, जो कि एक पेंटर था। डैन ने पहले ही लूसीफर से प्रॉमिस ले लिया था कि तुम यहाँ पे कोई झगड़ा नहीं करोगे, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन जब डैन डेव से पूछता है कि क्या तुम हमें एंटीडोट के बारे में कुछ बताओगे क्योंकि मेरी एक्स वाइफ से रिलेटेड है, तो डेव क्लोई के लिए कुछ बुरा बोलता है और कहता है कि अगर मेरी कोई एक्स वाइफ होती तो इससे अच्छा होता कि वो मर ही जाती। ये बात सुन के तो किसी को भी बहुत गुस्सा आ जाएगा और डैन सीधा एक पंच मिला के डेव के मुंह पे दे देता है। इसके बाद सारे लोग यहाँ पे डैन और लूसीफर को अरेस्ट कर लेते हैं, जिसके बाद में डैन की खूब पिटाई होती है, लेकिन लूसीफर फिर भी कुछ नहीं करता। अब जब लूसीफर के पिटने का नंबर था तो लूसीफर कहता है कि क्या मुझे भी पिटना पड़ेगा, और उसके बाद में वो अपने हैंडकफ्स खोल देता है। डैन कहता है कि लूसीफर अगर तुम ये चीज पहले से ही कर सकते थे तो मुझे इतनी देर पिटने क्यों दिया? तो लूसीफर कहता है कि डैन मैंने तो तुमसे प्रॉमिस किया था कि मैं कुछ नहीं करूंगा, पर फॉर्म में आ चुका था, जो कि डैन के भी हैंडकफ खोल देता है और डेव जब वहाँ पे पहुंचता है तो उसे बहुत बुरी तरीके से डराता है और फिर कहता है कि बताओ तुम्हारे दिल की ख्वाहिश क्या है। लेकिन डेव सिर्फ यही बोलता है कि बस मेरी कोई पेंटिंग्स खरीद ले। यहाँ पे लूसीफर और डैन के जाने से पहले डेव इन्हें एक बुकलेट देता है जिसके अंदर सिर्फ इंग्रेडिएंट्स लिखे थे, ना कि कोई फॉर्मूला। डेव बताता है कि ये सारे फॉर्मूला प्रोफेसर के दिमाग में थे जिसे वो किसी को भी नहीं बताते थे। यहाँ शार्लेट आती है लूसीफर के पास में, जहाँ लूसीफर शार्लेट से कहता है कि मैं डिटेक्टिव के सामने नहीं जा सकता क्योंकि उसके पास बहुत कम समय बचा है और आपको पता है कि मैं झूठ नहीं बोलता। तो शार्लेट लूसीफर को यहाँ तसल्ली देती है और बोलती है कि क्लोई के साथ जिसने भी बहुत बुरा किया है वो अभी हेल के अंदर होगा, तो उसे उसकी सही जगह मिल चुकी है। इस बात से लूसीफर को बहुत बड़ा आइडिया मिल चुका था और फिर लूसीफर कहता है कि मैं ये कर सकता हूँ।
मैं हेल जाऊंगा, बस इसके लिए मुझे मरना पड़ेगा और आज का दिन मरने के लिए बहुत अच्छा है। तो गाइज अब आप ये सोचिए कि लूसीफर इस एपिसोड के अंदर आगे मरने वाला है। यहाँ लूसीफर लक्स के अंदर मीटिंग बुलाता है जहाँ पे एमेनेडील, शार्लेट और मेस बैठे थे। शार्लेट लूसीफर को हेल जाने से मना कर देती है। मेस कहती है कि मुझे शार्लेट की बातों पे बिल्कुल भरोसा नहीं है, लेकिन इस बार मैं भी तुम्हारी कोई हेल्प नहीं करूंगी। वहाँ पे एक इंसान भी बैठी थी जो कि डेविल और एंजल की बातें सुन रही थी। ये इंसान लिंडा थी जिसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। शार्लेट वहाँ से जाने लगती है और बोलती है कि मैं तुम्हें इसमें कभी सपोर्ट नहीं करूंगी। वो बाकी लोगों को भी बुलाती है, लेकिन एमेनेडील और मेज वहीं रुक जाते हैं और लिंडा कहते हैं कि मेरे लिए क्लोई की जान बहुत जरूरी है, इसलिए मैं भी लूसीफर की हेल्प करूंगी। यहाँ पे लूसीफर डैन को कहता है कि तुम बस इंग्रेडिएंट इकट्ठे करो, बाकी काम मैं कर लूंगा। यहाँ पे लूसीफर को हेल्प पहुंचाने की पूरी तरीके से तैयारी हो चुकी थी। हालांकि लिंडा को मेडिकल नॉलेज बहुत कम थी, लेकिन फिर भी वो ये करने के लिए तैयार हो चुकी थी। यहाँ पे लूसीफर एमेनेडील को कहता है कि भाई तुम यहीं रहना, कुछ भी हो जाए बस क्लोई को इस कमरे से बाहर मत निकलने देना, क्योंकि वो मुझसे जितना दूर होगी मैं उतनी ही जल्दी मर पाऊंगा। एमेनेडील लूसीफर को कहता है कि क्या तुम्हें मुझ पे बिलीव है? तो लूसीफर कहता है कि आखिर तुम मेरे भाई हो, तुम ये कर सकते हो। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर डैन और एला को सारे इंग्रेडिएंट इकट्ठे करने थे एंटीडोट बनाने के लिए, लेकिन अभी भी एक इंग्रेडिएंट ऐसा था जो कि सारे इलीगल सोर्स को देखने के बाद में भी नहीं मिल रहा था। इधर लिंडा लूसीफर को बताती है कि अगर तुम मर गए तो तुम्हारे पास जिंदा होने के लिए सिर्फ साठ सेकंड बाकी है, हम तुम्हें इलेक्ट्रिक शॉक देंगे और तुम्हें बस जल्दी आना है। तो लूसीफर कहता है कि मैं इतना जल्दी काम कैसे करूंगा? तो मेस कहती है कि हेल के अंदर समय बहुत धीरे चलता है। लिंडा बताती है कि ह्यूमन ब्रेन मरने के बाद सिर्फ तीन मिनट तक ही जिंदा रहता है, तो तुम्हें जल्दी वापस आना पड़ेगा। अब यहाँ पे लिंडा और मेस दोनों ही सोच रहे थे कि हम तो इसे मार नहीं पाएंगे। इतनी देर में डेविल खुद अपने हाथ में इलेक्ट्रिक शॉक लेता है और खुद को ही वो मार देता है। यहाँ ये दोनों ही शॉक में थे कि सच में लूसीफर मर गया और अब लूसीफर हेल में पहुंच चुका था। ट्रिक्सी अपनी मॉम के पास में पहुंचती है जहाँ पे वो एमेनेडील को देखती है। एमेनेडील बताता है कि मैं लूसीफर का भाई हूँ जो कि तुम्हारी मॉम की हेल्प करने के लिए आया हूँ। ट्रिक्सी कहती है कि आप तो एक गार्डियन एंजल के जैसे हैं और इसके बाद में वो छोटी बच्ची एमेनेडील को हक कर लेती है। अब अपने घर पे पहुंच चुका था गाइज, यानी कि हेल। वहाँ पे वो देखता है प्रोफेसर का कर्मा सर्किल, यानी कि एक तरीके से हेल लूप। इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। इस Lucifer series के अंदर बताया गया है कि अगर कोई भी हेल में पहुंचता है तो उसके साथ वही चीजें रिपीट होना शुरू कर देती है जिसके अंदर इंसान ने कुछ बुरा किया था, और अब प्रोफेसर के साथ में भी वही सीन दोबारा से रिपीट होना शुरू हो जाता है। प्रोफेसर लूसीफर को कहता है कि मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूं, बस मुझे तुम यही बताओ। तो लूसीफर कहता है कि गॉड तुम्हारी कुछ बात सुने। प्रोफेसर कहता है कि मैं इसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। लूसीफर कहता है कि मरने से पहले डिटेक्टिव को तुमने एक पॉइजन इंजेक्शन लगाया था, उसका एंटीडोट तुम मुझे बता दो तो हो सकता है मैं तुम्हारी हेल्प कर सकूं। डर के मारे प्रोफेसर अब लूसीफर को वो फॉर्मूला दे देता है, लेकिन जाने से पहले डेविल उसकी हेल्प नहीं करता है और डेविल वहां से चला जाता है। डेविल हेल के अंदर देखता है कि एक दरवाजा और था जो उसे अपनी तरफ बुला रहा था।
जब लूसीफर उस दरवाजे को खोलता है तो गाइस आप लोग पहचानिए कि ये कौन सी जगह है और मुझे comment में बताइएगा। जिस जगह पे लूसीफर पहुंचता है वहाँ उसे उसका भाई यूरियल मिलता है, जो कि बताता है कि लूसीफर तुम्हें वो चीज ढूंढनी चाहिए थी जो कि लास्ट टाइम पे मैंने तुम्हारे कान में कहा था, यानी कि पीस यहीं पे है। और तभी इसके बाद में लूसीफर के हाथ में एसडीएल का खंजर आ जाता है, जिससे कि वो ना चाहते हुए भी यूरियल को वापस से मार देता है। यहाँ पे साठ सेकंड पूरे हो चुके थे, जिस कारण लिंडा अब लूसीफर को इलेक्ट्रिक शॉक देके उठाना चाहती थी, लेकिन लूसीफर नहीं उठता है। सीन शिफ्ट होता है डैन और एला पे, जो कि वो केमिकल लेने के लिए एक इलीगल जगह पे पहुंचे थे। इधर लूसीफर को एसडीएल बताता है कि तुम चाहते ही नहीं थे मुझे मारना, लेकिन तुमने यहाँ पे इंसान को चुना और अब यहाँ पे हेल का किंग भी एक हेल लूप में फंस चुका है, इसी कारण बार बार में ये चीज तुम्हारे सामने आ रही है। लूसीफर काफी ज्यादा रोता है और वो बार बार में कहता है कि भाई मैं ऐसा कभी नहीं करना चाहता था। दूसरी तरफ हॉस्पिटल के अंदर अब क्लोई की तबीयत बहुत ज्यादा बिगड़ चुकी थी, उसे अब फैट्स आने लगे थे, यानी कि उसे मिर्गी के दौरे पड़ रहे थे। और यहाँ पे जब लूसीफर भी साठ सेकंड होने के बाद में जिंदा नहीं होता है तो मेस कहती है कि वो जरूर हेल के किसी कमरे में फंस चुका है, उसे वहाँ से जाके निकालना पड़ेगा। तो लिंडा कहती है कि मेस तुम जाके उसे निकाल सकती हो। तो मेस कहती है कि लिंडा मैं एक डीमन हूँ, मैं अगर चली गई तो मैं वापस नहीं आ सकती हूँ, मैं कोई सोल नहीं हूँ। तो लिंडा कहती है कि फिर ठीक है, मैं जाके उसे लेके आती हूँ। मेस का कहना था कि तुमने कोई ऐसा बुरा काम नहीं किया है कि तुम्हें हेल मिले मरने के बाद में। इसी आर्ग्यूमेंट के बीच में शार्लेट आती है और वो बोलती है कि मुझे हेल बिल्कुल नहीं पसंद है, लेकिन मैं मेरे बेटे को बचाने के लिए ऐसे कितने ही हेल में जा सकती हूँ। शार्लेट को मारने के लिए मेस हमेशा रेडी थी, वो एक सेकंड नहीं चूकती है और सीधा इलेक्ट्रिक शॉक शार्लेट को लगा देती है। यहाँ डॉक्टर्स क्लोई को वापस ठीक करने के इंजेक्शन देते हैं और बोलते हैं कि इसे दूसरे रूम में शिफ्ट करना पड़ेगा, लेकिन एमिनाडील उसे कहीं नहीं ले जाने देता। यहाँ पे एक लड़के ने डैन के ऊपर गन पॉइंट कर लिया था, लेकिन तभी एला उस लड़के से बात करने लगती है। हमें पता चलता है कि वो लड़का एला का भाई था। एला अपने भाई से कहती है कि मुझे उस केमिकल की बहुत ज्यादा जरूरत है, बिलीव करो मैं एक पुलिस की तरह नहीं आई हूँ। इधर यहाँ लूसीफर अपने भाई को रेगुलर मारे ही जा रहा था और तभी शार्लेट हेल में से निकल के पहुंच जाती है लूसीफर को वापस लाने के लिए। लूसीफर को जैसे ही वो यूरियल से थोड़ा दूर करती है तो लूसीफर तो होश में आ जाता है, लेकिन शार्लेट वहाँ पे हेल लूप में फंस जाती है और वो अपने गिल्ट को बार बार दोहराने लगती है। वो लूसीफर को कहती है कि मुझे माफ करो, मैं यहाँ पे तुम्हें सिर्फ अपने फादर के खिलाफ भड़काने आई थी और उनके खिलाफ यूज करने आई थी, इसी कारण मैंने तुम्हें क्लोई के बारे में बताया और इसी कारण तुम दोनों की क्लोजनेस को भी बढ़ाई। लूसीफर तो इस हेल लूप से बाहर निकल चुका था, इसी कारण वो वहाँ से दूर जाने लगता है, लेकिन शार्लेट अपने बेटे यूरियल को देख के वहीं रुक जाती है और वो बोलती है कि मेरा बेटा यही है, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। लूसीफर वहाँ से जाने लगता है, लेकिन वो शार्लेट को लिए बिना नहीं जा सकता था, इसी कारण वो एक माँ को अपने बेटे से दूर करता है। शार्लेट यहाँ पे बहुत जोर जोर से रोने लगती है कि मुझे यूरियल से दूर मत करो, लेकिन फिर भी लूसीफर शार्लेट को यहाँ से दूर ले जाता है। यहाँ दूसरी तरफ बहुत सारे सिक्योरिटी गार्ड आ चुके थे, लेकिन एमिनेडिल उन सबसे लड़ता है। यहाँ पे डैन को भी अब वो केमिकल मिल चुका था। काफी इलेक्ट्रिक शॉक लगाने के बाद में एक शॉक सक्सेसफुल होता है और लूसीफर की बॉडी में फिर से जान आ जाती है और इसके बाद में अब शार्लेट भी जिंदा हो जाती है। जहाँ पे लूसीफर बहुत बुरी हालत के अंदर एमिनेडिल के पास पहुंचता है।
एमेनेडील लूसीफर को वापस जिंदा देख के बहुत खुश था। अब यहाँ पे अगली सुबह आ चुकी थी, जहाँ पे हम देखते हैं कि क्लोई बिल्कुल सेफ थी, जिसके सामने लूसीफर बैठा था और क्लोई कहती है कि हम दोनों की बात कुछ अधूरी रह गई थी। तो लूसीफर कहता है कि अभी ये बात करने का सही टाइम नहीं है, हम जरूर बात करेंगे डिटेक्टिव। लूसीफर वहाँ से जाने लगता है। शार्लेट उसे रोकती है और कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया है। तो लूसीफर कहता है कि आपने कुछ नहीं किया है, बल्कि आप भी सेल्फिश हैं और सब कुछ आपने अपने लिए ही किया है। मुझे अब इस जगह पे रहना ही नहीं है, मैं जा रहा हूँ जहाँ से मैं आया हूँ। लूसीफर शार्लेट की एक भी बात नहीं सुनता है और वहाँ से चला जाता है। यहाँ हम देखते हैं लास्ट सीन के अंदर कि क्लोई कहती है कि काफी हफ्तों से लूसीफर तुम मिले नहीं हो, इसी के साथ ना मेरी कॉल्स उठा रहे हो ना ही मैसेज का रिप्लाई कर रहे हो, तो मैं तुमसे मिलने के लिए तुम्हारे घर आ रही हूँ। और गाइस क्लोई ने ये एक वॉइस मेल रिकॉर्ड किया था जो कि वो लूसीफर को भेज चुकी थी। यहाँ क्लोई लक्स में पहुंचती है, जहाँ पे लाइट ऑन करने के बाद वो देखती है कि सारा सामान पैक था और वहाँ पे एक भी जना नहीं था, यानी कि लूसीफर कहीं चला गया था। क्लोई एकदम रोने जैसी हो जाती है और वो जोर जोर से लूसीफर को बुलाने लगती है आवाज देके। दैट मीन्स लूसीफर उसे बिना बताए कहीं चला गया था। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। लूसीफर के अब तक के एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे लूसीफर हेल में चला गया था और वहां से लौट के उसने क्लोई की जान भी बचा ली थी, लेकिन आखिर में लूसीफर परेशान होने के कारण सभी को छोड़ के चला गया था। तो इस एपिसोड में हमें देखना है कि क्या लूसीफर वापस लौट के आता है और अगर लौट के आता है तो वो अपने साथ किसको लेके आता है। यहाँ एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि शार्लेट लक्स के अंदर पार्टी कर रही थी, जहाँ पे वो एक लड़के के ऊपर गुस्सा करने लग जाती है और बोलती है कि मेरा बेटा मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकता है, मैं उसके लिए हेल तक चली गई और वो मुझे छोड़ के चला गया। वो लड़का ये बातें सुन के डर जाता है और वहाँ से चला जाता है। यहाँ पे मेस कहती है कि तुमने उसे इतना ज्यादा हर्ट किया कि वो तुमसे बदला लेने के लिए अब कुछ भी कर सकता है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है लूसीफर, जो कि एक आदमी से डील कर रहा था, जिसके ब्रीफ केस में कुछ ऐसी चीज थी जिसके बारे में हमें कुछ नहीं पता। इसके बदले में लूसीफर ने बहुत सारे पैसे दिए थे सामने बैठे आदमी को। यहाँ डैन क्लोई को कहता है कि क्या तुम्हारे पास में भी अभी तक कोई कॉल नहीं आया है लूसीफर का? तो क्लोई कहती है कि पिछले दो हफ्तों से ना उसका कोई ईमेल है, ना मैसेज है, ना वो कॉल रिसीव कर रहा है। क्लोई कहती है कि जाने दो उस बात को, मैं भूल चुकी हूँ। लेकिन तभी वहाँ पे एला फिर से लूसीफर की बात स्टार्ट कर देती है, जिसपे डैन कहता है कि प्लीज यार टॉपिक चेंज कर दो। यहाँ पे क्राइम सीन पे हमें एक लड़का दिखता है जिसका नाम ऐश था और उसे देखने के बाद पता चलता है कि वो एक ड्रम का मेंबर था। इसके बाद इन लोगों को एक पोस्टर मिलता है जिससे पता चलता है कि ये एक गिटारिस्ट था। यहाँ इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अब ड्रम के मेंबर्स को बुलाया जाता है, जो कि सभी लोग ऐश के घर पे थे। ये सारे मेंबर्स कहते हैं कि ऐश बहुत अच्छा इंसान था, लेकिन उसके साथ जरूर उसकी एक्स वाइफ ने ऐसा किया होगा। आए दिन उन दोनों के बीच में बहुत झगड़े हुआ करते थे और इन दोनों का डाइवोर्स होने के बाद में तो इन दोनों के बिल्कुल भी नहीं बनती थी।
यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है पुलिस स्टेशन में, जहाँ पे क्लोई और डैन इस केस के बारे में बात कर रहे थे कि तभी लूसीफर की आवाज आती है और वो नाम पुकारता है डिटेक्टिव। क्लोई उसे देख के खुश थी और साथ ही साथ बहुत ज्यादा गुस्सा भी कि आखिर तुम हमें बिना बताए कहाँ चले गए, हमें तुम्हारी बहुत फिक्र हो रही थी। यहाँ लूसीफर कुछ बोलता लेकिन तभी उसके पीछे से एक आवाज आती है और ये आवाज थी उसकी वाइफ की, यानी कि मिसेस मॉर्निंग स्टार, जिसका नाम था कैंडी। क्लोई के तो उसे देख के होश उड़ गए थे कि वो एक स्ट्रिपर से शादी कैसे कर सकता है। लूसीफर कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ समझा सकता हूँ लेकिन मुझे टाइम ही नहीं मिला। क्लोई लूसीफर को कहती है कि मुझे तुम पे बिलीव था, हम दोनों पार्टनर थे और शायद लगा था कि हम दोनों के बीच कुछ हो सकता है। लूसीफर ये बातें समझ रहा था लेकिन इसके बावजूद भी वो क्लोई को कहता है कि मैं मजबूर था। यहाँ इन्वेस्टिगेशन के लिए ऐश की वाइफ को बुलाया जाता है, जहाँ वो कहती है कि ऐश गुस्से में बहुत ज्यादा रहता था लेकिन हमारे बीच जब डाइवोर्स हुआ तो हमारे बीच का एक मीडिएटर था जो कि एक लॉयर भी है, वो ऐश का मैनेजर हुआ करता था, उसने मेरे सारे पैसे ऐश को दिलवा दिए थे। क्लोई कहती है कि अगर उसके पास इतने पैसे थे तो वो इतनी गरीबों वाली जिंदगी क्यों जी रहा था। तो ऐश की एक्स वाइफ कहती है कि जरूर इसके मीडिएटर ने ही सारे पैसे ले लिए होंगे, वो बहुत स्मार्ट है। यहाँ पे एमिनेडील एक वेबसाइट चेक कर रहा था जहाँ पे लूसीफर को टैग किया गया था। यहाँ पे एक कैंडी नाम की लड़की थी जिसने की एक रिंग के साथ में लूसीफर की पिक्चर अपलोड कर रखी थी। शार्लेट कहती है कि इन दोनों ने शादी कर ली है और मुझे कुछ बताया तक नहीं, ये जरूर मेरे खिलाफ कुछ न कुछ प्लानिंग कर रहे हैं। यहाँ दूसरी तरफ डैन इसी मीडिएटर की पिक्चर लेके हाथ में खड़ा था, जहाँ पे क्लोई, लूसीफर और कैंडी भी थे। तभी कैंडी की नजर पड़ती है कि ये तो वही आदमी सेम है जो कि क्राइम सीन पे भी खड़ा है। ये लोग सोचते हैं कि ऐश के क्राइम सीन पे इसके लॉयर का होना कोई नॉर्मल बात नहीं है। लूसीफर कहता है कि मैं कैंडी को घर छोड़ आता हूँ और हम दोनों इस लॉयर से बात करने के लिए चलते हैं। क्लोई यहाँ पे लूसीफर पे उल्टा भड़क जाती है और कहती है कि तुम अपनी वाइफ के साथ में यहाँ से चले जाओ, मुझे तुम्हारी कोई हेल्प नहीं चाहिए। लूसीफर कहता है कि डिटेक्टिव हम दोनों तो पार्टनर हैं। तो क्लोई कहती है कि पार्टनर ऐसे नहीं होते हैं जो बीच रास्ते में ही छोड़ के चले जाते हैं, तुम यहाँ से बस चले जाओ और आज के बाद मेरे साथ किसी केस पे तुम काम नहीं करोगे। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है लिंडा पे, जहाँ पे लूसीफर अपनी वाइफ को मिलवाने के लिए लिंडा के पास लाया था, जहाँ पे लिंडा उसे कहती है कि क्या शादी करके आने के बाद में तुम्हें कोई गिल्ट तो नहीं हो रहा है ना। लूसीफर कहता है कि नहीं नहीं कोई गिल्ट नहीं है। लिंडा कहती है कि ऐसा तो नहीं कि जल्दबाजी में तुमने कोई गलत डिसीजन ले लिया हो। तो लूसीफर कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, ये बहुत टैलेंटेड लड़की है। यहाँ डैन का पीछा करते करते लूसीफर पहुंचता है, जहाँ पे डैन कहता है कि मैं जानता हूँ लूसीफर तुम मेरे पीछे ही हो। लूसीफर कहता है कि मुझे बस एक मौका दो यार, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। दूसरी तरफ क्लोई के घर पे लूसीफर पहुंचता है, जहाँ पे मेस कैंडी को देख के बड़ी खुश थी कि पहली बार लूसीफर कोई ढंग की लड़की लेके आया है। लूसीफर और कैंडी पहुंचते हैं अपने घर लक्स में, जहाँ पे वो शार्लेट से मिलते हैं। लूसीफर कैंडी को इंट्रोड्यूस कराता है कि ये मेरी मॉम है। तो कैंडी शार्लेट को देख के उछल पड़ती है और कहती है कि माय गॉड, मुझे भी अब से एंटी एजिंग क्रीम यूज करनी पड़ेगी, आप तो बहुत यंग हैं। तो शार्लेट सोचती है कि शायद ये पागल लड़की मुझे लूसीफर के सारे इरादे बता देगी और इसके बाद में वो उसे अपने साथ ले जाती है। यहाँ पे क्लोई और मेज आपस में बात कर रहे थे कि लूसीफर को मैं अच्छी तरीके से जानती हूँ, वो ऐसी हरकतें करता रहता है, कभी कभी बीच में गायब भी हो जाता है, लेकिन वो हमेशा लौट के आता है। लेकिन क्लोई कहती है कि इस बार उसने ऐसा बिल्कुल नहीं किया है, वो शादी करके वापस लौटा है। तो मेज कहती है कि ये भी जरूर उसका कोई मजाक होगा और तुम जिस तरीके से गुस्सा कर रही हो इसका मतलब है कि, कि तुम लूसीफर से बहुत ज्यादा नाराज हो। यहाँ हम देखते हैं कि लूसीफर ने उस लॉयर से मिलने के लिए एक अपॉइंटमेंट लिया था, जहाँ पे क्लोई अब कैंडी बन के पहुंचती है। क्लोई ने बहुत वियर्ड सा ड्रेसिंग कर रखा था जो कि क्लोई ने अब तक इस पूरे सीजन में कभी नहीं किया था। इस लॉयर का नाम था एंथनी। एंथनी जब इस कपल से डिटेल पूछ रहा था कि आप दोनों डाइवोर्स क्यों लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे क्लोई और लूसीफर अपने पर्सनल मैटर को घुसा देते हैं। क्लोई कहता है कि मेरा पार्टनर मुझे बिना बताए भाग गया था और इन दोनों के बढ़ते आर्ग्यूमेंट को देख के एंथनी बोलता है कि हमें एक ब्रेक लेना चाहिए। क्लोई एंथनी से मिलती है और कहती है कि मैंने सुना है आप काफी अच्छा खासा एडजस्टमेंट कर लेते हैं और अगर मुझे पैसे मिल गए और अगर आप मेरे फेवर में बात करेंगे तो मैं आपको बहुत पैसे दे सकती हूँ। ये बात सुन के एंथनी फिसल जाता है और तभी यहाँ पे लूसीफर आके बताता है कि ये काम तो तुमने ऐश के लिए भी किया है। एंथनी अब कुछ भी नहीं कर सकता था और उसे अब सब बताना पड़ता है। एंथनी कहता है कि ऐश के साथ में मेरा कोई पंगा नहीं था, बल्कि मैंने तो उसके लिए सारा काम फ्री में किया था, एक रुपए भी नहीं लिया था। ऐश ने मुझसे वादा किया था कि वो मुझे मैनेजर बना देगा, इसी कारण हम लोगों ने मिलकर प्लानिंग की थी। वो दिखाता है कि उसके शो के सारे कैसेट्स इन लोगों ने आपस में ही खरीद लिए थे ताकि इनकी पॉपुलैरिटी बढ़ जाए। एंथनी कहता है कि ऐश को बहुत बड़ा कॉन्सर्ट मिलने वाला था, लेकिन इसी के साथ वहाँ पे उसका झगड़ा मार्ला से भी होता था। मार्ला चाहती थी कि वो लीड गिटारिस्ट बन जाए और मैं यही सोच रहा था कि कहीं ऐश और मार्ला के बीच झगड़ा बढ़ ना जाए, इसी कारण मैं उसे देखने गया, लेकिन जब तक मैं वहाँ पहुँचा तब तक ऐश मर चुका था। इधर लूसीफर क्लोई को कहता है कि देखो मैंने तुम्हारी कितनी हेल्प की है केस सॉल्व करने में। यहाँ पे शार्लेट कैंडी को बातों में फंसाती है और उसे पूछती है कि बताओ तुम्हें लूसीफर ने हमारे बारे में क्या क्या बताया है, तुम्हारे आगे के प्लान्स क्या हैं। लेकिन कैंडी का तो बिल्कुल दिमाग घूमा हुआ था। वो बोलती है कि मैं एक सलून खोलने वाली हूँ या फिर एक जूस सेंटर। शार्लेट एमिनेडेल को बोलती है कि कैंडी जितना स्मार्ट बनने की कोशिश कर रही है ना, वो उतनी है नहीं, वो मुझे कुछ बता नहीं रही है, लेकिन मुझे अच्छे से पता है कि लूसीफर ने मेरे लिए जरूर कुछ सोच रखा होगा, लेकिन हम सिल्वर सिटी जरूर जाएंगे। शार्लेट कहती है कि मैं बस यही चाहती थी कि मेरी पूरी फैमिली वापस सिल्वर सिटी चली जाए, इसी कारण मैं ये सब कुछ कर रही हूँ। यहाँ पे पुलिस स्टेशन के अंदर एला को पता चलता है कि ऐश के सर पे जिस चीज का निशान है वो किसी भारी चीज से लगा होगा और इन्हें पता चलता है कि ये एक गिटार का निशान है, जिससे और पक्का हो चुका था कि ये गिटार मार्ला का है। ये लोग मार्ला को पकड़ने के लिए कॉन्सर्ट में जाते हैं, जहाँ पे लूसीफर गाना गाना शुरू कर देता है। वो गाना एक लड़की को डेडिकेट करता है जो लड़की उससे नाराज है, हालांकि वो थी तो क्लोई, लेकिन लूसीफर यहाँ पे नाम लेता है मार्ला का ताकि सभी लोग मार्ला को पकड़ के उसके सामने ले आए। यहाँ एमेनेडिल लूसीफर से मिलने के लिए आता है और लूसीफर को कहता है कि तुम मॉम को माफ कर दो, मॉम ने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है, अपने उस डर के सामने से निकली है मॉम जहाँ वो कभी नहीं जाना चाहती थी, वो बस हमारी भलाई चाहती है। लूसीफर कहता है कि मैं उन्हें कभी माफ नहीं कर सकता, तो तुम इस बारे में मुझसे मत बात करो। यहाँ पे मार्ला डरी हुई थी, जिससे क्लोई पूछती है कि तुम हमें देख के भाग क्यों रही थी, और मार्ला वहाँ पे बैग में रखे हुए कार्ड्स निकालती है, जिससे हमें पता चलता है कि वो फेक आईडीज बनाती है। मार्ला कहती है कि मुझे लगा कि तुम लोग मुझे इसी कारण पकड़ने वाले हो। तो क्लोई कहती है कि तुमने ऐश को क्यों मारा? तो मार्ला कहती है कि हमारे बीच कितने भी झगड़े हों लेकिन मैं उसे मार नहीं सकती हूँ और मैं तो उस रात वहाँ पे थी भी नहीं। क्लोई कहती है कि प्रूफ करके दिखाओ। तो मार्ला कहती है कि जिस रात को ऐश की डेथ हुई थी मैं उस रात एक लड़की की फेक आईडी बना रही थी और वो लड़का पूरी रात फोटो पोस्ट कर रहा था। उन्हीं फोटोज को चेक करते हुए इन्हें एक और फोटो मिलती है जिसके अंदर एक बेस गिटारिस्ट था जिसका नाम था डक। अब इन लोगों को पता चल चुका था कि डक के हाथ में वही गिटार था। इसी कारण क्लोई और लूसीफर पहुंचते हैं डक के घर पे, लेकिन तभी डक पीछे से आके लूसीफर का गला पकड़ लेता है। तो लूसीफर कहता है कि तुम मुझे मार दो, वैसे भी अब क्लोई के मैं किसी काम का नहीं। तो क्लोई कहती है कि ये पागल बातें करना बंद करो और डक तुम इसे छोड़ दो। तो लूसीफर बातों ही बातों में क्लोई को हिंट दे देता है कि तुम बस गोली चलाओ और इसके बाद में क्लोई शूट कर देती है जो कि सीधा डक को जाके लगती है। डक कहता है कि ऐश हमारे बैंड को छोड़ने वाला था और अब वो सोलो प्ले करने वाला था, तो हम लोग कहाँ जाते, इसी कारण गुस्से में आके मैंने उसे मार दिया। इसके बाद में कैंडी इसी क्राइम सीन पे पहुंच जाती है जो कि क्लोई को गले लगाती है कि तुमने लूसीफर की जान बचाई। कैंडी ये भी कहती है कि लूसीफर हर टाइम तुम्हारे बारे में ही बात करता है, उसकी हर बातों के अंदर तुम रहती हो डिटेक्टिव। ये बात सुन के क्लोई को लगता है कि सच में लूसीफर के लिए वो इम्पोर्टेंट है। यहाँ लूसीफर अपनी मॉम शार्लेट से बात करने आता है कि एमिनाडील ने मुझे भेजा है आपसे बात करने के लिए। तो शार्लेट कहती है कि बेटा तुमने लास्ट टाइम बगावत इसलिए करी थी क्योंकि उस टाइम तुम कमजोर थे। तो लूसीफर कहता है कि आप ये भी तो देखिए मेरी बगावत हुई किससे थी, सीधा गॉड से। मैं उस टाइम बहुत यंग था और मुझे कुछ समझ नहीं थी, तो मैं कैसे लड़ पाता आपके हस्बैंड से। तो शार्लेट उसे कहती है कि तुम अब भी लड़ सकते हो और हम सब सिल्वर सिटी जा सकते हैं, तुम्हें बस फ्लेमिंग स्वॉर्ड की जरूरत है। फ्लेमिंग स्वॉर्ड ईडन का रक्षक है, वो हेवन के दरवाजे तक तोड़ सकता है और अगर मैं तुम्हें कहूँ कि वो फ्लेमिंग स्वॉर्ड यहीं धरती पे है तो तुम क्या कहोगे। लूसीफर पूछता है कि ये आप क्या कह रही हैं। तो शार्लेट कहती है कि वो फ्लेमिंग स्वॉर्ड एस्राइल का ब्लेड ही है। और ये कहने के बाद में शार्लेट वहाँ से चली जाती है। यहाँ पे आखिरी सीन में हम देखते हैं कि लूसीफर कैंडी को सी ऑफ कर रहा था, जहाँ पे कैंडी लूसीफर को कहती है कि तुमने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। तो लूसीफर कहता है कि हेल्प तो तुमने भी मेरी की है मेरे मॉम के इरादे जानने में। इससे हमें पता चलता है कि कैंडी और लूसीफर के बीच में सिर्फ एक डील हुई थी इस शादी को निभाने की। लूसीफर यहाँ पे अपनी महंगी सी रिंग भी कैंडी को ही दे देता है और कैंडी उसके बाद में वहाँ से लूसीफर से गले मिलके चली जाती है और ये भी कह के जाती है कि जरूर तुम्हारे और क्लोई के बीच में बहुत कुछ है, मैं जानना तो नहीं चाहती लेकिन तुम बस खुश रहो। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। लूसीफर के अब तक के सीजन में हमने देखा था कि अब उसे पता चल चुका है कि फ्लेमिंग स्वॉर्ड अर्थ पे ही है जो कि एजराइल का ब्लेड है। यहीं से Lucifer Season 2 के एपिसोड नंबर 15 की शुरुआत होती है, जहां पे लूसीफर को बिलीव नहीं था कि ये फ्लेमिंग स्वॉर्ड वापस से भी चल सकती है। शार्लेट लूसीफर से कहती है कि ये सब कुछ तुम्हारे इमोशंस के ऊपर डिपेंड है। लास्ट टाइम ये फ्लेमिंग स्वॉर्ड तब सुलगा था जब तुम बहुत ज्यादा गुस्से में थे, तो सबसे पहले तो तुम ये बताओ कि तुमने उसे रखा कहाँ है। तो लूसीफर अपने घर की एक वॉल में पंच लगाता है और वहाँ से उस फ्लेमिंग स्वॉर्ड को निकाल लेता है, जिसके बाद वो कहता है कि मुझे तो सबसे ज्यादा गुस्सा अपने डैड के ऊपर यानी कि गॉड के ऊपर आता है। एमिनाडेल शार्लेट से कहता है कि क्या मॉम इसे मैं ट्राई करूं, तो शार्लेट एमिनाडेल पे चिल्लाती है और वो कहती है कि ब्राइटनिंग एंजल यानी कि लाइट ब्रिंगर सिर्फ लूसीफर है, तुम नहीं हो, तुमसे नहीं हो पाएगा ये। इसी बात के कारण इन दोनों भाइयों में थोड़ा सा झगड़ा हो जाता है, जिससे एमेनाडिल लूसीफर को एक पंच मारता है तो लूसीफर एमेनाडिल को एक किक मारने के लिए उसके पीछे भागता है। शार्लेट सारी चीज शांत करती है और फिर बोलती है कि तुम्हें अपने इमोशंस पे कंट्रोल करना पड़ेगा और सीखना पड़ेगा, नहीं तो हम सिल्वर सिटी नहीं जा सकते हैं। यहाँ पे अपना कंसर्न लेके लूसीफर लिंडा के पास पहुंचता है, जहाँ पे लिंडा कहती है कि तुम बात तो सब कुछ बता रहे हो, लेकिन मुझे लगता है कि तुम कुछ चीजें अभी भी छुपा रहे हो। जब तक तुम मुझे पूरी चीजें नहीं बता पाओगे तो मैं तुम्हारी हेल्प कभी नहीं कर पाऊंगी। रही बात इमोशंस कंट्रोल करने की, तो वो कोई भी इंसान नहीं कर सकता है। यहाँ पे आज सुबह सुबह क्लोई ने ब्रेकफास्ट नहीं बनाया था, इसी कारण मेज पूछती है कि क्या तुम थोड़ी परेशान लगती हो, तो क्लोई अपना वो ड्रामा स्टार्ट करती है जो कि लूसीफर से रिलेटेड था। मेज इन बातों में इंटरेस्टेड नहीं थी, इसी कारण उसने अपने कानों के अंदर ईयरफोन्स वापस से लगा लिए थे। क्लोई बोलती जा रही थी कि लूसीफर ने शादी कर ली, वो इतने दिनों से गायब था, तो मेज बस रिएक्शन दे रही थी। और जब क्लोई को पता चलता है कि मेज ने तो कुछ सुना ही नहीं, तो क्लोई उससे बहुत गुस्सा हो जाती है। यहाँ पे क्लोई और लूसीफर क्राइम सीन पे पहुंचने वाले थे, जहाँ पे लूसीफर कहता है कि हम दोनों के बीच सब कुछ बिल्कुल ठीक हो जाएगा डिटेक्टिव। क्लोई कहती है कि ठीक तो हो जाएगा, लेकिन तुम्हें वापस पहले जैसा बनने में टाइम लग जाएगा। यहाँ क्राइम सीन पे पहुंचने के बाद एला बॉडी को देख रही थी, जहाँ पे उसे पता चलता है कि किसी बहुत तीखी और गहरी चीज से इस लड़की के ऊपर वार किया गया है, जिसका नाम डेबी है। डैन बताता है कि ये शहर की सबसे अच्छी स्कूल जिसका नाम स्टेफर्ड है, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन हेड थी। तो लूसीफर कहता है कि भला इससे कौन दुश्मनी करेगा और एजुकेशन लाइन में क्या इतना पैसा हो भी सकता है। फिर इसके बाद में वेपन की बारी आती है जिसे सब ढूंढने लगते हैं। तब यहाँ क्लोई को पता चलता है कि यहाँ पे कोई भी चोरी के निशान नहीं है। दैट मीन्स जिसने भी डेबी को मारा है वो डेबी को पहले से ही जानता होगा। और उसके बाद में क्लोई को एक इनोग्रेशन पिक्चर मिलती है जिसके ऊपर से सीजर गायब थी। इसका मतलब था कि विक्टिम को इसी सीजर से मारा गया है। यहाँ पे क्लोई और लूसीफर स्कूल के डीन से बात करते हैं। डीन बताता है कि डेबी बहुत ही इंटेलिजेंट और एक स्ट्रॉन्ग वुमेन थी, लेकिन आज तक किसी भी स्कूल में किसी से किसी का झगड़ा नहीं हुआ है। डेबी की जो टेबल आप लोग देख रहे हैं उस पर कोई भी गिफ्ट्स नहीं है। हमारे स्कूल में कभी कुछ नहीं होता ऐसा। और तभी इसके बाद में डीन के मुंह से निकल जाता है कि एक झगड़ा हुआ था। तो क्लोई पूछती है कि जिससे डेबी का झगड़ा हुआ था वो आखिर में क्या क्या रहे थे। तो डीन बताता है कि झगड़ा हुआ तो था जिसके बारे में पूरी स्कूल को पता था और वो लोग कह रहे थे कि वो डेबी को मार देंगे। यहाँ पे लूसीफर को पता चलता है कि इस स्कूल में इमोशंस कंट्रोल कराने की भी क्लासेस चलती हैं। अब उस कपल को बुलाया जाता है जिससे डेबी का झगड़ा हुआ था। वो कपल क्लेम करता है कि हमारे बच्चे को एडमिशन दिलाने के लिए डेबी ने डोनेशन ले लिया था और वो कहती है कि स्कूल के अंदर वो डोनेशन पहुंचा ही नहीं। अब आप बताइए, हमारा तो पैसा भी चला गया और हमारे बच्चे का एडमिशन भी नहीं हो पाया। और तभी क्लोई के पास में एक रिपोर्ट आती है जिसके कारण वो उस कपल से पूछती है कि अगर आप दोनों ने डेबी को नहीं मारा है तो फिर मर्डर वेपन आपकी पूल साइट पे क्या कर रहा है। यहाँ दूसरी तरफ लूसीफर स्कूल से एक ऐसी बुक लेके आया था जिससे वो इमोशंस के बारे में पढ़ सके, लेकिन उसकी मॉम उसका ध्यान डिस्ट्रैक्ट करने के लिए वहाँ पे स्ट्रिपर्स को भेजती है। तो लूसीफर पहचान जाता है कि ये कारनामा उसकी मॉम का है। शार्लेट कहती है कि मैं बस चाहती हूँ कि तुम्हारे कोई भी इमोशन से ये फ्लेम तुम वापस से जला दो।
यहाँ लूसीफर बिना बताए क्लोई के घर पे पहुंच जाता है, जहाँ पे क्लोई कहती है कि एटलीस्ट तुम बताया तो करो कि तुम यहाँ आए हो। और उसके बाद में क्लोई लूसीफर को ये भी कहती है कि मुझे एक चीज समझ में आई है, डेबी ये चीज सच भी तो बोल सकती है कि सच में डोनेशन स्कूल तक पहुंचा ही नहीं हो, इसी कारण एक बार हमें स्कूल का डोनेशन लिस्ट चेक करना पड़ेगा। तब क्लोई ट्रिक्सी को कहती है कि बेटा तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, आज तुम्हारी स्कूल बस चली गई है। तो लूसीफर कहता है कि एक काम करो, ट्रिक्सी को मैं स्कूल छोड़ आता हूँ और तुम जाके डोनेशन लिस्ट चेक करो। शार्लेट ने लूसीफर को कहा था कि अगर तुम्हारे बच्चे होते तो ही तुम्हें सब कुछ समझ में आता, इसी कारण लूसीफर को बच्चे की नीड थी और अब वो ट्रिक्सी से हेल्प लेता है, यानी कि वो अब ट्रिक्सी को स्कूल ले जाने के बजाय स्टेफर्ड ले आता है, जहाँ से वो भी इमोशंस के बारे में सीख सके। इन्हें यहाँ पे एक पीटी टीचर मिलता है जो कि कहता है कि मैं बस यहाँ पे डेबी का काम कर रहा हूँ। लूसीफर पूछता है कि क्या तुम्हें कोई ऐसी क्लास पता है जहाँ पे मैं अपनी बच्ची को ले जा सकूँ। यहाँ पे डैन और क्लोई जब डीन से डोनेशन की लिस्ट मांगते हैं तो डीन रोने लग जाता है और वो कहता है कि आप लोगों को सब कुछ पता चल चुका है, मैं आपसे माफी मांगता हूँ। यहाँ पे सब लोग चाहते हैं कि मैं एक लेविश लाइफ जीऊँ, लेकिन जो मुझे सैलरी मिलती है उससे तो मेरा रेंट भी पूरा नहीं हो पाता है। उस कपल के जो पैसे आए थे डोनेशन के वो मैंने ही बीच में से गायब किए थे। तो क्लोई और डैन कहते हैं कि इसका मतलब है कि तुमने ही डेबी को मारा था। तो डीन कहता है कि मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता हूँ, मैंने डेबी को नहीं मारा है। और इसी टाइम पे पीटी टीचर आ जाते हैं जो कि क्लोई को देख के बोलते हैं कि आपकी बेटी बड़ी ही स्मार्ट है। क्लोई सोचती है कि ट्रिक्सी यहाँ पे कैसे आई। तभी वो पीटी टीचर बोलता है कि वो अपने फादर के साथ में आई है। डैन उसकी तरफ देखता है और मन ही मन सोचता है कि इसका फादर तो मैं हूँ, तो इसे लेके कौन आया है यहाँ पे। इधर हम देखते हैं कि लूसीफर इमोशंस कंट्रोल की क्लास में बैठा था, जहाँ बहुत सारे बच्चे थे जिनकी टीचर थी मिस मेडिसिन। टीचर अपने इमोशंस शेयर करने के लिए ट्रिक्सी को कहती है कि अब तुम्हारी बारी है। तब ट्रिक्सी कहती है कि मेरी मॉम बहुत ही डेंजर वाला काम करती है, वो इतना परेशान रहती है, इसी कारण मैं उन्हें अपनी परेशानियां नहीं बताती। ये बातें क्लोई पीछे खड़ी होकर सुन भी रही थी। लूसीफर यहाँ क्लास टीचर से कहता है कि आप थोड़ा जल्दी बताइए कि मैं इमोशंस को कैसे कंट्रोल करूँ और उससे कैसे एक वेपन बना सकूं। तो वो टीचर इसका कोई खास आंसर नहीं दे पाती है, इसी कारण लूसीफर परेशान हो जाता है और वो पास बैठे बच्चे से कहता है कि तुम क्या फालतू की चीजें ड्रॉ कर रहे हो। तो वो बच्चा कहता है कि मेरी मॉम ने डेबी टीचर को मारा है, मैं बस वही ड्रॉ कर रहा हूँ। ये चीज देख के क्लोई और लूसीफर समझ जाते हैं कि इसकी मॉम से बातचीत करनी पड़ेगी। यहाँ पे जाने से पहले डैन और क्लोई सोचते हैं कि वो ट्रिक्सी से बात करे। ट्रिक्सी कहती है कि मॉम आप लूसीफर को कुछ भी मत कहना, यहाँ मैं मेरी मर्जी से आई थी। तो क्लोई ट्रिक्सी को कहती है कि बेटा मैं चाहे कितनी भी बिजी हूँ लेकिन तुम मुझसे बातें शेयर कर सकती हो। तो ट्रिक्सी कहती है कि क्या मैं आपसे कुछ भी बात कह सकती हूँ। तो क्लोई कहती है कि तुम मुझसे कुछ भी शेयर कर सकती हो। तब ट्रिक्सी कहती है कि क्या मैं लूसीफर के साथ चली जाऊँ। और इसके बाद हमें देखने को मिलता है कि ट्रिक्सी ने डील की थी लूसीफर से कार चलाने की। यहाँ लूसीफर जब अपनी पार्किंग के अंदर था तभी उसके ऊपर कोई जोरदार अटैक करता है, लेकिन ये अटैक करने वाला कोई लूसीफर का एनिमी नहीं बल्कि शार्लेट उसकी मॉम थी। लूसीफर पूछता है कि मॉम आप इतनी ज्यादा पावरफुल कैसे हो सकती हैं? तो शार्लेट कहती है इस इंसानी शरीर के अंदर मेरी पावर बढ़ती ही जा रही है, क्या तुम सीख पाए हो कि इस फ्लेमिंग स्वॉर्ड को कैसे चलाते हैं? तो लूसीफर कहता है कि मॉम आप इतनी ज्यादा डेस्परेट कैसे हो सकती हैं, हम लोग जल्दी सिल्वर सिटी चले जाएंगे। तो शार्लेट इस बात से और ज्यादा भड़क जाती है कि तुम कुछ भी करो लेकिन जल्दी अपना काम करो। इधर क्लोई के पास में एक मेल आता है जिसके अंदर लिखा था कि ट्रिक्सी इस स्कूल को पसंद आई है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये स्कूल बहुत ही बड़ी थी, तो ये चीज क्लोई और डैन के लिए इम्पोर्टेंट थी कि उनकी बच्ची का एडमिशन एक अच्छी स्कूल में हो। लेकिन वो फिर से अपना ध्यान विक्टिम पे देते हैं, जहाँ पे उस छोटे बच्चे की मॉम को बुलाया जाता है जिसका नाम जॉय था। क्लोई पूछती है कि तुम्हारे बेटे ने ऐसी ड्राइंग क्यों की? तो जॉय बताती है कि मेरी डेबी से बिल्कुल नहीं बनती थी, डेबी बस मुझे हमेशा बुरा भला कहती थी। अब आप बताइए अगर मैं जॉब करती हूँ तो अपने बच्चे पे भी तो ध्यान दे सकती हूँ, लेकिन डेबी खुद को बहुत सुपर स्मार्ट समझती थी। तो क्लोई पूछती है कि आज से दो रात पहले तुम कहाँ थी? तो जॉय बताती है कि मैं पीटी टीचर के साथ में थी। क्लोई पूछती है कि तुम उसके साथ में क्या कर रही थी? तो जॉय बताती है कि हम दोनों यहाँ पे गेम्स तो नहीं खेल रहे थे, जिससे डैन कहता है कि तुम दोनों के बीच में अफेयर चल रहा था, यही बात डेबी को पता चल चुकी थी, इसी कारण तुमने उसे मारा। तो जॉय कहती है कि भले उसे पता चल चुका था लेकिन मैंने उसे मारा नहीं था। यहाँ क्लोई अपने घर पे थी जहाँ मेस क्लोई से माफी मांगने के लिए आई थी। मेस कहती है कि तुम मुझे अपनी बात बता सकती हो। तो क्लोई कहती है कि मुझे मेरी बेटी की एडमिशन की टेंशन हो रही है। तो मेस कहती है कि वो स्कूल अच्छी है, तुम उसे वहाँ एडमिशन दिला दो और उसके बाद मैं उसे चाकू फेंकना सिखाऊंगी। तो क्लोई कहती है कि मुझे तुम्हारे किसी सजेशन की जरूरत नहीं है। यहाँ पे क्लोई को एक पार्टी के अंदर इनवाइट किया गया था जो कि स्टेफर्ड ने ऑर्गेनाइज की थी डेबी की डेथ के कारण। इस पार्टी के अंदर सिटी के सारे नामी गिरामी कपल्स आते हैं जिनके बच्चे इस स्कूल में पढ़ रहे थे। यहाँ पे क्लोई को भी इनवाइट किया जाता है जिसके पीछे पीछे मेज भी आ चुकी थी उसकी हेल्प करने के लिए। ये दोनों यहाँ पे बताते हैं कि हम एक कपल हैं जिसकी बच्ची ट्रिक्सी है। क्लोई और मेज कहते हैं कि यहाँ के लोग बिल्कुल फेक हैं, किसी के अंदर भी कोई सच्चाई नहीं है और इन लोगों को बस गॉसिप पसंद है। और अब क्लोई को आइडिया आता है कि वो यहाँ पे एक गॉसिप फैला देती है जिसके कारण हमारा जो भी मर्डरर होगा वो सामने निकल आएगा। एमेनेडील के हाथ में वो स्वॉर्ड था जिसके कारण वो सोचता है कि वो उसे सुलगा सकता है, लेकिन लूसीफर कहता है कि क्या तुमने कोशिश करके देखी है? तो एमेनेडील कहता है कि ये मुझसे नहीं हो पाएगा, लाइट ब्रिंगर तुम ही हो और इसे तुम्हें ही सुलगाना पड़ेगा। तो लूसीफर कहता है कि भाई तुमने एक चीज नोटिस की है, मॉम कुछ दिनों से बहुत ज्यादा डेस्परेट हो रही है सिल्वर सिटी जाने के लिए, वो मेरे ऊपर गुस्सा तक हो गई थी। तो एमेनेडील कहता है कि वो बस हम लोगों के साथ में जाना चाहती है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं। यहाँ मेज अफवाह फैलाती है कि मेरी जो पार्टनर है वो डेबी के कातिल को आज ही इसी पार्टी में पकड़ेगी क्योंकि उसे एक डीएनए मिला है जो कि क्लोई की कार के अंदर है, तो जो भी मर्डरर होगा वो उसे हटाने जरूर आएगा। ये बिल्कुल झूठी अफवाह थी, लेकिन सभी लोग एक दूसरे के कान में कह के ये बात फैला देते हैं। लेकिन ये ट्रिक काम कर गई थी। इसी कारण हम देखते हैं कि डेबी को किसने मारा है। डेबी को मारा था मिस मेडिसन ने। वही क्लोई की कार को आके चेक कर रही थी कि उसके अंदर क्या प्रूफ रखा है। तभी वहाँ लूसीफर पहुंच जाता है जो कि मेडिसिन से कहता है कि आप बहुत सुपर्ब हैं, मुझे आपकी क्लास ज्वाइन करनी है ताकि मैं अपने इमोशंस को कंट्रोल कर सकूं। लूसीफर पूछता है कि आप क्लोई की कार में कुछ ढूंढ रही हैं क्या? लीजिए मैं आपके लिए कार खोल देता हूँ। तभी यहाँ पे क्लोई आ पहुंचती है और क्लोई को पता चलता है कि मेडिसिन उसकी कार को देख रही है, दैट मीन्स डेबी को उसी ने मारा। और अब मेडिसिन के हाथ में क्लोई की गन लग जाती है। मेडिसिन क्लोई से कहती है कि डेबी बहुत ही बुरी औरत थी, उसने हमेशा मेरे साथ में बुरा ही किया है। और रही बात इस पीटी टीचर की, तो ये इतना स्मार्ट है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो चुकी थी। तो पीटी टीचर कहता है कि मेरा तो तुमसे कोई रिलेशन ही नहीं है, हालांकि एक बार था जो कि बहुत सालों पहले था। तो मेडिसिन कहती है कि वो ही बहुत है। क्लोई समझ जाती है कि मेडिसिन का जो बेटा है वो पीटी टीचर का है। मेडिसिन कहती है कि डेबी को ये बात पता चल चुकी थी जो कि मेरे हस्बैंड को बता देती और मेरा डाइवोर्स हो जाता, इसी कारण मैंने उसे मारा। तो क्लोई कहती है कि मैं तुम्हारी बात समझ सकती हूँ, मैं भी एक मॉम हूँ। जो एक छोटी बच्ची ने तुमसे कन्फेस किया था वो ट्रिक्सी थी जो कि मेरी ही बेटी थी। वो कहती थी कि मेरा काम बहुत डेंजरस है और वो मैं ही हूँ। ये बात सुन के मेडिसिन थोड़ी शांत होती है और वो गन नीचे कर लेती है। यहाँ लूसीफर का अपना ही फिलोसफी चल रहा था कि तुम तो टीचर हो इमोशंस कंट्रोल करने की और तुम ही तुम्हारे इमोशंस कंट्रोल नहीं कर पाई तो फिर तुम सबको क्या सिखाओगी। तो मेडिसिन कहती है कि कोई भी अपना इमोशंस कंट्रोल नहीं कर सकता है, वो बस फील करने वाली चीज होती है। मेज यहाँ उड़ती हुई आती है और सीधा मेडिसिन के ऊपर कूद जाती है। मेज कहती है कि मुझसे इंसानों की बकवास सुनी नहीं जाती है। इधर क्लोई अपनी बेटी ट्रिक्सी के साथ में थी जो कि स्कूल के बारे में पूछती है कि तुम्हें वो स्कूल कैसा लगा। तो ट्रिक्सी कहती है कि मॉम अगर मैं सच कहूँ तो मुझे वो स्कूल पसंद नहीं आया। तो क्लोई कहती है कि सच में बेटा मुझे भी पसंद नहीं आया, हम तुम्हारा एडमिशन वहाँ नहीं कराएंगे। यहाँ लिंडा के पास लूसीफर आता है, जहाँ लूसीफर कहता है कि मैंने तुम्हें एक बात नहीं बताई थी। असल में वो प्लान ये था कि अगर हम लोग सिल्वर सिटी चले गए तो मैं मॉम को वहाँ धक्का देके हेवन के दरवाजे बंद कर दूंगा। तो लिंडा कहती है कि तुम्हारी मॉम अगर वहाँ अंदर अकेली गई तो वो वहाँ अकेली पड़ जाएंगी, वहाँ उनके साथ कोई भी नहीं होगा और ये भी तो हो सकता है कि गॉड उन्हें मार दे। तो लूसीफर कहता है कि अच्छा होगा ये दोनों एक दूसरे को आपस में खत्म कर दे, इनको इनके किए की सजा मिलनी चाहिए, इन लोगों ने मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं किया। लिंडा कहती है कि तुम बस डरते हो अपनी मॉम के साथ के रिलेशन और क्लोई के साथ के रिलेशन से। अगर तुम्हें इमोशंस कंट्रोल करने हैं तो सबसे मेन चीज है कि तुम्हें उनसे गुजरना पड़ेगा। जब तक तुम उस दर्द से नहीं गुजरोगे तो तुम्हें कुछ भी फील नहीं होगा। लूसीफर यहाँ पे आखिरी बार उस फ्लेमिंग स्वॉर्ड के साथ में खड़ा था और वो अपनी मॉम और एमेनेडिल को कहता है कि मैं ट्राई करके देखता हूँ। लूसीफर के दिमाग के अंदर कुछ इमोशंस चल रहे थे, यानी कि हो सकता है उसकी मॉम से रिलेटेड या फिर क्लोई से रिलेटेड, इसी कारण वो बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है। इस इमोशन को ये फ्लेमिंग स्वॉर्ड पहचान लेती है और उसके बाद में ये सुलगने लग जाती है, लेकिन कुछ मोमेंट के बाद में लूसीफर के इमोशंस रुक जाते हैं, इसी कारण ये फ्लेमिंग स्वॉर्ड वहीं पे नॉर्मल हो जाती है। तो शार्लेट जोर जोर से चिल्लाने लगती है कि तुम इसे वापस करके दिखाओ, तुम्हें कुछ कमी है। तो एमेनेडिल शार्लेट को डांटता है कि आज के लिए बहुत है, लूसीफर ने एटलीस्ट ट्राई तो किया और हम लोगों के पास में बहुत टाइम है। शार्लेट ये बात सुन के वहां से कहती है कि अच्छा ठीक है, हम लोगों के पास टाइम है। लेकिन लास्ट सीन में हम देखते हैं कि शार्लेट जब अपने हाथ से बैंडेड हटाती है तो उसके अंदर से बहुत तेज रोशनी निकल रही थी। दैट मीन्स शार्लेट की बॉडी में इतनी ज्यादा पावर्स आ चुकी थी कि शार्लेट इंसानों की बॉडी में नहीं रह पा रही थी और उसकी पावर्स अब धीरे धीरे बाहर निकलने वाली थी। तो अब शार्लेट के साथ में क्या होगा ये तो हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही पता चलेगा। तो मिलती हूँ आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।
Lucifer season के अब तक के एपिसोड्स में हमने देखा था कि कैसे लूसीफर ने अपने इमोशंस को कंट्रोल किया है। शार्लेट को अब किसी भी कीमत पे सिल्वर सिटी लौटना ही था। यहाँ एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि लिंडा लूसीफर से कहती है कि मुझे तुम्हारे पुराने सेशन से कुछ प्रॉब्लम लग रही है, जैसा कि तुम्हारा प्लान था कि तुम हेवन के दरवाजे तोड़ दोगे और वहाँ पे अपनी मॉम को अकेले ही भेज दोगे। तो लूसीफर उसे कहता है कि प्लान में कुछ चेंजेस हैं, अभी जो फ्लेमिंग स्वॉर्ड है वो पूरी तरीके से मुझसे नहीं चल रही है, इसी कारण मैं यहीं पे ही हूँ। तो लिंडा यहाँ पे एक दोस्त की बात करती है और कहती है कि तुम्हें ये सारी चीजें मेज से शेयर करनी चाहिए। तो लूसीफर कहता है कि मेरे प्लान के हिस्से के अंदर ये भी है कि मैं मेज को कुछ भी ना बताऊं। और रही बात मेज की, तो वो अभी अपनी एक नई दोस्त के साथ में बिजी है, जहाँ पे हमें मेज और क्लोई दिखाए जाते हैं। मेज एक्चुअली क्लोई को लेके बहुत ज्यादा पोजेसिव हो चुकी थी, हर चीज में उसके आगे पीछे रहना और कुछ न कुछ चीजों में उसकी प्राइवेसी खराब कर देना। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है एक मेंटल असाइलम में, जहाँ पे क्लोई लूसीफर को यही बात कह रही थी कि मेज की दोस्ती बढ़ती ही जा रही है, इस कारण मुझे मेरी प्राइवेसी भी नहीं मिल पाती है। यहाँ जिसका मर्डर हुआ था ये एक मेंटल असाइलम का मेंबर था और जब पूछा जाता है कि किसने सबसे पहले बॉडी को देखा था तो नाम बताया जाता है गॉड जॉनसन का। तो गाइस अब तक के एपिसोड में हमने गॉड से रिलेटेड बहुत सारी बातें सुनी थी और सोचिए अगर कैसा हो कि जब गॉड हमारे सामने आ जाए। और इससे ज्यादा इंटरेस्टिंग बात ये होगी कि जिनसे उनकी सबसे ज्यादा लड़ाई है, यानी कि उनकी एक्स वाइफ गॉडेस, ये दोनों अगर साथ में मिल जाए तो क्या होगा। तो चलिए फिर इसी सस्पेंस के साथ में ये एपिसोड स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे आज हम गॉड को देखने वाले हैं। जिसने वहाँ बॉडी को सबसे पहले देखा था उस इंसान का नाम था गॉड जॉनसन। लूसीफर कहता है कि ओहो क्या बात है, इस आदमी से तो मिलना ही पड़ेगा। तब वहाँ पे क्लोई कहती है कि ऐसे लोगों से मिलने के लिए हमें पहले परमिशन की जरूरत पड़ेगी, हम लोग ऐसे नहीं मिल सकते। लेकिन लूसीफर कहाँ किसी की बात सुनने वाला था, वो सीधा पहुंच जाता है गॉड जॉनसन नाम के आदमी से मिलने के लिए और कहता है कि तुम कभी गॉड जैसे नहीं बन सकते हो, मैं तुम्हारा जल्द ही पर्दाफाश कर दूंगा। तो वो आदमी वहाँ पे लूसीफर को जाते वक्त कहता है कि बेटा मुझे तुमसे मिलके बहुत खुशी हुई, और आखिर में वो नाम लेता है समाइल का। गाइस ये वो नाम था जिससे गॉड अपने बेटे लूसीफर को बुलाया करते थे। यही बात लूसीफर एमेनिडील को बताता है कि आज एक आदमी को मैंने देखा जिसने मेरा नाम समाइल बुलाया था, क्या वो आज से पहले कभी अर्थ पे आए हैं? तो एमेनिडील बोलता है कि वो कभी यहाँ नहीं आए हैं, अगर उन्हें कोई काम होता है तो वो अपने किसी दूत को भेजते हैं जैसे कि मैं, या फिर कोई बड़ा सा डिजास्टर ले आते हैं। इधर एला यहाँ पे मर्डर से रिलेटेड चीजों को देख रही थी, जहाँ पे उसे जिस इंसान के फिंगरप्रिंट मिले थे उसका नाम गॉड जॉनसन ही था। क्लोई जब उसकी रिपोर्ट पढ़ती है तो उसे पता चलता है कि आज से कुछ सालों पहले उसने अपनी सारी प्रॉपर्टी डोनेशन में दे दी। उसकी वाइफ इस आदमी से इतना ज्यादा तंग हो चुकी थी, इसी कारण उसने इसे मेंटल असाइलम में भेज दिया था और तब से उसने खुद का नाम गॉड रख लिया। लेकिन हमें उससे बात करने के लिए फिर से वारंट चाहिएगा, तो मैं कुछ भी करके वो वारंट लेने की कोशिश करती हूँ। लेकिन लूसीफर में पेशेंस नाम की कोई चीज नहीं थी। इसी कारण वो पहुंच जाता है मेंटल असाइलम में, जहाँ पे वो रिसेप्शन पे खड़े आदमी को बोलता है कि मेरे लिए एक अच्छे से व्यू वाला रूम बुक कर दो। तो वहाँ खड़ा आदमी बोलता है कि ये तुम्हें रेस्टोरेंट दिखता है क्या? तो लूसीफर बोलता है कि तुम्हें पता नहीं है कि मैं कौन हूँ, मैं डेविल हूँ लूसीफर, जैसा कि तुम लोग मुझे जानते हो। हालांकि एक बार के लिए वो इंसान उसे पागल तो समझता है, लेकिन फिर लूसीफर को कहता है जब तक तुमसे किसी को हार्म ना हो तब तक हम यहाँ पे किसी को रहने की इजाजत नहीं देते हैं। तभी लूसीफर उसका गला पकड़ लेता है, जिसके कारण उस इंसान को मजबूरी में आके लूसीफर को वहाँ जगह देनी पड़ती है। यहाँ डैन के सामने शार्लेट आ खड़ी थी, लेकिन डैन शार्लेट से बहुत नफरत करने लगा था, इसी कारण वो उससे बिना बात किए चला भी जाता है। दूसरी तरफ उस पागलों से भरे हॉल के अंदर लूसीफर बैठा था और उन्हीं के गेम के अंदर शामिल हो चुका था। वो कहता है कि क्या तुम उस गॉड के बारे में जानते हो? तो सारे लोग कुछ ना कुछ उल्टी सीधी बातें करने लगते हैं। हम यहाँ पे डॉक्टर को भी देखते हैं जो कि एक पेशेंट को कहते हैं कि तुम कब अपना बिहेवियर चेंज करोगे। लूसीफर वहाँ पे दरवाजे खोल के बाहर की तरफ लॉबी में निकलता है, जहाँ वो गॉड को फिर से देखता है, लेकिन इस बार उन्होंने किसी लेडी का गला पकड़ रखा था। लूसीफर जाके सीधा उसको धक्का देता है और बोलता है कि मैंने तुम्हें रंगे हाथों पकड़ लिया है। तो गॉड कहते हैं कि बेटा रुक जाओ, मुझे इसकी मदद करने दो। लूसीफर अपनी आंखों से देखता है कि उस आदमी ने उस औरत को पूरी तरीके से हील कर दिया और इसके बाद में वो औरत जिंदा हो गई। लूसीफर अपने मुंह से कहता है कि डैड ये आप हैं। लूसीफर इमोशनल होने से ज्यादा गुस्सा हो जाता है और एक जोरदार पंच मार देता है गॉड के मुंह पे। यहाँ क्लोई लूसीफर को कहती है कि तुम बिना पूछे कैसे वहाँ पे चले गए, जब हम लोगों को इस चीज की परमिशन नहीं थी तो तुम वहाँ क्यों गए? तो लूसीफर कहता है कि मैं बस तुम्हारी मदद करना चाहता था इस केस में, और रही बात यहाँ आने की तो ये मेरा कुछ पर्सनल मैटर भी है, इसी कारण मैं यहाँ पागल बन के एडमिट हो गया ताकि मैं तुम्हें खुफिया इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ। यहाँ पे क्लोई इस मेंटल असाइलम के डॉक्टर से आके मिलती है जो कि पेशेंट्स के बिहेवियर के बारे में पूछ रही थी। वो डॉक्टर भी यहाँ पे कॉपरेट करता है और इसी के साथ क्लोई के साथ थोड़ा बहुत फ्लर्ट भी करता है और अपना नंबर शेयर करता है कि तुम्हें कभी भी कोई जरूरत किसी पेशेंट के बारे में पूछने की तो तुम मुझसे आके बात कर सकती हो। यहाँ पे गॉड जॉनसन के पास में लूसीफर आ खड़ा होता है और वो बोलता है कि आप डेड हो सकते हैं, मुझे इस चीज पे बिलीव नहीं है, आप आखिर यहाँ पे क्यों आए हैं? तो गॉड बोलते हैं कि बेटा तुम आखिर मुझसे इतना नाराज हो क्यों, मुझे तो यही समझ में नहीं आता। तो लूसीफर कहता है कि आपने मुझे हेल भेज दिया, हेवन से निकाल दिया, इससे बदतर आप मेरे लिए और क्या जिंदगी चुन सकते थे। तो गॉड कहते हैं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। लूसीफर कहता है कि सब कुछ गॉड की मर्जी से होता है, अगर मॉम यहाँ होती तो वो सब कुछ समझ सकती थी। तो गॉड कहते हैं कि क्या तुम्हारी मॉम भी यहाँ पर है? मुझे आज भी याद है कि हमारी पहली मुलाकात कैसे हुई थी, हर तरफ अंधेरा था। तो लूसीफर कहता है कि भले ये बातें सुनने में अच्छी लगती हूँ, लेकिन आप आज भी वही इंसान हैं जिसने मेरे साथ में बहुत बुरा सलूक किया था और मैं आपको इस चीज के लिए कभी माफ नहीं करूंगा। और इसी टाइम पे एंट्री होती है लिंडा की, जिसे लूसीफर ने बुलाया था।
यहाँ मेज के पास में क्लोई का कॉल आता है जो कि डॉक्टर से रिलेटेड बात कर रही थी। तो मेज बिना सुने ही बोल देती है कि तुम तो सीधा उसके साथ में डेट पे चली जाओ, बाकी सारा इंतजाम मैं कर लूंगी। तो क्लोई बोलती है कि मैं उसके साथ कोई डेट प्लान नहीं कर रही हूँ मेज, बस हम लोग मिलने वाले हैं क्योंकि मुझे इस केस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पूछनी है। यहाँ पे क्लोई एला के पास में पहुंचती है और एला को कहती है कि तुम मुझे पागल मत समझना, लेकिन क्या मैं तुमसे कुछ बात कर सकती हूँ, क्योंकि लूसीफर ने क्लोई को कहा था कि मुझे पता है कि उस आदमी का मर्डर किसने किया था जो हमें शुरुआत में मिला था। क्लोई ने जब उससे पूछा था कि वो कौन था तो लूसीफर ने कहा सांता क्लॉज। इसके बाद में क्लोई को लगा कि लूसीफर सच में पागल हो चुका है और अच्छी बात है कि वो मेंटल असाइलम में ही है। इसी कारण वो एला से पूछती है कि क्या तुम इस मर्डर को किसी सांता क्लॉज से जोड़ सकती हो। तो एला कहती है कि क्लोई तुम बिल्कुल सही हो, मुझे इससे रिलेटेड ही बात करनी है। मुझे उस बॉडी पे एक व्हाइट कलर का बाल मिला है जो कि बिल्कुल सांता क्लॉज से मैच करता है। यहाँ पे क्लोई को एक दूसरे पेशेंट पे शक होने लगता है। दूसरी तरफ लिंडा की हालत बहुत खराब थी क्योंकि उसके सामने पहली बार गॉड आए थे। वो कहती है कि मैं उनके सामने झुकी तक भी नहीं। तो लूसीफर कहता है कि तुम्हें तो उससे दूर रहना चाहिए, वो बहुत बुरा इंसान है और सबसे बुरी चीज ये है कि उनके दिल में अभी भी मॉम के लिए प्यार है। तो मैं अब ये करने वाला हूँ कि इन दोनों को वापस से मिलवा दूंगा क्योंकि मॉम उनसे बहुत ज्यादा नफरत करती है और इसी कारण ये दोनों एक दूसरे को ही नफरत की आग में मार देंगे। पे लूसीफर का नेक्स्ट प्लान था कि वो अपने डैड यानी कि गॉड को अपनी मॉम यानी कि शार्लेट से मिलवाए। इसी कारण उन्हें हॉस्पिटल से भागना था। लूसीफर यहाँ पे सारे पागलों को इकट्ठा करता है और बोलता है कि इस पूरे हॉस्पिटल को आग लगा दो, हर जगह कपड़े फेंको, लाइटें ऑन ऑफ करो, जो तुम्हारी मन की मर्जी हो वो सब कुछ करो। और उसके बाद में यहाँ पे रहने वाले सारे पागल आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके थे और लिंडा ने इन दोनों को रेस्क्यू कर लिया था और बाहर ले आई थी। दूसरी तरफ क्लोई अब डॉक्टर से मिलने के लिए रेडी थी तो मेज ने कहा कि तुम लोग आज यहीं पे डिनर करने वाले हो। मेज ने यहाँ पे साथ देने के लिए एमिनेडेल को भी बुला लिया था। यहाँ शार्लेट को लक्स के अंदर लूसीफर ने इनवाइट किया था कि मुझे आपसे कुछ बात करनी है, लेकिन उसके सामने खड़े थे गॉड। तो गॉड शार्लेट को देख के कहते हैं कि तुम आज भी बहुत खूबसूरत लगती हो। ये चीज लूसीफर और लिंडा बैठ के काफी दूर से देख रहे थे और तमाशा देख रहे थे कि गॉड और गॉडेस के बीच में अब क्या नया ड्रामा होने वाला है। शार्लेट गॉड के पास में जाती है और कहती है कि ये आप है हस्बैंड, मुझे आपकी बहुत याद आई थी। इसके बाद में शार्लेट गॉड के कुछ नजदीक जाती है और अच्छा खासा किक लगा देती है गॉड को, जो कि किसी भी लड़के को देखने के बाद में काफी ज्यादा पेन फील होने वाला है। दूसरी तरफ जहां क्लोई और डॉक्टर को टाइम स्पेंड करना था, वहीं पे मेज और एमेनेडिल डॉक्टर को थोड़ा बहुत परेशान कर रहे थे, लेकिन तब वहां से एमेनेडिल और मेज थोड़ा साइड में हो जाते हैं। बातों ही बातों में एमेनेडिल के मुंह से निकल जाता है कि हम सब लोग वापस से सिल्वर सिटी जाने वाले हैं। मेज के चेहरे से सारे रंग उड़ जाते हैं। एमेनेडिल कहता है कि मुझे ये बात पता है कि तुम्हें किसी ने भी ये बात नहीं बताई थी। यहाँ क्लोई डॉक्टर के साथ में थोड़ा कंफर्टेबल हो रही थी ताकि वो उन पागलों के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल सके, लेकिन वो डॉक्टर इस बात को पकड़ लेता है और इसी के साथ में डॉक्टर के पास कॉल आता है कि उस हॉस्पिटल के अंदर सारे पागल भाग चुके हैं, वो भी आग लगा के, जिसे भगाने वाले लूसीफर और गॉड जॉनसन ही हैं।
दूसरी तरफ शार्लेट लूसीफर को कहती है कि हमारा सारा प्लान खराब हो चुका है, हम लोगों को हेवन जाना था, वहाँ के दरवाजे तोड़ने थे और वहाँ पे राज करना था, लेकिन गॉड तो अब यहीं पे पहुँच चुके हैं। तो लूसीफर कहता है कि मॉम ऐसा कुछ नहीं है, ये आपसे अभी भी बहुत प्यार करते हैं। और तभी वहाँ पे गॉड आगे आके शार्लेट से बातें करने लगते हैं कि तुम आज भी उतनी ही ब्राइट हो जितना आज से काफी सालों पहले थी, क्या तुम मेरे साथ डांस करना पसंद करोगी? शार्लेट को भी एक मोमेंट के लिए लगता है कि वो सच में गॉड है और उन्हीं के साथ वो काफी खुश थी और माफी भी मांगती है कि सारी गलतियां आपने नहीं बल्कि कुछ गलतियां मैंने भी की थी। लेकिन तभी वहाँ पे क्लोई पहुंच जाती है बाकी पुलिस वालों को लेके, जो कि गॉड जॉनसन को अपने साथ अरेस्ट करके ले जाते हैं। यहाँ पे लूसीफर अभी भी हॉस्पिटल के अंदर ही था, जिसका भी दवाई लेने का टाइम था। क्लोई यहाँ पे डॉक्टर से माफी मांगती है और कहती है कि मेरा ऐसा कुछ करने का मीन नहीं था, लेकिन ये सब कुछ केस से जुड़ा हुआ है और हमारे काम के अंदर ऐसा होता रहता है। तो वो डॉक्टर वहाँ पे क्लोई की हेल्प करता है और कहता है कि मेरे पीछे से अगर कोई फाइल गायब हो जाए तो ये मेरे हाथ में नहीं है। That means Chloe को उसने सारे पेशेंट्स की फाइल दे दी थी। क्लोई वहाँ पे एक पिक्चर देखती है जिसके बीच में सांता क्लॉस खड़ा था और ये पिक्चर देखते ही वो डॉक्टर को कहती है कि क्या आप मुझे बता सकते हैं कि सांता क्लॉसेस के कपड़े कहाँ पड़े हैं। वो डॉक्टर और क्लोई कबर्ड को खोलते हैं जिसमें एक बॉक्स के अंदर सांता क्लॉसेस का पूरा ड्रेस पड़ा था, लेकिन कैप और मास्क गायब थे। यहाँ लूसीफर को जो मेडिसिन मिले थे वो मेडिसिन नहीं बल्कि हैवी ड्रग थे, इसी कारण लूसीफर होश में नहीं था और पीछे से आके लूसीफर को कोई हिट करता है, जहाँ उसकी आंखें सीधा स्ट्रेचर पे खुलती है और इसी के साथ वहाँ पे गॉड जॉनसन भी थे। हमें पता चलता है कि ये सांता क्लॉस एक फीमेल है जो कि लूसीफर के ऊपर चाकू रख के बोलती है कि सच सच बताओ कि तुमने पुलिस वालों को क्या बताया है। तो लूसीफर कहता है कि मैंने बता दिया है कि सांता क्लॉस ने उस आदमी को मारा था। गॉड जॉनसन बोलते हैं कि नर्स किप्सी आप ऐसा क्यों करना चाहती है। अब हम लोगों को पता चलता है कि जिसने मर्डर किया था वो इस हॉस्पिटल की एक नर्स स्टाफ थी। यहाँ क्लोई उस बॉक्स के ऊपर लगे फिंगरप्रिंट को चेक करती है और एला को इन्फॉर्मेशन भेजती है, जहाँ पे एला उस फिंगरप्रिंट को चेक करके एक नाम बताती है। डॉक्टर उसका चेहरा देखते ही बता देता है कि ये तो हमारी नर्स है जो कि नर्स किप्सी है। यहाँ पे वो नर्स लूसीफर को कहती है कि इस दूसरे आदमी के ऊपर ड्रग्स का असर क्यों नहीं हुआ। तो लूसीफर कहता है कि पागल लड़की, वो गॉड है, उसके ऊपर असर कैसे होगा। दूसरी तरफ लूसीफर कहता है कि मेरे ऊपर इन ड्रग्स ने कैसे असर किया है, इसका मतलब है कि क्लोई आसपास ही है। तब वो नर्स अपनी स्टोरी बताती है और कहती है कि बचपन में मेरी मॉम ने मुझे पूरी तरीके से पागल कर दिया था और हमेशा से मुझे पागल कहा जाने लगा, इसी कारण मैं इसी हॉस्पिटल के अंदर नर्स बन गई। हमने जहाँ बीच में एक सीन देखा था कि गॉड जॉनसन ने एक लेडी को हील किया था, वो इस नर्स की मॉम ही थी, यानी कि इस नर्स ने अपनी मॉम को भी मारने की पूरी कोशिश की थी। तो नर्स कहती है कि अब तो तुम दोनों को मेरी सच्चाई पता चल चुकी है, तो मैं तुम दोनों को ही मार दूंगी। जहाँ नर्स गॉड का बेल्ट का ब्रॉच देख के बोलती है कि ये बेल्ट पहनने की परमिशन वैसे तो किसी को भी नहीं है, चलो ये अच्छी बात है कि उन्होंने तुमसे नहीं लिया और अब तुम दोनों आपस में ही एक दूसरे को मारोगे, जिससे कि मेरे ऊपर कोई शक नहीं आएगा। मैं सीढ़ी लेके अभी आती हूँ। यहाँ गॉड लूसीफर को कहते हैं कि बेटा मुझे ये नहीं पता था कि तुम मुझसे इतनी ज्यादा नफरत करते हो कि तुम खुद चाहते हो कि मुझे कोई मार दे। अगर मुझसे कोई इतनी बड़ी गलती हो गई हो तो लूसीफर मुझे माफ कर दो। लूसीफर ये बातें सुन के काफी ज्यादा इमोशनल हो चुका था, क्योंकि अब उसे अपने फादर से कोई शिकायतें नहीं थी। तभी वहाँ पे क्लोई आ जाती है और लूसीफर कहता है कि डैड अब आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन इससे पहले ही नर्स ने गॉड जॉनसन का बेल्ट उतार दिया था, जिस कारण गॉड जॉनसन बोलने लगता है कि मैं कौन हूँ और मैं यहाँ पे कैसे आया हूँ। तो लूसीफर कहता है कि डैड अब सब कुछ ठीक, हम सारी चीजें संभाल लेंगे। तो गॉड जॉनसन बोलता है कि ये कौन सा सन है, मैं कौन सी सिटी के अंदर हूँ और तुम कौन हो। लूसीफर देखता है कि वो ब्रॉच अब जमीन पे गिर चुका है। वो ब्रॉच लेके जब घर पहुंचता है तो एमेनेडिल कहता है कि ये तो बिल्कुल फ्लेमिंग स्वॉर्ड के अंदर फिक्स हो चुका है। लूसीफर कहता है कि यूरियल ने मरते टाइम सही कहा था कि पीस यहाँ पे है और वो पीस यही हो सकता है, ये मुझे अभी तक समझ नहीं आया। लेकिन जब लूसीफर उस फ्लेमिंग स्वॉर्ड को लेके आगे चलता है तो वो पीस उसमें से निकल के गिर पड़ता है, जिससे लूसीफर और एमेनेडिल सोचते हैं कि अभी भी एक पीस ऐसा है जो कि मिसिंग है। यहाँ पे शार्लेट डैन के पास पहुंचती है और उसे कहती है कि आज मैं अपने एक्स से मिल के आई थी और मुझे एक मोमेंट के लिए लगा कि वो सच में मेरे हस्बैंड हैं। डैन कहता है कि मैं तुम्हारी बातों में नहीं आने वाला हूँ। तब शार्लेट डैन से बहुत रिक्वेस्ट करती है कि बस मुझे आज रात तुम्हारे पास में रहने दो, मैं बहुत ज्यादा डाउन फील कर रही हूँ। दूसरी तरफ अब जब गॉड जॉनसन अपने घर वापस जा रहा था तो लूसीफर कहता है कि आपको आखिरी चीज क्या याद है। तो गॉड जॉनसन बोलता है कि मैंने न्यूयॉर्क सिटी के अंदर एक बेल्ट देखा था जिसे पहनने के बाद मेरी आंख सीधा बेड पे तुम्हारे सामने खुली थी और मुझे लगता है कि उस समय मैंने तुम्हें कुछ उल्टा सीधा बोल दिया था, तो अगर मैंने तुम्हें ऐसा कुछ बोला हो तो बेटा मुझे माफ कर देना। तो लूसीफर कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, आपने मुझे जितना भी बोला है वो सुन के मुझे जितनी खुशी हुई वो मैं बता नहीं सकता हूँ, मुझे आपके अंदर मेरे डैड दिखाई दिए। जाने से पहले गॉड जॉनसन बोलता है कि चलो जो भी हुआ इससे तुम्हें और तुम्हारे फादर के बीच की सारी कड़वाहट दूर हो चुकी होगी। तो लूसीफर बोलता है कि कड़वाहट खत्म नहीं हुई है बल्कि नफरत और ज्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि अब मैं श्योर हूँ कि गॉड मेरे सामने आके ऐसी बात कभी नहीं करने वाले हैं और ना ही वो मुझसे कभी सॉरी बोलेंगे। इस बात से तो मुझे और ज्यादा गुस्सा आ रहा है और उनसे नफरत बढ़ चुकी है। और आखिर में हम देखते हैं कि लूसीफर इतने गुस्से में था कि उसका डेविल फेस सामने आ चुका था। इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। लूसीफर के कुछ एपिसोड पहले हम लोगों ने देखा था कि कैसे हमारी गॉडेस यानी कि शार्लेट की बॉडी के अंदर अब उनकी पावर्स कंट्रोल नहीं हो पा रही थी, इसी कारण वो बाहर निकल रही थी। दूसरी तरफ लूसीफर को अब इस फ्लेमिंग स्वॉर्ड का तीसरा पीस भी ढूंढना था और इससे पहले वाले एपिसोड में तो हम लोगों ने गॉड से भी मुलाकात की थी। इसी के साथ इस एपिसोड नंबर 17 की शुरुआत होती है, जहां हम देखते हैं कि शार्लेट एक आदमी से डील करने के लिए बैठी थी, जहां लूसीफर और एमेनिडिल दूर से उसे देख रहे थे। लूसीफर और एमेनिडिल की आंखों के सामने शार्लेट पैसों से भरा एक ब्रीफ केस एक आदमी को दे देती है, वो भी बिना किसी चीज के। वो दोनों अपनी मॉम के पास में भाग के जाते हैं और कहते हैं कि वो आदमी आपको लूट के चला गया है मॉम। तो शार्लेट कहती है कि नहीं, वो मेरा बहुत पुराना क्लाइंट है, वो बस मेरे लिए उस पीस को लेने के लिए गया है। तो एमेनिडिल कहता है कि मॉम ऐसा कुछ भी नहीं है, वो आपको ये चीज कभी नहीं देने वाला था, अगर उसे देना होता तो वो पहले ही दे देता। शार्लेट को ये चीज सुन के अब डर लगने लगता है और कहती है कि हमें जाके देखना चाहिए। जब लूसीफर, एमेनिडिल और शार्लेट एक कमरे के अंदर पहुंचते हैं तो वो उस आदमी की लाश देखते हैं जिसने शार्लेट से पैसों से भरा ब्रीफ केस लिया था। इस आदमी का नाम जिक था, जो कि एंशिएंट चीजों को स्मगल करता था। लूसीफर कहता है कि जिसने भी जिक को मारा है उसी के पास हमारा ब्रीफ केस भी है और जो भी हो जाए ये केस हमें क्लोई को देना पड़ेगा, नहीं तो हम इस केस को कभी सॉल्व नहीं कर पाएंगे। यहाँ दूसरी तरफ मेज बहुत आग बबूला हो रखी थी, क्योंकि उसे पता चल चुका था कि लूसीफर सिल्वर सिटी उसे अकेला छोड़ के जाने वाला था। इसी कारण वो लिंडा के पास पहुंचती है, लेकिन लिंडा के पास पहले से ही एक प्रॉब्लम उसकी आंखों के सामने खड़ी थी। ये आदमी उस इंस्टीट्यूट का चेयरमैन था जो कि साइकाइट्रिस्ट कम्युनिटी का चेयरमैन था। मेज कहती है कि तुम परेशान क्यों लग रही हो? तो लिंडा कहती है कि कुछ दिनों पहले मैंने लूसीफर की मेंटल असाइलम में से भागने के लिए मदद की थी, इसी कारण मुझे नोटिस मिल चुका है। तो मेज कहती है कि ये भी चीज लूसीफर ने ही की है, आखिर वो हम लोगों को कब तक परेशान करेगा। मैं पहले तुम्हारा केस सॉल्व करती हूँ और उसके बाद में लूसीफर का। यहाँ पुलिस स्टेशन के अंदर लूसीफर और क्लोई बैठ के बात कर रहे थे, जहाँ क्लोई लूसीफर को कहती है कि पार्टनर होने का फर्ज अदा करो और ये सारी फाइलों पे काम करने के लिए मेरी मदद करो। इतनी ही देर में यहाँ शार्लेट आ खड़ी होती है और वो कहती है कि तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा, मेरा एक जिक नाम का क्लाइंट है जो कि मुझसे बात कर रहा था और मुझे लगता है कि वो खतरे में है। तो क्लोई कहती है कि मैं मर्डर इन्वेस्टिगेट करती हूँ, ना कि अगर कोई डर जाए तो उस इंसान को देखने के लिए जाऊंगी। तभी लूसीफर क्लोई के पीछे जाके शार्लेट को इशारे में बताता है कि तुम्हें क्लोई को क्या बताना है। तो शार्लेट सब कुछ गलत सलत बातें बोलने लगती है कि मुझे गोली चलने की आवाज आई थी, वो चिल्ला रहा था। तब क्लोई कहती है कि ये बात तुम्हें पहले बतानी चाहिए थी। यहाँ शार्लेट और लूसीफर को तो पहले से ही पता था कि मर्डर हो रखा है, लेकिन क्लोई तो वही फुल पुलिस वाले टशन के अंदर पहुंचती है गन लेके, जहाँ पे वो डेड बॉडी देखती है। लूसीफर शार्लेट से कहता है कि मॉम अब आप यहाँ से जा सकती हैं, आपका काम खत्म हुआ, आप आगे हम लोग देख लेंगे। तो शार्लेट कहती है कि देखो ना बेटा कितना अच्छा मौका मिला है और इसके कारण हम दोनों को साथ में काम करने का टाइम भी मिल जाएगा। क्लोई शार्लेट को कुछ खास पसंद नहीं करती है, इसी कारण वो शार्लेट को कहती है कि तुम यहाँ से जा सकती हो, तुम्हारा काम खत्म हो चुका है। तो शार्लेट क्लोई को कहती है कि मैं तुम्हारी इस केस में मदद कर सकती हूँ, ये जिक मेरा क्लाइंट था जो कि बियंका के लिए काम किया करता था। तब क्लोई कहती है कि ये तो एक बहुत बड़ा केस है, हो सकता है कि आगे तुम हमारी मदद कर सको। इसके बाद में एला बॉडी को देख के बताती है कि जिक के ऊपर दो शूट हुए थे, एक जो कि उसके पैर से होके निकल गया और दूसरा उसके हाथ से होके सीने में लग गई गोली। यहाँ पे कबट खुला पड़ा है, दैट मीन्स कि जो भी बंदा सामने खड़ा था वो कबट खुलने का ही इंतजार कर रहा था। और तभी एला को वहाँ पे एक फोन मिलता है जो कि एक बहुत बड़ा एविडेंस साबित हो सकता था, इसी कारण अब इस फोन को चेक कराने के लिए भेज दिया गया था। यहाँ पे डैन के सामने शार्लेट आ खड़ी हुई थी जो कि डैन से बात करती है। तो डैन कहता है कि आखिर तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? तो शार्लेट कहती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। तो डैन कहता है कि मैं तुम्हारी बातों में कभी भी नहीं आने वाला। यहाँ एला को पता चलता है कि क्राइम सीन पे जो फोन मिला था और जिसके ऊपर एक लोगो लगा था वो एक चैट नाम के लड़के का म्यूजिक ऑडियो का लोगो है। शार्लेट कहती है कि ये तो बियंका का सबसे छोटा बेटा है जिसे वो अपने बिजनेस से बहुत दूर रखती है और हो सकता है कि अगर हम इसे पकड़े तो शायद बियंका भी हमारे हाथ में लग सकती है। शार्लेट यहाँ पे कहती है कि आज रात बियंका के घर पे पार्टी है जहाँ पे सिर्फ मुझे ही इनविटेशन मिला है। तो लूसीफर शार्लेट को कहता है कि ठीक है आप यहाँ से जा सकती है, उस पार्टी के अंदर मैं और क्लोई चले जाएंगे। तो शार्लेट कहती है कि वो इनविटेशन मेरे नाम पे है तो वहाँ पे मैं जाऊंगी और मेरे साथ में मैं डैन को साथ ले जाऊंगी। तो क्लोई सभी को चुप करा देती है और बोलती है कि वहाँ पे शार्लेट के साथ सिर्फ मैं जाऊंगी। इधर लूसीफर पहुंचता है लिंडा के पास में बात करने के लिए, लेकिन वहाँ पे लिंडा की बजाय मेज मिलती है जो कि कहती है कि ये सब कुछ तुम्हारे कारण हुआ है और अब तुम मेरे साथ चलो ताकि हम ये चीजें ठीक कर सकें।
लिंडा को सस्पेंड कर दिया गया है और अब तुम सबसे पहले मेरे साथ चलो ताकि हम लिंडा की प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। पुलिस स्टेशन के अंदर एमेनाडील अपने भाई लूसीफर को ढूंढता हुआ पहुंचता है, जहां उसे डैन मिलता है। तो डैन कहता है कि लूसीफर तो यहाँ नहीं है, लेकिन मैं किसी काम से जा रहा हूँ, अगर तुम चाहो तो हम दोनों साथ जा सकते हैं। शार्लेट ने पुलिस स्टेशन में पहले ही क्लोई को कहा था कि वो पार्टी काफी हाई फाई होने वाली है, तो तुम कुछ अच्छे कपड़े पहन के आना। और इसके बाद में जो हमें क्लोई की एंट्री दिखाई जाती है वो किसी सुपर मॉडल से बिल्कुल भी कम नहीं थी। ये अब तक का सबसे ब्यूटीफुल ड्रेसअप और मेकअप क्लोई को दिया गया था, जो कि शार्लेट भी देख के चौंक जाती है। वहाँ शार्लेट क्लोई को कहती है कि तुम जाओ बातें करो, तो क्लोई कहती है कि मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली हूँ, बस हमें जाना है और उसे बस खुद के मुंह से उगलवाना है कि वो मर्डर उसने किया था। तो शार्लेट और क्लोई कहते हैं अगर चैट ने जिक को मारा था तो बियंका उसे ऐसे खुलेआम नहीं घूमने देती। फिर क्लोई और शार्लेट को समझ में आता है कि हो सकता है कि बियंका को पता ही ना हो कि चैट ने उसके एक आदमी यानी कि जिक को मार दिया है। यहाँ लूसीफर और मेस पहुँचते हैं उसी चेयरमैन के पास में जिसने कि लिंडा को सस्पेंड किया था। ये दोनों लिंडा की बहुत तारीफ करते हैं, लेकिन फिर भी ये चेयरमैन कुछ भी बात नहीं सुनता है और मुझे तो लगता है कि लूसीफर का एक स्क्रू थोड़ा ढीला भी है, इसी कारण वो उस चेयरमैन के सामने बोल देता है कि लिंडा हर तरीके से एकदम परफेक्ट है, as a psychiatrist, as a personal, हर तरीके से, जिससे कि उस प्रोफेसर को पता चलता है कि लिंडा ने अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ एक कर दी है। इसी चीज को वो नोट भी कर लेता है। दैट मीन्स लिंडा की वापसी का कोई चांस नहीं था। मेस को ये चीज लगती है कि बात यहाँ बिगड़ती जा रही है, इसी कारण वो लूसीफर को उठा के जाने लगती है। तो लूसीफर कहता है कि आखिरी चीज की उसने मेरी जान भी बचाई थी, हालांकि मेरी जान उसने ली भी थी। जान लेना और जान देने वाला सीन गाइस आप लोगों को पता होगा कि जब लूसीफर हेल जाके आया था तो उसे मारने और बचाने के अंदर लिंडा भी शामिल थी। इधर दूसरी तरफ शार्लेट बियंका के पास जाके बोलती है कि क्या तुम्हें पता है कि जिक के मर्डर की बात तुम्हारे बेटे चैट से रिलेटेड है, मुझे काफी स्ट्रॉन्ग सोर्स से पता चला है कि तुम्हारे बेटे चैट ने ही जिक को मारा है। तो बियंका कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता है और बाकी मैं खुद पता लगा लूंगी। और इसी टाइम पे शार्लेट और क्लोई का प्लान काम कर जाता है। बियंका अपने बेटे चैट के पास जाती है और पूछती है कि ये क्या गड़बड़ की है तुमने। तो चैट कहता है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया है, आप मुझे कुछ करने कहाँ देती है। तो बियंका कहती है कि लोगों को तुम पे शक क्यों है जिक के मर्डर में। तो चैट कहता है कि मॉम मैंने उसे रास्ते से हटा दिया, वो खुद का एक पर्सनल बिजनेस स्टार्ट कर रहा था जो कि हमें कभी नहीं बताता। तो बियंका कहती है कि वो जिन चीजों को स्मगल कर रहा था उस बिजनेस से मैं थर्टी परसेंट अर्न करती हूँ और तुमने उसी इंसान को मार दिया। तब चैट को समझ में आता है कि उसके मॉम के बिजनेस के बारे में तो उसे कुछ भी नहीं पता। यहाँ बियंका चैट को साइड में लेके जाती है, जो कि सारी चीजें क्लोई भी देख रही थी। बियंका चैट से पूछती है कि पुलिस वालों को तुम पे आखिर शक क्यों है। तो चैट कहता है कि हो सकता है मेरा फोन वहाँ पे गिर गया हो। बियंका कहती है कि तुम्हारे फोन में क्या था ऐसा। तो चैट कहता है कि उसमें सारी बिजनेस से रिलेटेड चीजें रखी हुई थी। बियंका चैट पे फिर से गुस्सा करती है कि तुम पागल हो क्या, बिजनेस से सारी रिलेटेड चीजें अपने फोन में भला कौन स्टोर करके रखता है। ये चीज क्लोई को पता चल चुकी थी कि ये फोन बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन नेक्स्ट मोमेंट पे ही उसके सामने बियंका आ खड़ी होती है। दूसरी तरफ एमनेडील और डैन आपस में ड्रिंक शेयर कर रहे थे।
डैन को अभी भी लगता है कि शार्लेट के साथ में एमिनेडिल और लूसीफर का कोई सीन है, तो एमिनेडिल बहुत साफ शब्दों में क्लियर करता है कि सच बता रहा हूँ डैन, जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है। दूसरी तरफ बियंका क्लोई के सामने खड़ी थी, वो भी अपने सारे लोगों के साथ में। बियंका कहती है कि पार्टी में आए हर एक इंसान को मैं जानती हूँ सिवाय तुम्हारे, तो तुम कौन हो। यहाँ पे क्लोई फंस चुकी थी क्योंकि वो शार्लेट का नाम भी नहीं ले सकती थी, नहीं तो शार्लेट भी यहाँ पे पकड़ी जाती। इसी कारण वो बोलती है कि मैं तो चैट से मिलने आई हूँ, मैं चैट के म्यूजिक ऑडियो की बहुत बड़ी फैन हूँ और मैं चैट से बहुत प्यार करती हूँ। और इसके बाद में वो चैट का रिकॉर्ड किया हुआ गंदा सा गाना गाने लगती है, जिससे बियंका को उसके ऊपर शक नहीं होता और वो उसे पार्टी से बाहर निकाल देती है। ठीक इसी के बाद में क्लोई डैन को कॉल करती है और कहती है उस फोन को जल्दी से स्टार्ट करवाओ, उसमें बियंका के खिलाफ सारे एविडेंस हैं। दूसरी तरफ मेज एकदम गुस्से में आके लूसीफर से बात करने लगती है। बात से ज्यादा वो अपने हाथ और पैर दोनों चला रही थी, जो कि कभी लूसीफर के मुंह पे पड़ रहे थे तो कभी आप स्क्रीन पे देख ही लीजिए कि कहाँ पड़ रहे थे। मेज लूसीफर को कहती है कि तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। तब लूसीफर को समझ में आता है कि तुम इस बात से इतना ज्यादा गुस्सा हो, तुम्हें किसने कहा कि मैं तुम्हें अकेला छोड़ के चला जाऊंगा। तो मेज कहती है कि तुमने ही तो एमिनेडिल को कहा है कि तुम शार्लेट और एमिनेडिल सब जने सिल्वर सिटी चले जाओगे, वो भी मुझे बिना बताए। तुमने क्या एक बार इस बारे में सोचा भी है? तो लूसीफर कहता है कि एक मिनट के लिए मेरी बात तो सुनो। मेज यहाँ पे बिल्कुल नहीं रुकती है और अगले मोमेंट में हम लोगों ने देखा था कि ये दोनों बहुत ज्यादा खून खराबा कर चुके थे, एक दूसरे को इतना मार चुके थे ये लोग कि हर जगह से खून निकलने लगा था। तब लूसीफर मेज को बताता है कि मैं सिल्वर सिटी जाने वाला हूँ, ये सच है, लेकिन कितने दिनों के लिए जाने वाला हूँ और किस रीजन से जाने वाला हूँ ये तुम्हें नहीं पता है। तो मेज कहती है कि that means तुम एमिनेडिल और शार्लेट को भी धोखा दे रहे हो। तो लूसीफर कहता है कि बिल्कुल। तो मेज कहती है कि ये तो उससे भी ज्यादा बदतर बात हुई, तुम मुझे तो धोखा दे ही रहे हो, इसके साथ में उन लोगों को भी धोखा दे रहे हो, तुम बिल्कुल अपने मॉम और डैड जैसे ही हो। यहाँ क्लोई, डैन और एला खड़े थे जो कि फोन के पासवर्ड क्रैक करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फिर भी वो पासवर्ड क्रैक नहीं कर पाए। इधर लिंडा के सामने लूसीफर और मेज बैठे थे जो कि बहुत ज्यादा इंजर्ड हो रखे थे। लिंडा कहती है कि अब हालांकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ तो मैं घुमा फिरा की बातें नहीं करूंगी। लूसीफर साफ सी बात है कि तुम्हें मेज की फीलिंग्स की कदर करनी चाहिए थी। तो लूसीफर कहता है कि उसे इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता है और जब वो मेज की तरफ देखता है तो मेज रो रही थी। तो लूसीफर कहता है कि आज से पहले उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था। तो लिंडा लूसीफर के ऊपर और जोर से चिल्लाती है कि तुम लोग अकेले जाने वाले थे, वो भी उसे बिना बताए, तो उसे बुरा तो लगना ही था। तब लूसीफर देखता है कि मेज बहुत ज्यादा हर्ट हो चुकी है, तब वो मेज से माफी भी मांगता है। यहाँ दूसरी तरफ बियंका पहुंची थी शार्लेट के पास में एक डील लेके। वो शार्लेट को कहती है कि तुम जो चीज स्मगल करवा रही थी जिग से वो मुझे पता चल चुकी है, मैं तुम्हें वो चीज लाके दे दूंगी, लेकिन इसके बदले में मुझे चैट का फोन तुम लाके दो। तो शार्लेट कहती है कि ये चीज तो पॉसिबल नहीं है। तो बियंका कहती है कि मुझे अच्छे से पता है कि तुम क्या चीज स्मगल करवा रही थी, तो अगर तुमने मुझे चैट का फोन नहीं लाके दिया तो वो चीज तुम्हें कभी भी नहीं मिल पाएगी। अब शार्लेट के पास कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि वो जो चीज स्मगल करवा रही थी वो फ्लेमिंग स्वॉर्ड का तीसरा पीस था। इसी कारण वो चैट का फोन चोरी करने के लिए पहुंच जाती है पुलिस स्टेशन में, जहाँ पे एला अभी भी पासवर्ड क्रैक करने की कोशिश ही कर रही थी।
एला नासमझी में शार्लेट को बोल के चली जाती है कि तुम जरा इस फोन का ध्यान रखना, मैं एक मिनट में वापस आती हूँ। शार्लेट को मौका मिल चुका था उस फोन को चुराने का, लेकिन जैसे ही वो पलट के देखती है तो उसके सामने क्लोई खड़ी थी। यहाँ क्लोई लूसीफर के पास में पहुँचती है, जिसके साथ वो सिंपैथी जताने की कोशिश करती है। क्लोई कहती है कि अब मुझे सब कुछ समझ में आ चुका है कि तुम्हारा और शार्लेट का रिलेशन इतना अजीब सा क्यों है। तो लूसीफर कहता है कि अब क्या कर दिया है शार्लेट ने। तो क्लोई कहती है कि मुझे सब कुछ पता चल चुका है कि शार्लेट तुम्हारे स्टेप मॉम है। तो लूसीफर मन ही मन मुस्कुरा रहा था और कहता है कि आगे बताओ तुम्हें आगे और क्या पता चला है। तो क्लोई कहती है कि उसने बताया कि तुम्हारे फादर के साथ उसके रिलेशन बिल्कुल अच्छे नहीं है, मानो कि हेल के जैसे, और तुम बच्चे बड़ी मुश्किल से बड़े हुए हो। दूसरी तरफ अब शार्लेट चैट का फोन लेके बियंका के पास में पहुंचती है। बियंका सबसे पहले इस फोन को स्कैन करवाती है कि कहीं इसकी कॉपी तो नहीं बनी हुई है, और जब पता चलता है कि ये बिल्कुल सेफ है तो वो शार्लेट को ड्रिंक भी ऑफर करती है। यहाँ क्लोई ने शार्लेट के ड्रेस में एक माइक फिक्स कर रखा था, जो कि वो एक वैन में बैठ के लूसीफर और क्लोई दोनों सुन रहे थे। वादे के मुताबिक अब बियंका शार्लेट को एक चाबी देती है। शार्लेट कहती है कि ये हमारी डील बिल्कुल भी नहीं थी, और तब तक शार्लेट अपना माइक भी खराब कर चुकी थी ताकि क्लोई उसकी बात सुन ना पाए। यहाँ शार्लेट बियंका को कहती है कि तुम्हारे साथ मेरी ये डील नहीं हुई थी, और इधर क्लोई को लगता है कि या तो शार्लेट मुसीबत में है या फिर वो हमारे साथ में ही गेम खेल रही है। इसी कारण वो सारे पुलिस वालों को लेके पहुंच जाती है बियंका के घर पे, जहाँ पे क्लोई शार्लेट को कहती है कि मुझे तुम्हें चेक करना पड़ेगा। तो शार्लेट कहती है कि जरूर तुम मुझे चेक कर सकती हो, लेकिन चेक करने पे क्लोई को कुछ भी नहीं मिलता है क्योंकि वो चाबी अभी लूसीफर के हाथ में थी। उसी चाबी के लॉकर से लूसीफर को एक बुक मिलती है, तो शार्लेट बुक देख के भड़क जाती है और कहती है कि जिक हमारे लिए ये स्मगल कर रहा था, इसे बैठ के पढ़ेगा कौन और आखिर वो तीसरा पीस हो कैसे सकता है। वो लूसीफर को कहती है कि इसे पढ़ के बताओ, तो लूसीफर कहता है कि मुझे लैंग्वेजेस बोलनी आती है, पढ़नी नहीं आती है। तभी एमेनाडील कहता है कि ये समारियन है, मैं इसे पढ़ सकता हूँ। शार्लेट कहती है कि तुम मेरे होनहार बच्चे हो, लेकिन तुम इतना टाइम नहीं लगा सकते हो, तुम्हें इसे जल्दी पढ़ना पड़ेगा। तभी लूसीफर शार्लेट को कहता है कि मॉम आखिर बात क्या है। तो शार्लेट कहती है कि बेटा बस मुझे जल्दी से सिल्वर सिटी जाना है अपने सारे बच्चों से मिलने के लिए। एमेनाडील और लूसीफर समझ जाते हैं कि जरूर शार्लेट उनसे कोई बात छुपा रही है। इधर क्लोई के पास में डैन आके बैठता है, तो क्लोई डैन को भी बताती है कि क्या तुम्हें पता है कि शार्लेट लूसीफर की स्टेप मॉम है, जिससे डैन को पता चलता है कि ओ माय गॉड, अब समझ में आया कि लूसीफर इतना गुस्सा क्यों होता है। क्लोई मजाक में एक डायलॉग और बोलती है कि अगर कल को मान लो तुम्हारी अगर शार्लेट से शादी हो जाए तो तुम लूसीफर के स्टेप डैड बन जाओगे, जिस बात पे ये लोग बहुत हंसते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि शार्लेट से मिलने के लिए चैट पहुंचता है, जहाँ पे शार्लेट कहती है कि चैट मुझे सच सच बताओ कि जिक ने आखिर क्या स्मगल किया था। तभी चैट अपने पॉकेट में से एक ब्लेड निकालता है, शार्लेट के ऊपर सीधा उस ब्लेड से बहुत बुरी तरीके से अटैक कर देता है और वो ब्लेड शार्लेट के पेट में लगने के कारण उसे बहुत पेन होने लगता है। लेकिन जब शार्लेट अपने पेट से उस ब्लेड को बाहर निकालती है तो उसमें बहुत पावरफुल रोशनी निकलती है। चैट उसके सामने ही खड़ा था और उस रोशनी के कारण चैट जल के मर जाता है। इससे हमें पता चलता है कि शार्लेट की बॉडी के अंदर ब्लड नहीं बल्कि पावरफुल रोशनी भरी हुई है, जिससे कोई भी इंसान जल सकता है। शार्लेट इसे रोकने के लिए क्या करेगी ये हमें आगे पता चलेगा। एपिसोड के आखिरी सीन में हम देखते हैं कि एमेनेडील और लूसीफर बैठे थे। एमेनेडील बताता है कि इस बुक में लिखा है कि आखिरी पीस जिसके पास में भी है वो गॉड के सबसे फेवरेट सन के पास में है। तो लूसीफर कहता है कि यूरियल ने कहा था कि वो आखिरी पीस यहीं पे है और तुम कह रहे हो कि वो गॉड के सबसे फेवरेट सन के पास है, दैट मीन्स एमेनेडील वो तुम्हारे पास है। तो एमेनेडील लूसीफर को कहता है कि गॉड के सबसे फेवरेट बेटे तुम ही हो, तो तुम बताओ कि जब तुम अर्थ पे आए थे तो अपने साथ में क्या लाए थे। लूसीफर कहता है कि मेरे पास सिर्फ मेरे विंग्स थे। एमेनेडील को लगता है कि लूसीफर के हाथ की रिंग शायद वो तीसरा पीस हो सकती है, लेकिन तब लूसीफर कहता है कि एमेनेडील अपनी तरफ देखो। एमेनेडील खुद अपनी आंखों से देखता है कि ये फ्लेमिंग स्वॉर्ड उसके गले में पहने हुए लॉकेट से काफी ज्यादा अट्रैक्ट हो रही थी, यानी कि वो तीसरा पीस एमेनेडील के पास था, जिसे लूसीफर देख के कहता है कि गॉड ने फ्लेमिंग स्वॉर्ड का रक्षक तुम्हें बनाया था, यानी कि उनके फेवरेट बेटे तुम हो। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। जब बात Lucifer Season 2 के आखिरी एपिसोड की हो रही हो तो आप सभी लोग समझ जाइए कि वो एपिसोड कितना इंटरेस्टिंग और कितना ज्यादा माइंड ब्लोइंग होने वाला है। इस एपिसोड के अंदर हमें इमोशंस तो दिखाई देंगे ही, साथ ही साथ कुछ ऐसे सस्पेंस जो कि हमें अगले सीजन से जोड़ते हैं। कैसा हो जब गॉडेस को पता चले कि उसका डेविल बेटा उनसे कोई बात छुपा रहा हो, और अब जब गॉडेस को गुस्सा आ जाए तो वो अपना गुस्सा किस पे उतारने वाली है। और इसी के साथ गाइस इस एपिसोड का एक लास्ट सीन है जो कि मैं आपको अभी नहीं बताऊंगी, क्योंकि एक वही सीन है जो कि हमारे तीसरे सीजन का बेस होने वाली है। गाइस मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि इस एपिसोड में बहुत सारी चीजें हैं, तो अगर आपको मेरे वॉइस और वीडियो के अंदर कुछ ट्रांजेक्शन की कमी लगे तो आप उसे प्लीज थोड़ा सा इग्नोर करिएगा। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं Lucifer Season 2 के एपिसोड नंबर 18 को, जहां पे हमने पहले देखा था कि इस पूरी फैमिली ने फ्लेमिंग स्वॉर्ड के हर एक पार्ट को ढूंढने में काफी ज्यादा मेहनत की थी और आखिरकार इन लोगों को अपना तीसरा पीस मिल चुका था जो कि एमेनेडील के गले का लॉकेट था। एपिसोड का फर्स्ट सीन हमें ये दिखाया जाता है कि शार्लेट ने जब चैट को पूरी तरीके से जला दिया था, शार्लेट को अपने बॉडी में से उस रोशनी को निकलने से रोकना था। इसी कारण शार्लेट अपने पेट पे स्टेपल कर लेती है और फिर फोन करती है कि मुझे एक फेवर चाहिए। इसका मतलब था कि शार्लेट को बॉडी ठिकाने लगानी थी। यहाँ पे एमेनेडील सातवें आसमान में था कि डैड का सबसे फेवरेट सन मैं हूँ, और इसी कारण वो लूसीफर के साथ में बच्चों के जैसे खेलने लगता है और उसे वो लॉकेट देने से मना कर देता है। लूसीफर कहता है कि एमेनेडील ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और आखिर अब जब ये तुम्हें मिल चुकी है तो मुझे ये जल्द ही दे दो। तो एमेनेडील बोलता है कि नहीं भाई, अब मैं बदल चुका हूँ, जैसा कि मुझे पता चल चुका है कि मैं ही इस फ्लेमिंग स्वॉर्ड का रक्षक हूँ, तो मैं ये तुम्हें नहीं देने वाला हूँ, मुझे थोड़ी देर इन चीजों को समझने दो। ये कहकर एमेनेडील लक से चला जाता है। जहाँ पे अगला सीन हम देखते हैं कि शार्लेट पहुंचती है लिंडा के पास में अपनी बॉडी पे स्टिचेस कराने के लिए। तो लिंडा कहती है कि मैं डॉक्टर हूँ लेकिन मैं मेडिकल स्टूडेंट नहीं हूँ, मुझे कहीं स्टिचेस करने नहीं आते हैं। तो शार्लेट कहती है कि तुम ही सिर्फ एक ऐसे इंसान हो जो कि हमारी पूरी फैमिली के बारे में जानती है और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हारे लिए कुछ अच्छा नहीं होगा। तो लिंडा डर के मारे बोलती है कि मैं जरूर स्टिचेस ट्राई कर सकती हूँ। जैसे ही शार्लेट अपनी ड्रेस हटाती है कि तभी उसकी बॉडी से निकली काफी तेज लाइट लिंडा की ऑफिस की दीवार से आर पार निकल जाती है और वो दीवार चल जाती है, जिसे देख के लिंडा इतनी डर चुकी थी कि वो अपने मुंह से बोलती है कि क्या तुम्हें लूसीफर ने मारा है। शार्लेट इस बात को समझ तो चुकी थी लेकिन वो उसे इग्नोर करती है। तो लिंडा कहती है कि मैंने कोई फ्लेमिंग स्वॉर्ड के बारे में सुना था, हो सकता है आप लोगों के बीच में कोई झगड़ा हुआ हो। और तब लिंडा वहाँ से टेप निकालती है जिससे कि वो शार्लेट के ऊपर लगा देती है। यहाँ आगे लूसीफर और क्लोई एक क्राइम सीन पे पहुंचते हैं, जहाँ पे लूसीफर कहता है कि कभी कभार लोगों का दिमाग खराब हो जाता है, जैसे कि मेरा भाई एमेनाडील। अब जब ये सब लोग बॉडी को देखते हैं तो एला बताती है कि इसकी पूरी बॉडी को ब्लीच कर दिया गया है और इतनी दर्दनाक मौत तो किसी ऐसे इंसान ने दी होगी जिसे दर्द देना बहुत पसंद होगा। और तभी लूसीफर वहाँ से ये बात कह के चला जाता है कि मुझे कोई इंपॉर्टेंट काम करना है, मैं उसे खत्म करके आता हूँ। यहाँ लूसीफर एमेनाडील को ढूंढने के लिए लिंडा के पास में पहुंचता है। तो लिंडा कहती है कि तुम्हारे फैमिली का कोई मेंबर मेरे ऑफिस में नहीं है, लेकिन लिंडा ने अपने आंखों से इशारे किए थे कि उसके कैबिन में कोई है। जब लूसीफर दरवाजा खोल के अंदर पहुंचता है तो वहाँ वो शार्लेट को देखता है और पूछता है कि आप दोनों यहाँ पे क्या कर रही हैं एक साथ। तो शार्लेट कहती है कि तुम्हें इससे मतलब नहीं होना चाहिए। इन्हीं बातों के बीच में लूसीफर वहाँ दीवार पे हुए होल को देख लेता है और पूछता है कि आखिर बात क्या है मॉम, सच बताओ। तो शार्लेट कहती है कि बस ज्यादा कुछ नहीं हुआ, चैट मेरे पास ब्लेड लेके पहुंचा था और उस लड़के ने मेरे ऊपर अटैक किया, जिसके कारण मेरी बॉडी से बहुत तेज लाइट निकली और उसी को स्टिच कराने के लिए मैं यहाँ पे पहुंच चुकी थी। तो लूसीफर कहता है कि मॉम अब तो हमें एमेनाडील को और जल्दी ढूंढना पड़ेगा। तो शार्लेट कहती है कि एमेनाडील का इससे क्या लेना देना है। तो लूसीफर कहता है कि मॉम आपकी बॉडी के अंदर पावर इतनी ज्यादा बढ़ती जा रही है कि एक दिन ये इंसानी बॉडी फट जाएगी और हम लोगों को अब फ्लेमिंग स्वॉर्ड का तीसरा पीस भी मिल चुका है। ये बात सुन के शार्लेट बहुत खुश हो चुकी थी और बोलती है कि तो फिर जल्दी से हम लोगों को चलना चाहिए। जाने से पहले शार्लेट लूसीफर को बताती है कि मैं तुम्हें एक छोटी सी बात कहना भूल गई थी, हालांकि हमारी जो वो लाइट निकली थी उससे एक इंसान मर चुका है। तो लूसीफर कहता है कि नहीं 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 मॉम, मैं जस्ट अभी अभी एक मर्डर सीन से आया हूँ और ये मत कहना कि वो इंसान चैट ही था और उस केस पे क्लोई काम कर रही है जो कि बहुत स्मार्ट है और आपके बारे में पता लगा लेगी। यहाँ पे एमेनाडील अभी भी लूसीफर को नहीं मिला था, इसी कारण वो मेज को ढूंढता हुआ उसके घर पे पहुंच जाता है, जहाँ पे ट्रिक्सी एक हॉस्पिटल वाला गेम खेल रही थी। खैर मेज इस ड्रेसअप के अंदर बड़ी ही क्यूट लग रही थी, जहाँ पे लूसीफर कहता है कि आज तुम्हें एक बाउंटिंग हंटिंग करनी है जो कि है एमेनाडील की, तुम्हें उसे जल्द ही ढूंढना पड़ेगा क्योंकि मॉम की बॉडी के अंदर लाइट नहीं रह पा रही है और एमेनाडील को तीसरा पीस मिल चुका है। तो मेज कहती है कि अच्छा होगा तुम्हारी मॉम मर जाएगी तो मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है। तो लूसीफर कहता है कि उसके आसपास में बहुत लोग होंगे जिससे कि काफी लोगों को खतरा भी है। और इसके बाद में मेज कहती है कि मैं फ्री में कोई काम नहीं करने वाली हूँ तुम्हारा। यहाँ पे क्लोई हेक्टर को बुलाती है। ये चैट का भाई था और बियंका का बेटा था जो कि मैक्सिको में रहता था। क्लोई पूछती है कि क्या तुम्हें किसी पे शक है? तो हेक्टर बताता है कि मुझे पता है कि क्लोई तुमने ही मेरी मॉम को अरेस्ट किया है और मुझे ये भी पता है कि चैट का मर्डर हो चुका है जिसके केस पे तुम काम कर रही हो। तो क्लोई बताती है कि हेक्टर मैं सच बता रही हूँ, मैं इस केस पे उतने ही शिद्दत से काम करूंगी जितना कि हर केस पे काम करती हूँ। इधर लूसीफर एला के पास पहुंचता है जो कि चेक करने के लिए गया था कि कहीं एला को कोई एविडेंस तो नहीं मिल गया है। तो एला कहती है कि अभी तक तो कुछ भी नहीं मिला है मुझे, लेकिन अगर कोई पिक्चर मिल जाती तो अच्छा रहता। तो क्लोई कहती है कि वो बहुत सुनसान जगह थी जहाँ पे कोई कैमरा नहीं था। तभी लूसीफर कहता है कि हर एक चीज ऊपर वाला देख रहा है और तभी एला को क्लिक होता है कि सैटेलाइट सैटेलाइट ने जरूर उस गाड़ी को कैप्चर किया होगा जो कि इस बॉडी को लेके आई थी। यहाँ पे एमेनाडील अपनी फैमिली प्रॉब्लम से परेशान होने के कारण डैन के साथ में इम्प्रूव करने के लिए पहुंच चुका था, जो कि बिल्कुल भी अच्छे से इम्प्रूव नहीं कर रहा था और अपनी एंजल और डेविल फैमिली के बारे में सभी के सामने कुछ भी बोले जा रहा था। दूसरी तरफ क्लोई और लूसीफर उसी क्राइम लोकेशन पे पहुंचते हैं जहाँ पे वो जली हुई डेड बॉडी को रखा गया था। लूसीफर बार बार में क्लोई का ध्यान भटका रहा था कि कहीं क्लोई ये ना पता कर ले कि उस बॉडी को शार्लेट ने मारा था, कि तभी उनके सामने दो लड़कियां आती हैं जिनके हाथ में डेड बॉडी थी। वो लड़कियां कहती है कि आप हमें गलत समझ रहे हैं, हम तो यहाँ क्राइम सीन पे रखी हुई बॉडी को उनकी सही जगह पे पहुंचाते हैं जो कि पूरा लीगल काम है। तो क्लोई कहती है कि ये बताओ कि तुम्हारी कार फिर इस क्राइम लोकेशन पे क्या कर रही थी। तभी उन दोनों में से एक लड़की कहती है कि मैं अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए आई थी। तो दूसरी लड़की उसे कहती है कि मैंने तुम्हें मना किया था ना उससे मिलने के लिए। ओवरऑल क्लोई और लूसीफर उन्हें वहाँ से छोड़ के चले जाते हैं। ये लड़कियां आपस में सिबलिंग्स थी, जहाँ क्लोई लूसीफर को कहती है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम बार बार में इस केस से मेरा ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हो। दूसरी तरफ एमेनाडील अब खुश था कि उसकी बातें डैन समझता है, इसी कारण वो डैन को हक करता है। और तभी यहाँ पे मेज पहुंच चुकी थी एमेनाडील की बाउंटी हंटिंग करने के लिए। एमेनाडील कहता है कि मैं तुम्हें वो तीसरा पीस नहीं दूंगा और तुम भी समझो इन बातों को कि अगर हम लोग हेवन चले गए तो बहुत ही बुरा होगा। तो मेज एमेनाडील की कोई खास बात नहीं सुनती है और उसे इलेक्ट्रिक शॉक देके वहीं बेहोश कर देती है। यहाँ क्लोई को पता चलता है कि वो जो दोनों लड़कियां थी जिसमें से एक ने कहा था कि मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ में थी, वो लड़का तो इस सिटी के अंदर था ही नहीं पिछले सात दिनों से। दैट मीन्स वो लड़कियां झूठ बोल रही थी। इधर जब एमेनाडील को होश आता है तो उसके सामने लूसीफर और मेज बैठे थे, जहां लूसीफर एमेनाडील को ज्ञान देने लगता है कि तुम्हें वो तीसरा पीस मुझे देना होगा। तो एमेनाडील भी लूसीफर को ज्ञान देता है कि मैं ही डैड का फेवरेट सन हूँ और मैं तुम्हें ये तीसरा पीस कभी नहीं देने वाला हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए मॉम को हम हेवन में नहीं भेज सकते हैं, उनकी जो जगह है उन्हें वहीं रहने दो। तो लूसीफर कहता है कि हमें बस मॉम को हेवन भेजना है, उसके बाद में मॉम और डैड जाने, ये दोनों अगर एक दूसरे को मार भी दे तो हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एमेनाडील कहता है कि मैं एक अच्छा सन बन के बताऊंगा और भूल जाना कि मैं कभी वो तीसरा पीस तुम्हें दूंगा। लूसीफर मेज को कहता है कि जाके मॉम को लेकर आओ और फिर एमेनाडील को कहता है कि तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट चीज दिखानी है, लेकिन मेज आके कहती है कि तुम्हारी मॉम भाग चुकी है। लूसीफर एमेनाडील को बता चुका था कि मॉम की बॉडी के अंदर पावर सब नहीं रुक रही है जो कि किसी भी इंसान को खत्म कर सकती है। यहाँ सीन शिफ्ट होता है लिंडा के ऑफिस में, जहाँ पे शार्लेट लिंडा के लिए एक बॉटल गिफ्ट लेके आई थी और इसी के साथ वो लिंडा से पूछती है कि जब तुम मुझे स्टिचेस लगा रही थी उस टाइम पे तुमने मुझे कहा था कि लूसीफर ने मुझे फ्लेमिंग स्वॉर्ड से मारा है, तो तुम मुझे क्या कहना चाहती थी। तो लिंडा डर जाती है और वो कहती है कि नहीं नहीं मैं तो पागल हूँ, मैं तो ऐसे ही कुछ भी कह रही थी। शार्लेट को सब कुछ समझ आ जाता है और वो लिंडा को काफी जोर से पकड़ के कहती है कि सच बताओ कि आखिर बात क्या है, नहीं तो तुम सोच भी नहीं सकती कि तुम्हारे साथ में क्या हो सकता है। यहाँ क्लोई एक दूसरी लोकेशन पे पहुंचती है जहाँ पे एक और सेम टू सेम जली हुई बॉडी मिलती है। ये उन्हीं दोनों लड़कियों में से एक लड़की की थी जिसकी बहन रोते हुए पहुंचती है। क्लोई उस लड़की की दूसरी बहन से पूछती है कि आखिर तुमने हमें सच क्यों नहीं बताया। तो वो लड़की कहती है ये सब कुछ मेरे लिए एक हिंट है, पहले मेरी बहन मारी गई और अब अगर मैंने मेरा मुंह खोला तो मैं भी मारी जाऊंगी। क्लोई इसी कारण फोन करती है लूसीफर को कि तुम जल्दी आओ क्योंकि ये लड़की बहुत ज्यादा डरी हुई है और तुम इसके ऊपर अपना मैजिक करके इससे उगलवा लो कि इसे किसने काम दिया था बॉडी ठिकाने लगाने के लिए। यहाँ लूसीफर कहता है कि मैं थोड़ी प्रॉब्लम में फंसा हुआ हूँ तो मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। और तभी वो कहता है कि मॉम आप यहाँ पे। क्लोई ये बात सुन चुकी थी। क्लोई एला से कहती है कि मैं कुछ समझ नहीं पा रही हूँ, ये किसी चीज को छुपा रहा है या फिर किसी इंसान को छुपा रहा है। तो एला कहती है कि इसकी फैमिली बहुत वियर्ड है, हमें उसे इग्नोर करना चाहिए। तभी क्लोई कहती है कि मैं इस फैमिली के एक मेंबर के ऊपर अभी भी भरोसा नहीं करती और शायद इस फैमिली का एक मेंबर चैट से रिलेटेड है। तभी ये शार्लेट के ऊपर शक करने लग जाती है। यहाँ शार्लेट लक्स में पहुंच चुकी थी जिसके सामने इनके दोनों बेटे थे, एक डेविल और एक एंजल। शार्लेट कहती है कि तुम हमें वहाँ पे छोड़कर अकेले आने वाले थे। तो लूसीफर कहता है कि मॉम आपको ये बात कैसे पता चली? तो शार्लेट कहती है कि बस मुझे ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ा, एक इंसान को थोड़ा डराया और धमकाया। तो लूसीफर कहता है कि मॉम आपने लिंडा के साथ में क्या किया है? लेकिन तब तक शार्लेट इतना ज्यादा गुस्से में थी कि उसने अपने दोनों बेटों को उठाया और उठा के सीधा हवा में बहुत जोर से दूर तक फेंक दिया। यहाँ ये दोनों समझ चुके थे कि मॉम की पावर अब बिल्कुल भी बस में नहीं रही है। तब शार्लेट आके फिर से वो तीसरा पीस एमेनेडील से मांगती है तो एमेनेडील मना कर देता है, क्योंकि लूसीफर भी कह चुका था कि मॉम आप हेवन जाने के बजाय कोई दूसरा रास्ता ढूंढ लीजिए। अब एमेनेडील शार्लेट को कहता है कि अगर आपको वो तीसरा पीस चाहिए तो आपको मेरी लाश से होकर गुजरना पड़ेगा। तो शार्लेट कहती है कि मैं कोई दूसरा रास्ता देख लूंगी। यहाँ पे लूसीफर और एमेनेडील के बीच भी झगड़ा हो जाता है कि देखो तुमने फ्लेमिंग स्वॉर्ड उन्हें नहीं दिया तो वो अब क्या कर रही है, वो अब सबके लिए खतरा बन चुकी है और अब वो क्लोई को भी नुकसान पहुंचा सकती है। इतनी देर में लूसीफर को ये भी याद आता है कि लिंडा के पास में भी पहुंचना है, जहां एमेनेडील कहता है कि तुम जाके मॉम को संभालो, वो तुम्हारी बात ज्यादा सुनती है, मैं लिंडा के पास में जाता हूँ। यहाँ अब क्लोई और डैन को पता चल चुका था कि चैट को शार्लेट ने मारा है और इसी के साथ उस दूसरी लड़की को भी। तो शार्लेट कहती है कि तुम लोग बड़े स्मार्ट हो, लेकिन तुम लोगों ने पता कैसे लगाया कि उसे मैंने मारा था? मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी, लेकिन इससे पहले मुझे एक काम करना है। यहाँ शार्लेट लूसीफर को कॉल लगाती है और बोलती है कि क्लोई बिल्कुल मेरे सामने खड़ी है। शार्लेट का कहने का मीन्स था कि मैं क्लोई को नुकसान पहुंचा सकती हूँ, इसी कारण वो लूसीफर को फिर से धमकी देती है कि अगर तुमने मुझे तीसरा पीस नहीं लाके दिया तो फिर सोच लो कि यहाँ पे और भी बहुत लोग हैं। इसके बाद में शार्लेट क्लोई और डैन को कहती है कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ क्लोई को। डैन मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती हूँ। जाने से पहले शार्लेट डैन को कह के जाती है कि तुम यहाँ पे मेरे सबसे फेवरेट इंसान हो। इधर लूसीफर एमेनेडील को कॉल करके पूछता है कि भाई आखिर बताओ कि तीसरा पीस कहाँ पर छुपाया है तुमने। मेज लिंडा के पास में पहुंचती है, जहाँ पे मेज की आंखों के सामने लिंडा बहुत बुरी तरीके से घायल हुई हुई थी। लिंडा जोर जोर से रोने लगती है और कहती है कि मैं नहीं बताना चाहती थी शार्लेट को कुछ भी लूसीफर के प्लान के बारे में, लेकिन उसने मुझे बहुत तकलीफ पहुंचाई है। मेज कहती है कि मैं तुम्हें कुछ भी होने नहीं दूंगी, मैं तुम्हें बचा लूंगी। तभी वहाँ पे एमेनेडील आता है, जिसे मेज देख के कहती है कि मेरी मदद करो। यहाँ पे डैन के सामने लूसीफर आ खड़ा होता है और लूसीफर कहता है कि तुम बस अपने हाथ ऊपर करो, मुझे कुछ चीजें ढूंढनी है। एमेनेडील ने अपने गले का लॉकेट डैन के पॉकेट में छुपाया था, जो कि अब लूसीफर को मिल चुका था। यहाँ क्लोई बताती है कि तुमने बहुत अच्छा प्लान बनाया, पहले तुमने चैट को मारा, उसके बाद में दो लड़कियां हायर की उसकी बॉडी हटाने के लिए और फिर उनमें से एक लड़की को मार भी दिया। तो शार्लेट कहती है कि एक मिनट, मैंने उस लड़की को नहीं मारा था। तो क्लोई कहती है तो फिर उसे किसने मारा? तभी यहाँ पे लूसीफर पहुंच जाता है जो कि शार्लेट को कहता है कि मॉम अब आप क्लोई से दूर रहिए, और क्लोई को कहता है कि तुम यहाँ से चली जाओ। तो क्लोई कहती है कि मैंने इसे पकड़ा है और तुम मुझे ही कह रहे हो कि यहाँ से चली जाऊं। इतनी देर में यहाँ हेक्टर पहुंच जाता है जो कि क्लोई को कहता है कि तुम बहुत ही पैशनेट डिटेक्टिव हो, तुमने शार्लेट को ढूंढ लिया। शार्लेट मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा, तुमने मेरी पूरी फैमिली बर्बाद कर दी। लूसीफर कहता है कि ऐसी गलती कभी मत करना, इस कारण यहाँ पे सारे लोग मर सकते हैं। इधर मेज कहती है कि हमें लिंडा को हॉस्पिटल ले जाना होगा। तो एमिनाडील मेज को कहता है कि इसका बहुत ज्यादा खून निकल चुका है, हमारे पास इतना वक्त नहीं है। लेकिन तब एमिनाडील अपने ऊपर ध्यान लगाता है और इसके बाद में एमिनाडील फिर से समय को रोक लेता है। यहाँ पे क्लोई अभी भी हेक्टर को मना कर ही रही थी कि शार्लेट के ऊपर शूट मत करो, लेकिन उसके बावजूद भी हेक्टर शूट कर देता है शार्लेट पे। लेकिन तभी यहाँ पे सारा वक्त रुक जाता है, जिसे देख के लूसीफर कहता है कि मेरे भाई एमिनाडील। लूसीफर और शार्लेट उस जगह की रेलिंग से नीचे कूद जाते हैं जहाँ पे लूसीफर उस फ्लेमिंग स्वॉर्ड में तीसरा पीस लगाता है, जिस कारण वो फ्लेमिंग स्वॉर्ड पूरी हो चुकी थी। और अब वो शार्लेट को कहता है कि मॉम आपकी बात अब खत्म होती है, आपको ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए था। शार्लेट कहती है कि हम लोगों को हेवन वापस चलना चाहिए, हम सब लोग साथ रहेंगे। तो लूसीफर कहता है कि मॉम आप समझती क्यों नहीं है, अगर हम वहाँ पे गए तो वहाँ सिर्फ खून खराबा होगा, सभी लोग एक दूसरे को मारने पे उतारू हो जाएंगे, और आप भी तो यही चाहती थी कि डेड से दूर रहे और अपनी एक नई जिंदगी बनाए। तो शार्लेट कहती है कि मैं तुम लोगों को छोड़ के कहीं नहीं जाने वाली हूँ, मैं तुम लोगों से दूर नहीं जा सकती हूँ। तो लूसीफर कहता है कि आप अगर हमारी मॉम है तो आपको ये करके दिखाना पड़ेगा, प्लीज मॉम आप इसे साबित करके दिखाइए। तो शार्लेट कहती है कि मैं तुम बच्चों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती हूँ और तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगी। पर हवा में वो स्वॉर्ड चलाता है जिससे कि हेल के दरवाजे खुल जाते हैं और शार्लेट वहाँ से चली जाती है उस हेल में हमेशा के लिए। इसी दरवाजे के अंदर लूसीफर उस फ्लेमिंग स्वॉर्ड को भी फेंक देता है, जिसके बाद समय फिर से नॉर्मल हो चुका था और मेज लिंडा को हॉस्पिटल ले आई थी। दूसरी तरफ शार्लेट को जब होश आता है तो अब वो पहले वाली शार्लेट बन चुकी थी जो कि लॉयर थी, जो कि लूसीफर की फैमिली और डैन को नहीं जानती थी। डैन यहाँ पे शार्लेट को संभालने आता है तो शार्लेट कहती है कि तुम कौन हो। आखिर में क्लोई लूसीफर को कहती है कि तुम ये सारी बातें पहले से ही जानते थे, तो तुम ये बात मुझे पहले भी तो बता सकते थे, दैट मीन्स तुम मुझ पे भरोसा करते ही नहीं हो। हालांकि ये सारी चीजें अब हेक्टर के ऊपर आ चुकी है कि उसने ही अपने भाई और उस लड़की को मारा था, क्योंकि उसके कार में बर्निंग मशीन भी मिली थी। लूसीफर अभी तो क्लोई के सामने कुछ भी नहीं कह पाता है और इसके बाद में वो लिंडा से मिलने के लिए हॉस्पिटल पहुंचता है, जहां लूसीफर बहुत ज्यादा शेमलेस फील करता है कि मेरे कारण तुम्हें इतनी ज्यादा परेशानी उठानी पड़ी। तो लिंडा कहती है कि मैं उस समय पूरे होशो आवास में थी और जानती थी कि मैंने फ्रेंडशिप आखिर किस फैमिली से की है, जो कि इस दुनिया की सबसे ताकतवर और अजीबोगरीब फैमिली है, तो मुझे इसके अंजाम के बारे में भी पता था। तो लूसीफर कहता है कि मैं हर चीजें ठीक कर दूंगा लिंडा, लेकिन अभी सिर्फ हम लोग तुम पे ध्यान देंगे। यहाँ लूसीफर एक वॉइस मेल रिकॉर्ड करता है जो कि क्लोई के लिए था। वो कहता है कि क्लोई मैं तुम्हारे घर पे आ रहा हूँ और आज मैं तुमसे कुछ भी चीज नहीं छुपाऊंगा, मैं तुम्हें मुझसे रिलेटेड हर सच्चाई बता दूंगा ताकि तुम्हें भी पता चल सके कि हम लोग हमेशा अलग बात क्यों किया करते हैं। लेकिन तभी लूसीफर के सर के ऊपर कोई पीछे से अटैक करता है। जब लूसीफर की आंखें खुलती है तो वो एकदम जलती हुई गर्मी से भरे हुए रेगिस्तान में खुद को देखता है, जहाँ लूसीफर की बॉडी तेज गर्मी के कारण जली हुई सी थी। लूसीफर खुद को देखता है कि वो ऐसी जगह पे है जहाँ दूर दूर तक कोई भी नहीं है और तभी हम देखते हैं कि लूसीफर के पास उसके विंग्स भी आ चुके थे। और गाइज इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ पे खत्म होता है। सीजन थर्ड के अंदर अब हमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये पता चलेगी कि लूसीफर ने तो अपने विंग्स काट लिए थे, तो फिर उसके पास अपने एंजल विंग्स कैसे आए और आखिर क्यों आए हैं। गाइस सेकंड सीजन यहाँ पे खत्म हो चुका है, तो आप सभी लोग मुझे इसका फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आप लोगों को ये सीजन कैसा लगा था। मैं कोशिश करूंगी कि तीसरा सीजन आप लोगों के लिए काफी जल्दी स्टार्ट कर सकूं और हर दिन वो एपिसोड आप लोगों के लिए ला सकूं। तो इसी तरीके से आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहिएगा और चलिए फिर मिलती हूँ आप सभी लोगों से लूसीफर के थर्ड सीजन में। तब तक के लिए टाटा।